हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History का MHI zero two पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, MHI zero two का हम पिछले पाँच साल का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे, ठीक है, जिसके अंदर में हम 2016 से लेकर 2022 तक के सभी क्वेश्चन पेपर को देखेंगे। आपको पता होगा कि IGNOU के अंदर में दो सेशन चलते हैं, जून सेशन और दिसंबर सेशन। तो हर ईयर के दो दो क्वेश्चन पेपर रहेंगे हमारे पास। ऑलमोस्ट हम बारह क्वेश्चन पेपर को देखेंगे, जिसमें हमारे 120 से ज़्यादा क्वेश्चंस जो होंगे वो कवर हो जाएगा। और इस वीडियो को अगर आप लास्ट तक देखते हो तो आपका 90% जो syllabus है MHI zero two का वो क्लियर हो जाएगा। दोस्तों, ये वीडियो है किन बच्चों के लिए, तो जो भी स्टूडेंट्स MA History कर रहे हैं और उनके पास MHI zero two है, ठीक है, तो कंपलसरी होता है MHI zero two होना। तो MHI two जिनके पास भी है उनके लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपका Exam का डेट अनाउंस हो चुका है, तो उसके लिए अगर आप पढ़ रहे हो तो कम समय में आप पूरा syllabus कवर कर सकते हो और ऑलमोस्ट इस वीडियो की हेल्प से आप 90% अपना syllabus कवर कर सकते हो। चलिए आज का हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये हमारा थोड़ा सा बेसिक इंट्रोडक्शन था। सबसे पहले हम अगर बात करें कि इस वीडियो के अंदर में हमें क्या-क्या चीज़ें मिलने वाली हैं, क्या-क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं, तो यहाँ पे सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो दोस्तों आपको याद रखना है, यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, रिपीटेड क्वेश्चन का एक पूरा लिस्ट बनाने वाले हैं कि कौन-कौन सा क्वेश्चन पूरे पाँच साल के अंदर में सबसे ज़्यादा बार रिपीट हुआ है, ठीक है, जिससे हमें एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो कि हाँ कौन सा क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सा कम इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कौन सा क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है, पैटर्न क्या होता है पूछा जाने का क्वेश्चन MA History के अंदर में, इसको हम देखते हुए चलेंगे। साथ साथ हम देखेंगे दोस्तों कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या क्या है, ठीक है, वो किस तरह से बनता जा रहा है आपका क्वेश्चन का पैटर्न, उसको हम देखते चले जाएंगे। और जो भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उसका तरीका क्या रहेगा सॉल्व करने का, और कितना बड़ा हम आंसर लिख सकते हैं, कितने पेज में लिख सकते हैं। साथ साथ में हम ये देखेंगे कि किस तरह का पॉइंट्स बनेंगे, जो क्योंकि अगर आप किसी क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो और अगर आप पॉइंट्स में आंसर लिखते हो तब आपको उम्मीद होता है कि पूरे नंबर आपको मिले और अच्छा नंबर मिले। तो हम देखेंगे पॉइंट्स में आंसर सॉल्व कैसे करते हैं और किस तरह से मैं करवा रखा हूँ पॉइंट्स में, वो भी आपका पूरा तैयार करवाता जाऊंगा पॉइंट्स में आंसर, जिससे आपका पूरा एक syllabus और एक पूरा नोट्स आपका तैयार मिले आपके पास और आप अच्छे नंबर के लिए तैयारी कर सको अपने MA History के अंदर में, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम basic introduction of question paper लेते हैं, जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है और यही हर बार मतलब आगे आएगा। पूरा हमने पाँच साल का जो क्वेश्चन पेपर लिया तो बार बार ना बोलूंगा, इसलिए शुरुआत में ही मैं आपका यहाँ पर basic introduction of question paper करवा देता हूँ, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे MHI zero two आपकी स्क्रीन पे शो रहा होगा, आपके सब्जेक्ट का नाम हो गया, ठीक है। MA History के जो भी स्टूडेंट्स हैं जो एमए के लिए तैयारी करें उनके लिए क्वेश्चन पेपर है हिस्ट्री का, ठीक है। और जून 2016 का क्वेश्चन पेपर मैंने सबसे पहले उठाया है।
MHI 02 book का नाम आपका आ जाता है आधुनिक विश्व, ठीक है। यहाँ पे आपके ये बुक का नाम हो गया दोस्तों। यहाँ पे उसके बाद अगर आप बात करोगे ये इसके अंदर में हमें पढ़ना क्या क्या है और किस तरह का क्वेश्चन यहाँ पे हमारे पुटअप होने वाले हैं, तो इसका जो टाइमिंग है, आप टाइमिंग की देखोगे तो टोटल 100 नंबर का पेपर होता है आपका, ठीक है। 100 नंबर का पेपर आपको सॉल्व करना है। तीन घंटे का टाइमिंग दी गई है एक क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने का। तीन घंटे में टोटल आपको कितने क्वेश्चन करने हैं, तो आपको यहाँ पर करने हैं सिर्फ पाँच क्वेश्चन। हर क्वेश्चन का नंबर होगा बीस नंबर, बीस पंचे सौ, टोटल सौ नंबर आपके यहाँ पर बन जाते हैं इस तरीके से, ठीक है। इस पूरे क्वेश्चन पेपर के अंदर में जो दो चीज़ें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है कि आपको सिर्फ पाँच क्वेश्चन ही सॉल्व करने हैं दस में से। हर एक क्वेश्चन पेपर में दस क्वेश्चन पे दस क्वेश्चन है, जिसमें से आपको सिर्फ पाँच के ही आंसर देने हैं। और सबसे ज़्यादा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखनी है हमेशा, आपको सिर्फ 500 शब्दों के अंदर में ही हर एक क्वेश्चन का आंसर देना है, ठीक है। कई बार क्या होता है, हमारे माइंड में होता है कि यार हिस्ट्री का Exam दे रहे हैं तो हिस्ट्री मतलब क्या, बोरिंग, ठीक है। हम ये सोचते हैं कि हिस्ट्री क्या है, बोरिंग है, तो हिस्ट्री के अंदर में हमें क्या करना पड़ेगा, पेज भरना पड़ेगा, क्योंकि हिस्ट्री हम क्या सोचते हैं कि बहुत ज़्यादा लेंथी है तो उसमें हम पेज भरेंगे तो नंबर अच्छे मिलेंगे, ठीक है। और एक मेंटेलिटी भी रहती है हमारी कि अगर जितना ज़्यादा हम पेज भरेंगे उसके हिसाब से हमें नंबर मिलेंगे। पर यहाँ पर आपको पेज भरने पे नंबर नहीं मिलने वाले हैं दोस्तों। आप किस तरह से लिख रहे हो, कितना अच्छा लिख रहे हो, किस तरह पॉइंट में बनाकर लिख रहे हो, ठीक है। How to solve the question, ठीक है, आपका तरीका क्या है सॉल्व करने का, एक्सप्रेस करने का तरीका क्या है, उसके बेस पे आपको नंबर मिलने वाले हैं, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे एक लास्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको क्वेश्चन पेपर के बारे में याद रखना है, हर एक क्वेश्चन पेपर के अंदर में दो पार्ट है, ठीक है। हर एक क्वेश्चन पेपर के अंदर में दो पार्ट है, जिसमें पार्ट वन से अगर आप दो क्वेश्चन करते हो तो पार्ट टू से आपको तीन क्वेश्चन करने पड़ेंगे, ठीक है। या फिर पार्ट वन से आप अगर तीन क्वेश्चन करते हो तो पार्ट टू से आपको दो क्वेश्चन करने पड़ेंगे। टोटल कुल मिलाकर आपको पाँच क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व करने हैं, ठीक है। देख सकते हो यहाँ पे नोटिस दिया हुआ है, कम से कम दो क्वेश्चन अनिवार्य है, सभी प्रश्न के अंक जो है समान है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारे ये बेसिक डिटेल था हमारे क्वेश्चन पेपर के बारे में। अब हम अपना क्वेश्चन पेपर स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपका पहला क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों, यहाँ पे यूरोप की सामाजिक राजनीतिक व्यवस्था पर प्रबोधन के विचारों की प्रभाव का विश्लेषण कीजिए। कि मतलब ये देखो, यूरोप के जो सामाजिक और राजनीतिक व्यवस्था था उसके ऊपर में प्रबोधन के विचार। यहाँ पे सबसे पहले अगर आपको इस वर्ड का मतलब पता है तब आप क्वेश्चन आप अपने आप सॉल्व कर सकते हो, उसका आंसर आप बनाकर भी लिख सकते हो और आपको अच्छे नंबर मिल जाएंगे। MHI 02 की एक बात और आपको याद रखनी है कि इस वाले बुक के अंदर में बहुत जगह ऐसा आपको क्वेश्चंस फील होगा और ऐसे क्वेश्चंस मिलेंगे जहां पर आप अपने हिसाब से आंसर लिख सकते हो। नॉर्मली हिस्ट्री में क्या होता है कि पहले से ही घटना घटी हुई है, ठीक है, तो आप उसको बनाकर नहीं लिख सकते, पर यहाँ पर कई सारे क्वेश्चंस होंगे on the basis of your thought या फिर on the basis of your current situation आपको उसका आंसर लिखना होगा। इसका मतलब क्या हो जाता है कि आज के हालात क्या हैं उसको देखते हुए आपका आंसर वहाँ पे एक्सप्लेन करना है। तो ये भी एक यहाँ पे प्लस पॉइंट है आपके लिए जो बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन आता है यूरोप की सामाजिक और राजनीतिक व्यवस्था पर प्रबोधन के विचारों का प्रभाव। मतलब प्रबोधन का जो विचार था उसका क्या प्रभाव पड़ रहा था किसके ऊपर में, यूरोप की सामाजिक और राजनीतिक व्यवस्था के ऊपर में। सबसे पहले हम समझते हैं प्रबोधन होता क्या है, ठीक है, प्रबोधन को कहा क्या जाता है, क्यों यहाँ पे प्रबोधन की हम बात क्या कर रहे हैं। तो प्रबोधन को इंग्लिश के अंदर में अनलाइटमेंट कहते हैं, ठीक है, अनलाइटमेंट कहा जाता है, ठीक है, इंग्लिश में हम अनलाइटमेंट कहते हैं प्रबोधन को। प्रबोधन को ही हम यहाँ पे ज्ञान उदय या फिर विवेक के युग के तौर पर हम जानते हैं, ठीक है। आपने आपकी बुक है, ठीक है, उसमें ज्ञानोदय करके आपका पूरा चैप्टर है, पूरा बेस्ड है। तो यहाँ पे अगर वर्ड चेंज हो रहा है, अगर प्रबोधन की जगह अगर ज्ञान उदय की विचारों की प्रभाव का विश्लेषण की लिखा होता तो भी सेम आंसर लिखते, या फिर विवेक का युग का लिखा होता ना कि विवेक का युग, विवेक का युग ऐसा लिखा होता तो भी सेम ही आंसर लिखते, क्योंकि तीनों का मतलब सेम ही होता है, ठीक है। तो कई बार क्या होता है बच्चों को जानने के लिए कि कितना वो समझ रहे हैं उसके लिए भी हम वर्ड्स को चेंज करते हैं, तो आपको उसको थोड़ा ध्यान रखना है, ठीक है। प्रबोधन, अनलाइटमेंट, ज्ञानोदय, विवेक का युग, तीनों चारों सेम ही है, ठीक है। तो यहाँ पे पूछ रहा है उसका होता है क्या, मतलब होता है क्या है भाई। तो यहाँ पे आ, कहा जाता है कि जो ज्ञान उदय का जो टाइमिंग है उसका क्या रहता है टाइमिंग, सत्रह से अठारहवीं सदी, ठीक है, सत्रहवीं से अठारहवीं सदी के बीच का जो टाइम पीरियड रहता है वो पूरा ज्ञानोदय का उदय का टाइमिंग माना जाता है, ठीक है। यहाँ पे इसका आधार क्या बनता है, ज्ञान उदय का उदय का आधार क्या बनता है, ठीक है। तो पुनः जागरण और धर्म सुधार जो आंदोलन हुए, ठीक है, वो मेन घटनाएं होती हैं जहां पर पुनः ज्ञानोदय की बेसिस बनती है, ठीक है, उसी के बेस पर वो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इस टाइम पीरियड के अंदर में घटने वाली जो प्रमुख घटनाएं थी वो कौन कौन सी थी जिसके बेसिस पर प्रबोधन का यहाँ पे जन्म होता है। तो यहाँ पे आ जाता है सबसे पहला घटना फ्रांसीसी क्रांति, ठीक है, जो फ्रांसीसी क्रांति हुई, ठीक है, फ्रांस की क्रांति कह लो, ठीक है, फ्रांसीसी क्रांति एक घटना रहती है जिसके कारण से प्रबोधन की शुरुआत हो जाती है। दूसरा यहाँ पे घटना आ जाती है अमेरिकी क्रांति, ठीक है, अमेरिकी क्रांति भी यहाँ पे एक कारण रहता है जिसके कारण प्रबोधन का शुरुआत हो जाता है। और तीसरा आ जाता है सैन्य गतिविधि, किसका, नेपोलियन का सैन्य गतिविधि, ठीक है, नेपोलियन द्वारा जो सैन्य गतिविधि किया गया ना, वहां पे भी सैन्य गतिविधि के कारण से यहाँ पर प्रबोधन का शुरुआत होता है, ठीक है। ये थोड़ा सा बेसिक आ जाता है आपका प्रबोधन का। आप जब इसका क्वेश्चन का आंसर लिखोगे तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन ऑफ क्वेश्चन हम डालते हैं हमेशा, तो ये हम इंट्रोडक्शन डाल दिए। अब इसके बाद में हम यहाँ पे प्रभाव की बात करते हैं कि प्रबोधन का प्रभाव पड़ता किस प्रकार से है, ठीक है। यहीं पर आपको नंबर मिलने वाले हैं। सबसे पहले मैं ऊपर का रफ करता हूँ क्योंकि यहाँ पे मैं पंद्रह बीस पॉइंट्स में आपको आंसर लिखने वाला हूँ जिससे आपको अच्छे से नंबर मिल सके, ठीक है। अगर जो भी मैं लिख रहा हूँ ना, तो अगर आपको इसको यूज़ करना है तो आप उसको नोट करते जाइए, अपने नोटबुक लेकर बैठिए, साथ में नोट करते जाइए जिससे आपको पूरा नोट्स बनता जाए। नहीं तो आप क्या कीजिए, स्क्रीनशॉट लेते जाइए, ठीक है। आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, स्क्रीनशॉट लेते जाइए जिससे आपका टाइम बचेगा और मेरा भी टाइम बचेगा। चलिए हम करते हैं आगे। सबसे पहले मैं इसको रफ करता हूँ, फिर उसके बाद हमें आगे का जो पॉइंट्स बनने वाले हैं इसके अंदर में, उस पॉइंट्स को हम यहाँ पे लिखता हूँ मैं, ठीक है।
तो आगे हम बात करते हैं प्रबोधन के क्या प्रभाव के बारे में, कि प्रबोधन का प्रभाव पड़ता क्या है। प्रभाव मतलब क्या कि समाज के ऊपर में जो क्वेश्चन पूछ रहा है हमारे समाज के ऊपर में, राजनीतिक व्यवस्था के ऊपर में उसका प्रभाव का, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात करते हैं प्रभाव का, ठीक है। तो यहाँ पे पहला प्रभाव की अगर हम बात करें तो आधुनिक विश्व का निर्माण हुआ। क्या होता है? आधुनिक विश्व का, आधुनिक विश्व का निर्माण होता है। दूसरा यहाँ पे आ जाता है पॉइंट, वैज्ञानिक तकनीक का विकास होता है, ठीक है। जो वैज्ञानिक तकनीक है, ठीक है, वैज्ञानिक तकनीक है उनका विकास होता है। यहाँ पे तीसरा पॉइंट आ जाता है औद्योगिकरण का आरंभ हो जाता है। जो औद्योगिकरण की जो लोग थे वहाँ पे, ठीक है, औद्योगिकरण का आरंभ हो जाता है, ठीक है। साथ साथ में यहाँ पे चौथा पॉइंट की अगर बात करो आप, यहाँ पे चौथा पॉइंट आगे हम बात करें तो निरंकुश राजतंत्र की स्थापना होती है, आरंभ होता है। निरंकुश राजतंत्र मतलब क्या कि ऐसा राज्य व्यवस्था जहां पर राजा क्या हो, तानाशाह ना हो, ठीक ठीक है, तानाशाह ना हो, वहां पे निरंकुश राजतंत्र की व्यवस्था आरंभ हो जाती है। यहाँ पे हमारा चौथा पॉइंट बन जाता है। पांचवा पॉइंट देखोगे इसके प्रभाव के अंदर में तो सरकारों की स्थापना, यहाँ पे क्या किया जाने लगा, प्रभाव प्रबोधन के युग के अंदर में सरकारों की स्थापना की जाने लगी, जिससे लोगों के अधिकार जो हों, ठीक है, वो सभी तक मिले, सरकारों की स्थापना के सभी को बराबर अधिकार मिले, उसके न्याय की रक्षा की जा सके, इसका शुरुआत किया गया, ठीक है। यहाँ पे छठा पॉइंट की अगर मैं बात करूँ तो व्यक्तिगत स्वतंत्रता की बात की गई, ठीक है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता की बात की गई। यहाँ पे सातवां पॉइंट की अगर मैं बात करूं तो आर्थिक स्वतंत्रता को महत्व दिया गया, ठीक है, आर्थिक स्वतंत्रता को महत्व दिया गया। यहाँ पे आठवां पॉइंट की अगर हम बात करते हैं तो उदारवादी सरकार का निर्माण किया गया, ठीक है, उदारवादी सरकार का यहाँ पे निर्माण किया गया, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे मैं पॉइंट्स भी लिख रहा हूँ ना दोस्तों, शॉर्ट्स में लिख रहा हूँ, तो आप उसको क्या करोगे अपने हिसाब से फटाफट लिखते जाओगे, जिससे आपको दिक्कत ना हो, समझने में आसानी रहे। क्योंकि ये सिर्फ, क्योंकि अगर मैं पूरा पूरा लिखूंगा तीन घंटे की वीडियो वो पाँच छः घंटे में बन जाएगा, ठीक है। और इस समय अगर मैं टाइम बताऊं दोस्तों तो एक बज के एक बजने में सात मिनट बाकी है, ठीक है। सोचो मैं रात का नींद खराब कर रहा हूँ अपना, ठीक है, मेरा कोई वो नहीं है कि पर्सनल की मैं वीडियो बनाऊँ तो मुझे कुछ वो मिलने वाला है, ऐसा कुछ है नहीं, ठीक है। बस ये है कि आप सभी बच्चों का प्यार है, आप सभी बच्चों का बातचीत होती है तो अच्छा लग रहा होता है कि आप पढ़ रहे हो, मैं आपकी किसी ना कहीं ना कहीं मदद कर रहा हूँ, ठीक है, तो मुझे अच्छा लग रहा होता है। तो यहाँ पे मैं अपनी नींद खराब कर रहा हूँ, तो उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से कहीं ना कहीं इम्पैक्ट पड़ेगा, आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने के लिए मिलेंगी। इस उम्मीद से मैं अपनी नींद खराब करके आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आपको कहीं भी इस वीडियो का योगदान होता है आपकी लाइफ में, ठीक है, तो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा, जिससे बाकियों को भी सीखने के लिए मौका मिले और बहुत सारी चीज़ें सीख सके, ठीक है। यहाँ पे हम नौवे पॉइंट की अगर हम बात करें, नौवा पॉइंट यहाँ पे जो आता है आपका, यहाँ पे तो नौवां पॉइंट आ जाता है आपका आर्थिक नीतियों की मुक्त व्यापार की शुरुआत। मुक्त व्यापार मतलब क्या कि हम कहीं पे भी बिजनेस करें, कोई लेना देना नहीं है भाई, ठीक है, पूरा तरह से आज़ादी रहे, तो मुक्त व्यापार की शुरुआत की गई। दसवां आ जाता है भारत पर प्रभाव, ठीक है, इसका जो प्रबोधन का प्रभाव था वो भारत पर भी पड़ा, ठीक है, इंडिया पे भी पड़ा। यहाँ पे बारहवां पॉइंट आ जाता है कि भारत में क्या हो जाता है, सामाजिक सुधार आंदोलन, समाज सुधार आंदोलन या फिर सामाजिक सुधार आंदोलन, ठीक है, इसकी शुरुआत हो जाती है। तो भारत के अंदर में भी समाज सुधार आंदोलन की शुरुआत किस कारण से होती है, तो प्रबोधन युग के कारण से होती है। देखो अब एक बार दोबारा से रिपीट करते हैं क्वेश्चन को फटाफट। प्रबोधन युग की शुरुआत कब होती है, तो सत्रहवीं से अठारहवीं शताब्दी के अंदर में शुरुआत हुई। प्रबोधन युग कहते किसे, तो अनटाइट अनलाइटमेंट को प्रबोधन युग कहा जाता है, फिर ज्ञानोदय या फिर विवेक के युग को हम प्रबोधन का युग कहते हैं, ठीक है। प्रबोधन युग के आधार क्या रहता है, तो पुनर्जागरण या फिर धर्म सुधार जो होते हैं चीजें, ठीक है, उसको हम यहाँ पे आधार के तौर पे देखते हैं। धर्म सुधार जो आंदोलन चले या फिर पुनर्जागरण जो आंदोलन हुआ, उसका यह बेस बनता है प्रबोधन का युग। प्रबोधन के युग के अंदर में घटने वाली प्रमुख घटनाएं कौन कौन सी थी, तो फ्रांसीसी क्रांति, अमेरिकी क्रांति और नेपोलियन का सैन्य अभियान। इसको अगर आप इतने पॉइंट्स में एक्सप्लेन करते हो तो नंबर अच्छे मिलने वाले हैं। अगर आपको और अच्छा एक्सप्लेन करना है तो यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें और बता देता हूँ जिससे आपको नंबर अच्छे मिले और अच्छा आप कर सको। यहाँ पे आप मुख्य विचारकों के बारे में बात कर सकते हो, कौन कौन से विचारक आए। विचारक मतलब कौन से, विचारक होता क्या है, ठीक है। विचारक मतलब क्या कि अगर किसी भी टॉपिक को लेकर किसी एक्सपर्ट्स के द्वारा, आपने न्यूज़ में देखा होगा डिबेट होता है तो वहाँ पे होता है कि जर्नल है, ये इस ये राजनीतिक विशेषज्ञ है, ये वो है, ये है, एक होता है, एक पोस्ट होता है ना बंदे का जो उस क्षेत्र का मास्टर होता है, ठीक है। तो जो विशेषज्ञ द्वारा जिन्होंने हिस्ट्री के ऊपर में या फिर किसी पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर ऊपर में अपनी पूरी पढ़ाई की है, ठीक है, तो उनकी क्या मानना था इस टॉपिक को लेकर, यहाँ पर आप उसको बता सकते हो। जैसे यहाँ पे कई सारे विचारक आ जाते हैं, रूसो, मांटेस्क्यू, ठीक है, एडम स्मिथ और जॉन लॉक। इन्होंने जो ये प्रबोधन का विचारधारा है उसके ऊपर मैं अपनी विचारधाराएं व्यक्त करी, जो आपके बुक में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन की गई है। तो अगर आप उसको चाहो अच्छा सा एक्सप्रेस करने के लिए, आंसर अपना बनाने के लिए, तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हो, जिसके बाद आपका नंबर जो होगा बहुत अच्छा मिलेगा और अच्छा खासा आपका नंबर यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन आपका क्या हो गया, पूरा हो जाता है, ओके, ठीक है। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दूसरा दूसरा जो क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों आपका, औद्योगिकरण के पूंजीवादी और समाजवादी प्रतिरूपों के बीच में अंतर स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं क्या, औद्योगिकरण के जो पूंजीवादी और समाजवादी जो प्रतिरूप हैं, दोनों के मतलब सेम अपोजिट जो चीज़ें हैं, ठीक है, उनके बीच में क्या अंतर है, उनकी विवेचना करना है, ठीक है। तो हमें अब ये वाला पहले वाला मिटा लेते हैं जो यहाँ पे हम रफ करते हैं उसको, जिससे यहाँ पे स्पेस खाली हो और हम इसको कर सकें।
तो दोस्तों ये जो वीडियो मैं करवा रहा हूँ तो इसका सबसे बड़ा रीज़न क्या है कि आपका Exam है, ठीक है, और पहले मैं चैप्टर वाइज करवा रहा था तो चैप्टर वाइज वाले में क्या दिक्कत है कि आपके टाइम बहुत ज़्यादा लगता है, ठीक है, तो टाइम ज़्यादा लगता है। तो इस वीडियो का आपका बेनिफिट क्या है कि आपको कम समय में पूरा पढ़ने का मौका मिल जाता है, ठीक है, आपको एक ही वीडियो में पूरा हमारा syllabus कवर हो जाता है, हमें ये भी पता चल जाता है कि क्या इंपॉर्टेंट है, क्या इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, क्या क्या चीज़ें पूछ सकते हैं, क्या क्वेश्चन बनता है, पैटर्न क्या होता है क्वेश्चन पूछे जाने का, सब कुछ एक ही जगह पे क्लियर हो जाता है। तो ये अच्छा है और ये प्लस पॉइंट मैं मान के चलता हूँ इसे, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम बात करते हैं अपना दूसरा क्वेश्चन का। तो औद्योगिकरण के पूंजीवादी और समाजवादी प्रतिरूपों के बीच में अंतर हमें बताना है कि समाजवादी और पूंजीवादी में अंतर क्या है। तो एक एक करके हम सॉल्व करते हैं। सबसे पहले अगर मैं ले लूँ, यहाँ पे समाजवाद ले लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं एक का आंसर बताता हूँ आपको, समाजवाद का यहाँ पे आंसर क्या बनता है। तो समाजवाद है क्या, तो समाजवाद की डेफिनेशन क्या होती है सबसे पहले मैं बताता हूँ, तो आप ध्यान से सुनिए और अपने नोटबुक में नोट कर लीजिए। समाजवादी अर्थव्यवस्था एक ऐसी व्यवस्था है, ठीक है, समाजवादी अर्थव्यवस्था एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें संसाधनों का स्वामित्व, प्रबंधन और विनिमय राज्य द्वारा किया जाता है, ठीक है। संसाधनों पर सबका समान अधिकार होता है, मतलब कोई भी जो गुड्स हैं, जो जो भी कोई भी संसाधन है, ठीक है, कोई भी रिसोर्स है, उस पर किसका नियंत्रण होता है, तो राज्य सरकार का नियंत्रण होता है, ठीक है, राज्य का नियंत्रण होता है या फिर आप ये कह लो सरकार का नियंत्रण होता है, ठीक है। आज से कुछ समय पहले आप बैक जाओगे तो आज अभी कुछ दिन पहले ही एयर इंडिया को सरकार ने क्या किया, बेच दिया, उसको प्राइवेट कर दिया, ठीक है, भारत सरकार ने बेच दिया, ठीक है। तो अब बेच दिया, लोग कह रहे बेच दिया, बेच दिया, भारत को बेच दिया, ऐसा नहीं, कुछ नहीं है, ठीक है। बस हम यहाँ पे अपनी विचारधारा को थोड़ी सी चेंज कर रहे हैं। यहाँ पे हम समाजवादी से, क्योंकि समाजवादी मैंने अभी डेफिनेशन क्या दिया कि राज्य का जो भी संपत्ति होती है ना, ठीक है, जो भी संसाधन होता है, रिसोर्स होता है, वो किसके अधिकार में होता है, राज्य के अधिकार में होता है या फिर सरकार के अधिकार में होता है, किसी की निजी संपत्ति नहीं होती है। अब सरकार ने एयर इंडिया को बेचा तो किसको बेचा, तो टाटा को बेच दिया, ठीक है, टाटा को बेच दिया, पहले ऐसे वो टाटा का ही था, ठीक है, टाटा को बेच दिया। तो टाटा क्या एक निजी कंपनी है, प्राइवेट कंपनी है, तो अब निजी कंपनी हो गई। एयर इंडिया अब किसकी हो गई, टाटा की निजी कंपनी हो गई। तो ये पूंजीवाद का डेफिनेशन बन जाता है। और जो पहले मैंने बताया था कि सरकार किसी भी संसाधन पे जो अधिकार है, अगर राज्य का हो सरकार का हो, तो ये समाजवादी का डेफिनेशन बन जाता है, सिंपल सा, ठीक है। तो यहाँ पे ये आता है। अब अगर हम इसके अंदर में हम बात करें कि इसका अंतर क्या क्या है, तो पूंजीवादी का पहले डेफिनेशन देख लेते हैं। तो पूंजीवादी एक ऐसी आर्थिक प्रणाली है जिसमें उत्पादन, व्यापार और उद्योग के संसाधनों पर स्वामित्व, नियंत्रण निजी व्यक्तियों का होता है। जो भी चीजें, अगर मान लो कोई मेरा बिजनेस है, मैं चला रहा हूं, तो उस पर नियंत्रण किसका होगा, मेरा या सरकार का, मेरा नियंत्रण बनना चाहिए, ठीक है। अगर मान लो किसी चीज का मैंने शुरुआत करी, उस पर किसका नियंत्रण होना चाहिए, मेरा नियंत्रण होना चाहिए, क्योंकि मैंने स्टार्ट किया है, मैंने स्टैब्लिश किया है। पर यहाँ पर क्या होता है, समाजवादी व्यवस्था के अंदर में जो भी रिसोर्स हैं, जो भी संसाधन है, उस पर पूरी तरह से नियंत्रण किसका होता है, सरकार का नियंत्रण माना जाता है, ठीक है। इसके अंदर में सबसे पहले अगर कुछ पॉइंट्स को हम बात करें तो यहाँ पे सहकारी उद्यम को बढ़ावा दिया जाता है समाजवादी वाले के अंदर में, सरकारी, ठीक है, सहकारी या फिर सरकारी कह लो, ठीक है, सरकारी जो उद्यम होते हैं या उद्योग होते हैं उनको क्या मिलता है, बढ़ावा मिलता है, ठीक है, सरकारी सरकारी उद्योगों को क्या मिलता है, बढ़ावा मिलता है, जिससे हम ये कह रहे होते हैं कि भाई गवर्नमेंट का ही अधिकार में है तो जो भी नौकरी लगेगी वो उसमें करेंगे, ठीक है, तो ये चीज़ें होती हैं। उसके बाद जनता समग्र रूप से लाभान्वित होता है। जो जनता होता है वो पूरी तरह से यहाँ पे काम करने के लिए एकजुटता से जुटती है, ठीक है। आप अगर देखोगे, अगर गवर्नमेंट बहुत सारी चीज़ को अपने अंदर में रखती है तो लोग उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। रेलवे अभी गवर्नमेंट का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट होता है लोगों का कि रेलवे में ज्वाइन करेंगे क्योंकि सरकारी नौकरी मानते हैं। उसमें अगर छोटा पोस्ट भी मिल रहा है तो लोग ये सोचते हैं कि सरकारी नौकरी है, छोटा बड़ा से कोई लेना देना नहीं, सरकारी है। पर जिस दिन वो प्राइवेट कर देगा ना तो लोगों का ना वो मन सा हट जाएगा वहाँ से, रेलवे की तरफ से जो अट्रैक्शन होता है वो हट जाएगा, ठीक है। तो ये भी एक मान सकते हो। ट्रेड यूनियन और लेबर सिंडिकेट की में सहायता मिलती है, ठीक है। जो सरकार क्या करती है, हमेशा ट्रेड यूनियन, लेबर यूनियन, इन सबको लेकर साथ में लेकर चलती है, क्योंकि सरकार एक व्यक्ति के बारे में नहीं सोचती है। अगर सरकार कोई रूल रेगुलेशन बना रही है तो वो ये सोच के चलती है कि इस रूल रेगुलेशन से सभी व्यक्ति को समान अधिकार मिले, ठीक है, समान तरीके से उसको समानता मिले, ये सारी चीज़ें देखकर चलती है, ठीक है। जिसके कारण से सरकार क्या करती है, ट्रेड यूनियन, लेबर यूनियन जैसी चीज़ों का यहाँ पे शुरुआत करती है, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे अगली बात करोगे तो राज्य के नियंत्रण में अर्थव्यवस्था होती है। जो अर्थव्यवस्था होता है वो किसके नियंत्रण में होता है, राज्य के नियंत्रण में होता है, जिससे अर्थव्यवस्था को कंट्रोल किया जा सके, ठीक है। और नियोजित अर्थव्यवस्था की शुरुआत की जाती है। नियोजित अर्थव्यवस्था मतलब क्या, पहले से ही प्री प्लान अर्थव्यवस्था की ऐसी ऐसी चीजें चलने वाली है, तो अर्थव्यवस्था पूरी तरह से एक तरह से नियोजित होती है, ठीक है। तो यहाँ पे समाजवादी के पॉइंट्स आ जाते हैं सारे। अगर आप पूंजीवादी के पॉइंट्स की अगर बात करो यहाँ पर, तो पूंजीवादी के पॉइंट्स में आ जाता है औद्योगिकरण को बढ़ावा दिया जाता है, ठीक है, जो औद्योगिकरण है उसको बढ़ावा दिया जाता है। तो यहाँ पे दूसरा पॉइंट यहाँ पे बन जाता है तकनीक का विस्तार होता है। जो तकनीक टेक्नोलॉजी है उसका यहाँ पे विस्तार देखने के लिए मिलता है, तकनीकी विस्तार हो जाता है। यहाँ पे तीसरा पॉइंट आप देखोगे तो यूरोपीय देशों में नए बाजार की खोज। तो नए बाजार, नए बाजार मतलब क्या कि भाई व्यापार करना है, और यहाँ पे आज हम इंडिया में कर रहे हैं, कल नेपाल में करेंगे, दूसरा भूटान में करेंगे, तो क्या नए नए मार्केट में जाते रहना, नए बाजार की खोज करना, जिससे हम अपने आप को विस्तार कर सके, इकोनॉमिकली जो आर्थिक तौर पर हम अपने आप को मजबूत कर सके, ठीक है, अपने जो संसाधन की उपलब्धता है उसको बढ़ा सके, ठीक है, अपने मार्केट कैप्चराइजेशन को हम बढ़ा सके। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, नए बाजार की खोज स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। आगे हम बात करें तो यूरोपीय औद्योगिक क्रांति के ऊपर हम जोर देते हैं कि औद्योगिक क्रांति सबसे महत्वपूर्ण है। अगर औद्योगिक क्रांति बढ़ती रहेगी, नई नई तकनीक आती रहेगी, तो हमारी क्या है, कंपनी जो है या फिर हमारा जो पूरा सेक्टर है वो आगे बढ़ेगा। तो हम इस तरह से जोर देते हैं और पूंजीवादी ये कहलाता है, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे हमारा दूसरा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसका फटाफट हम इसको रफ करते हैं और आगे हम तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे आप देखोगे तो तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे साम्राज्यवाद कहलाता है। दोस्तों यहाँ पे एक क्वेश्चन मैं आप सभी से कमेंट में जाना चाहूँगा, आप इसका आंसर दीजिएगा और इसको आगे अगर वीडियो आप लास्ट तक देखोगे तो इसका आंसर आपको वीडियो में मिल भी जाएगा। क्वेश्चन ये है कि साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद में क्या अंतर है। ठीक है, साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद में क्या अंतर है। यहाँ पे आपका क्वेश्चन तीसरा बन जाता है साम्राज्यवाद। तो आपको इसका कमेंट करके आंसर बताना है कि साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद में क्या अंतर है। तो यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन क्या है हमारा, साम्राज्यवाद के किन तरीकों से समझा गया, समझा और व्याख्यात किया गया है। साम्राज्यवाद को किन तरीकों से, मतलब साम्राज्यवाद को आप कैसे समझ सकते हो। यहाँ पे सिंपल सा मतलब ये बनता है कि किस तरह से हम साम्राज्यवाद को समझ सकते हैं। देखो साम्राज्यवाद का मतलब क्या होता है कि जब कोई देश अपनी सीमा के बाहर के लोगों के लिए आर्थिक और राजनीतिक जीवन पर अपना नियंत्रण अथवा अधिपत्य स्थापित करता है तो वो साम्राज्यवाद कहलाता है। अगर मान लो कोई देश, सपोज करो यहाँ पे भारत है, ठीक है, इंडिया है। अब इंडिया ने क्या किया, एक तरह से फॉर एग्जांपल के लिए दोस्तों हमने क्या किया, नेपाल के ऊपर में एक तरह से पूरी तरह से इसको कब्जा में लेते हैं और वहाँ की राजनीतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक जो चीज़ें हैं वो हमारे कंट्रोल के हिसाब से चलती हैं, तो वो क्या कहलाएगा, हमारा साम्राज्यवाद कहलाएगा। चीन आज के समय में सबसे बड़ा साम्राज्यवाद का एग्जाम्पल सेट करता है सभी सभी देशों के लिए। और अभी अगर आप करंट का एग्जाम्पल देखोगे, अभी इस समय भी अगर एक बज रहा है रात के एक बज के चार मिनट हो रहे, इस समय का भी अगर एग्जाम्पल देखोगे तो रसिया और यूक्रेन का आप वॉर का आप देख रहे होगे न्यूज़ में, तो वो जो अगर मान लो रसिया उनकी ज़मीन जितना भी वो जीता है, रसिया ने अभी तक जीता मतलब क्या कब्जा किया है, ठीक है, अगर वो अपने पास रखता है तो वो भी ये क्या कहलाएगा, साम्राज्यवाद कहलाएगा। ठीक है, यहाँ पे साम्राज्यवाद एक और आता है। साम्राज्यवाद का मतलब क्या है, यहाँ पे पहले के जैसे जमाने में होता था मौर्य साम्राज्य, मतलब क्या भारत का ऐसे ऐसे बना हुआ है पूरा एकदम साम्राज्य, तो मतलब वो क्या होता था कि उसका पहले से फैलाव है तो उसको हम मौर्य साम्राज्य कहते थे, पूरा पूरा मतलब अंपायर, उसका एम्पायर। ठीक है, उसी तरह से अगर मान लो मौर्य साम्राज्य हुआ, मुगल साम्राज्य हुआ, तो जो अलग अलग साम्राज्य है ना, तो उनका जो फैलाव था उसको हम साम्राज्य कहते थे। तो सेम यहाँ पर जैसे चीन है, तो चीन के जो कितनी बॉर्डर कहाँ तक जा रहा है उसको हम यहाँ पे साम्राज्य के तौर पे देखते हैं। और धीरे धीरे इनका जो नीति है वो विस्तारवादी नीति है, जहाँ पे उनका जो बॉर्डर है धीरे धीरे बढ़ ही रहा है। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पे आता है। अगर हम यहाँ पे अगर हम बताएं कि किस तरह से हम साम्राज्यवाद को किन तरीकों से समझा जा सकता है, व्याख्यात किया जा सकता है, तो यहाँ पे सबसे जो मेन तरीका आता है यहाँ पे साम्राज्यवाद का, ठीक है, यहाँ पे हॉब्स और यहाँ पे कुछ विचारक, कौन कौन से विचारक इसके बारे में बात कर ले, ठीक है, तो हॉब्सन, ठीक है, हॉब्सन, लेनिन और लेंजमवर्ग करके कुछ विचारक आते हैं जिन्होंने इनके ऊपर में बात करी है। ठीक है, ये कहते हैं कि उद्देश्य क्या है यहाँ पे, लाभ, मतलब साम्राज्यवाद का अगर कभी भी फैलाव हो रहा है, साम्राज्यवाद का उद्देश्य क्या होता है, साम्राज्यवाद का उद्देश्य क्या होता है? कभी भी अगर साम्राज्यवाद का विस्तार हो रहा है, चीन अगर साम्राज्यवाद का विस्तार कर रहा है तो उसका उद्देश्य क्या होता है? लाभ कमाना, ठीक है, यहाँ पे धन अर्जित करना, ठीक है, धन अर्जित करना, पूंजी, अपनी पूंजी को बढ़ावा करना, जो उनकी संपत्ति है उसको बढ़ावा करना, ठीक है, गौरव हासिल करना, गौरव मतलब भाई नाम हो, ख्याति हो, गौरव हासिल करना, और सत्ता हासिल करना, ठीक है, सत्ता हमारा बने, सत्ता का विस्तार हो। पर यहाँ पे साथ साथ कई सारे विचारक ये कहते हैं कि ये सारा चीज़ क्या है, छलावा है। वहाँ पे ये मानते हैं ये छलावा है, ये मानकर चलते हैं। सबसे मेन चीज़ क्या होती है कि साम्राज्यवाद का जो विस्तार करने की, समझने के जो तरीका यहाँ पे जो क्वेश्चन में पूछा गया है कि किस तरीके से हम समझ सकते हैं, तो यहाँ पे दो पॉइंट्स आते हैं समझने के लिए। पहला आ जाता है आर्थिक व्याख्या और गैर आर्थिक व्याख्या। यहाँ पे दो ही तरीके होते हैं समझने के। अगर किसी भी साम्राज्यवाद को समझना है तो दो रीज़न होते हैं मेन। पहला होता है आर्थिक, इकोनॉमिक तौर पर, ठीक है, आर्थिक तौर पर ही साम्राज्यवाद का विस्तार होता है, या फिर गैर आर्थिक तौर पर साम्राज्यवाद का विस्तार होता है, ठीक है। तो आपको हमेशा याद रखना है दो तरीके। तो यहाँ पे जो पूछा गया क्वेश्चन के अंदर में कि साम्राज्यवाद को किन तरीके से समझा जा सकता है, तो यहाँ आपको आपका आंसर क्या बन जाता है, तो आर्थिक तौर पर या फिर गैर आर्थिक तौर पर समझा जाता है। तो आर्थिक तौर वाले में क्या होता है, यहाँ पे जो मैंने बताया आपको कि लाभ कमाना, धन अर्जित करना, पूंजी को बढ़ाना, गौरव को प्राप्त करना, ठीक है, इस सत्ता को हासिल करना, ये सारी चीज़ क्या होता है, लाभ वाला पॉइंट में आ जाता है, ठीक है, जिसके सबसे बड़े विचारक के तौर पर हॉब्स, लेनिन, लैंजमबर्ग को हम मानते हैं, ठीक है। और गैर आर्थिक वाले के अंदर में क्या होता है, जो गैर आर्थिक के विचारक हैं, अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पे आ, फिल्टर हाउस करके ना, फिल्टर फील्ड हाउस करके एक विचारक हैं, रॉबिन्स करके विचारक हैं, इन्होंने गैर आर्थिक के ऊपर में जोर दिया जोर दिया, जिसमें आता है असीमित विस्तार, मतलब एक सीमा तक विस्तार नहीं करना, असीमित विस्तार करना, मतलब सेम सिर्फ अपनी बाउंड्री लाइन को बढ़ाना है, ठीक है। असीमित विस्तार में क्या हो जाता है कि भाई अपनी जो लाइन है ना, आपकी जो लाइन है उसको हमें विस्तार करना है, यहाँ से बढ़ाकर यहाँ करना है, यहाँ से बढ़ाकर यहाँ करना है, तो सिर्फ एक लाइन का बढ़ावा देना, ठीक है, बाउंड्री का बढ़ावा देना, सिर्फ ये माना जाता है गैर आर्थिक विस्तार के अंदर में, ठीक है। गैर आर्थिक जो आपका व्याख्या है उसके अंदर में हम ये मान के चलते हैं कि इनकी मेन क्या होता है कि अपने देश की सीमा को बढ़ावा देना, ठीक है, अपनी संस्कृति से मतलब नहीं, कुछ से मतलब नहीं है। पहले वाले में, आर्थिक वाले में तो नॉर्मली इनकम कमाने के पर्पज से हम करते हैं। अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल ये भी ले सकते हो, ले सकते हो भारत और पाकिस्तान का। तो जैसे हमारा जो बाहर पाकिस्तान ने हमारे कुछ जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर जो पीओके हम कहते हैं, ठीक है, चीन ने भी कुछ जगह पे कब्जा कर रखा है। आपको अब दोनों का एग्जाम्पल्स है, मुझे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है, कि दोनों का मतलब क्या है, दोनों किस वाले सेक्टर में आते हैं, आर्थिक व्याख्या वाले में या फिर गैर आर्थिक व्याख्या वाले में। साम्राज्यवाद के आर्थिक व्याख्या वाले में आएंगे या गैर आर्थिक व्याख्या वाले में आएंगे, और तो या फिर पाकिस्तान आर्थिक व्याख्या में आएगा या चीन आएगा, ये मुझे बताइएगा कमेंट करके। और जो भी क्वेश्चंस दोस्तों, अगर आप वीडियो लास्ट तक देख रहे हो, जो भी क्वेश्चन यहाँ पे मैं पूछ रहा हूँ आपसे वीडियो के अंदर में, आप उसको कमेंट में आंसर दीजिए, जिससे आपको भी चीज़ें समझ में आए, ठीक है। और कई बार क्या होता है, बच्चे सोचते हैं यार आंसर तो मुझे पता है पर क्या कमेंट में देना, छोड़ हटा, क्या दिक्कत है। तो दोस्तों उस तरह से नहीं करना होता है। अगर आप कमेंट में आंसर दे रहे हो तो मुझे भी अच्छा लग रहा होता है कि चलो आपको रिस्पॉन्स आपने दिया, ठीक है, तो वहाँ पे एक मज़ा आता है, इंटरेस्ट बनता है। आप अगर एक क्लासरूम का एग्जाम्पल ले लो, क्लासरूम के अंदर में अगर टीचर पढ़ा रहा है, टीचर क्लास में अगर बीस बच्चे ही हैं, बीस ही बच्चे पढ़ने वाले हैं, बीस पूरे बीस बच्चे हैं, बीस में से मान लो सिर्फ पाँच ही बच्चे पढ़ने वाले हैं। अगर कोई टीचर कोई क्वेश्चन पूछ रहा है और पाँच में से पाँच एक भी आंसर नहीं दे रहे हैं, ठीक है, तो टीचर ना दस मिनट पढ़ाएगा, बीस मिनट पढ़ाएगा, तीस मिनट पढ़ाएगा, या दो दिन पढ़ाएगा, चार दिन पढ़ाएगा, दस दस दिन पढ़ाएगा। अगला दिन ऐसा आएगा ना कि टीचर ना पूछना ही छोड़ देगा, हटा यार क्या पूछना, ठीक है, पढ़ाना ही बंद कर देगा वो। तो मेन चीज़ क्या होता है कि जब आप कन्वर्सेशन हो रहा होता है ना, एक चीज़ मैंने कुछ पूछा आपने आंसर दिया, आपने कुछ पूछा मैंने आंसर दिया, तो वहाँ पे फिर इंटरेस्ट बनता है, पढ़ाने में भी पढ़ने में भी मज़ा आता है, ठीक है। तो इस चीज़ को कंटिन्यू कीजिएगा। तो जो भी पूछ रहा हूँ आपसे ना, यहाँ पे कमेंट में उसका आंसर दीजिएगा जिससे मज़ा आए, ठीक है। आगे हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, चौथा क्वेश्चन। तो यहाँ पे हम चौथा क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, तो चौथा क्वेश्चन आ जाता है कि वर्त, वर्तमान विश्व में गैर राज्य, ठीक है, वर्तमान विश्व में गैर राज्य कर्ताओं, नॉन स्टेट एक्टर्स, ठीक है, द्वारा हिंसा की प्रवृत्ति की विवेचना कीजिए। ये क्वेश्चन थोड़ा अजीब सा है पर मज़ेदार है, ठीक है, आपको काफ़ी सारी सारी चीज़ें इसके अंदर में देखने के लिए मिलेंगी और नॉन स्टेट एक्टर क्या होता है इसके बारे में भी जानकारी मिलेगा। चलिए सबसे पहले हम इसको रफ करते हैं, हमारी जगह को साफ करते हैं जिससे हम अगला क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व कर सकें, ठीक है। आप जो भी क्वेश्चन पूछ रहा हूँ दोस्तों ना, कमेंट में उसका आंसर जरूर दीजिएगा। मुझे बहुत सारी उम्मीदें हैं आपसे, सभी बच्चों से, आप अच्छे नंबर लाइए MA History के अंदर में। नॉर्मली मेंटलिटी क्या है दोस्तों, एम ए MA History जो मैं पढ़ाता हूँ, मैं जब मैं खुद पढ़ रहा था MA History, तो मुझे एक मेंटलिटी मेरी ये बन गई कि यार MA History बहुत बोरिंग है, क्योंकि मेरे आसपास वाले जितने भी लोग थे ना, उन्होंने मुझे यही सिखाया कि MA History तूने लिया है तो बहुत बोरिंग है, बोरिंग है। तो मेरा जो पढ़ाने का तरीका है थोड़ा अलग है बाकियों से, क्योंकि मैं वो चीज़ें बता रहा होता हूँ जिस तरीके से मैंने खुद पढ़ी है, ठीक है, जिस तरीके से मैंने खुद समझा है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपका बुक का लैंग्वेज उठाकर मैंने आपको माथ पे डाल दिया और आप उसी को पढ़ रहे हो, रट रहे हो, ठीक है। तो हिस्ट्री में ज़्यादातर जगह पे अगर कहीं पे पढ़ने जा रहे हो तो ज़्यादातर जगह पे क्या होता है, बुक का लैंग्वेज उठाकर डाल दिया जाता है और वही हम पढ़ते हैं। तो मेरा यहाँ पे पढ़ाने पढ़ाना नहीं है, आपको रटाना नहीं है, चीज़ें नहीं करवाना है। यहाँ पे मुझे करना क्या है कि आप ऐस इस तरह से पढ़ो कि आपके वो आगे काम आए, ठीक है, आप उसको समझ सको, ठीक है, आप उसको याद कर सको, आप उसको ना रियल लाइफ एग्जाम्पल के थ्रू देख सको, तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब हम चौथा क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चौथा क्वेश्चन में आता है नॉन स्टेट एक्टर्स होते क्या हैं, उनके उनके द्वारा हिंसा की प्रवृत्ति की विवेचना हमें करनी है, ठीक है। तो प्रमुख विचारक इसके अगर देखोगे तो माओ तोनसु तुंगे, ठीक है, तुंग तुंग करके ना, माओ तोनसु तुंग करके एक विचारक हैं, वो माने जाते हैं। और हमारे भारत के सबसे बड़े विचारक कौटिल्य को हम यहाँ पे दूसरा विचारक के तौर पे हम देखते हैं, ठीक है, कौटिल्य।
ठीक है, यहाँ पे माओ के, माओ का क्या मानना था कि सत्ता बंदूक की नाल से निकलती है। ठीक है, यहाँ पे माओ का क्या मानना था कि जो सत्ता होती है, सत्ता सत्ता में मिलती कैसी है, तो गन की नोक पर, ठीक है, बंदूक की नोक पर हमें सत्ता मिलती है। ठीक है, सत्ता प्राप्त करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, अहिंसक या फिर युद्ध का सहारा लेना पड़ता है। अहिंसा, अहिंसा या हिंसक या फिर युद्ध का सहारा लेना पड़ता है। जैसे अब देखो, रसिया क्या कर रहा है, यूक्रेन पे कब्जा करना चाहता है, यूक्रेन पे हमला कर रहा है, ठीक है, यूक्रेन के साथ युद्ध कर रहा है। अगर यूक्रेन पे वो कब्जा कर लेता है तो उसने क्या किया, सत्ता प्राप्त करने के लिए युद्ध का सहारा लिया। महात्मा गांधी ने भारत को आज़ादी दिलाने के लिए अहिंसा का सहारा लिया। तो हम सत्ता कैसे ले सकते हैं, या फिर अहिंसा के जरिए या फिर युद्ध के जरिए हम आ, आ, सत्ता प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर माओ का ये मानना था। ठीक है, माओ ने यहाँ पे ये भी कहा कि सत्ता प्राप्त करने के लिए हमेशा हमें गुरिल्ला युद्ध जैसी चीज़ों, हालातों से गुजरना पड़ता है। गुरिल्ला युद्ध, अगर आप यूक्रेन वॉर, यूक्रेन और रसिया वॉर को अभी करंट में फॉलो कर रहे होगे तो आपने यहाँ पे न्यूज़ में कई बार सुना होगा गुरिल्ला वॉर के बारे में। ठीक है, गुरिल्ला वॉर के बारे में सुना होगा। तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल ये गुरिल्ला वॉर भी प्ले करता है। और आज का जो न्यूज़ चल रहा है हमारा यूक्रेन और रसिया वाला, उसके अंदर में भी ये गुरिल्ला वॉर बहुत बार रिपीट आपको होते हुए मिलेगा न्यूज़ के अंदर में। ठीक है, तो माओ ने ये कहा कि गुरिल्ला वॉर जो होता है, गुरिल्ला युद्ध होता है, वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है सत्ता को प्राप्त करने के लिए, अगर युद्ध जैसी स्थिति बनती है तो। अब गुरिल्ला वॉर होता क्या है, सपोज करो आप मेरे पास आए हो हमला करने के लिए, ठीक है, आपकी पावर बहुत ज़्यादा है, ठीक है, आपके पास मान लो 500 सैनिक है और मेरे पास टोटल 85 सैनिक है। अब भाई मैं जानता हूँ कि मैं, आप तो मेरे से 10 गुना ज़्यादा बड़े हो, मैं तो जीतना मुश्किल ही है, इम्पॉसिबल है, तो मैं क्या करूँगा, छुप जाऊँगा, अलग अलग जगह छुप गया। ठीक है, अब मैं छुप गया, छुपने के बाद ना मैं आपके ऊपर डायरेक्टली हमला ना करके ना छुप कर हमला करूंगा, पीछे से हमला करूंगा, छुप कर हमला करूंगा और भाग जाऊंगा, मार कर भाग गया, मार के भाग गया। ऐसे करते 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 मैं आपको बहुत ज़्यादा क्षति पहुंचा दूंगा। गुरिल्ला वॉर का सबसे बड़ा एग्जाम्पल आज के समय में 2022 में देखें हम तो अफगानिस्तान के अंदर में तालिबान का जो संघर्ष हुआ, तालिबानी संघर्ष कह लो, ठीक है, या तालिबानी द्वारा जो अफगानिस्तान पर कब्जा कह लो, ठीक है, वो सबसे बड़ा एग्जाम्पल माना जाता है गुरिल्ला वॉर का। रीज़न क्या है कि तालिबान लोग क्या करते थे कि वो सेनाओं पे छुपकर हमला करते थे और छुप मारने के बाद सेनाओं को ना बम ब्लास्ट करने के बाद, गोली से मारने के बाद, और वो भाग जाते थे। ठीक है, तो वो गुरिल्ला वॉर का सबसे बड़ा एग्जाम्पल देखने के लिए मिलता है। गुरिल्ला वॉर का अगर आप एग्जाम्पल देखोगे तो भारत के अंदर में भी कई तरह से मिलेगा, वो अभी मैं बताता जाऊंगा आपको किस तरह से यहाँ पे बनता है। ठीक है, समझ में आता है। तो आज के समय में अगर आप कौटिल्य की बात करोगे, ये तो हमारा माओ का विचारधारा था, ठीक है, तुंग, माओ तुंग के विचारधारा थी। यहाँ पे अगर हम कौटिल्य की विचारधारा की बात करें तो कौटिल्य कहता है सत्ता प्राप्त करने के लिए गैर राजकीय युद्ध की जरूरत पड़ती है। ठीक है, कौटिल्य क्या कहता है कि गैर राजकीय युद्ध, ऐसा युद्ध जो राजनीतिक से प्रेरित हो पर गैर राजकीय हो, ठीक है, उसकी युद्ध की जरूरत पड़ता है। उसने इवन खुद भी गैर राजकीय युद्ध को प्रोत्साहित किया था। विद्रोह को हवा देनी पड़ती है, ठीक है, विद्रोह को बढ़ाना होता है। आप अगर देखोगे सत्ता प्राप्त करने का अगर भारत का एग्जाम्पल लेके चले तो अभी हमारे यहाँ पे फॉर्मर मतलब आंदोलन होता है, किसान आंदोलन चल रहा था, ठीक है, तो वो किसान आंदोलन के अंदर में जो विपक्षी दल थे उसको भड़काने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है, अब उसको सपोर्ट कर रहे थे, भले ही गवर्नमेंट अगर वो रूल जो लेकर आई थी, तीन कानून लेकर आई थी जिसे काला कानून कहा गया, भले ही मान के चलते हम दो सेकंड के लिए अज्यूम कर लेते हैं कि वो कानून बहुत अच्छे थे, हम उसको मान लेते हैं बहुत अच्छा था, गुड कानून था, अच्छा कानून था, ठीक है, ये एक एज्यूम कर रहा हूँ, मुझे खुद आइडिया नहीं है कि क्योंकि जो चीज़ अगर कोई एजुकेशन के लेकर कानून आता है तो मैं उससे जुड़ा हुआ हूँ तो मुझे आइडिया रहेगा कि हाँ इससे बेनिफिट क्या है, ठीक है, और नुकसान क्या है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई तो मुझे पता है कि उसका इम्पैक्ट लोगों पर अच्छा पड़ेगा या ख़राब पड़ेगा, क्योंकि मैं उससे जुड़ा हुआ हूँ। पर अगर किसानों का पूछोगे तो मैं उसको उस फील्ड में नहीं हूँ, तो मैं उसको सिर्फ ऊपर के तौर पे देख कर या फिर कहीं सुनी बातों पे ही मैं कह सकता हूँ कि हाँ ये अच्छा है और ये ख़राब है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हम दो मिनट के लिए एज्यूम कर लेते हैं कि जो ये किसान आंदोलन का जो रूल आया था गवर्नमेंट के द्वारा लाया गया वो अच्छा कानून है। तो विपक्ष ने क्या किया, लोग किसान आंदोलन कर रहे थे कि भाई ये कानून गलत है, विपक्ष ने भी बोला हाँ गलत है गलत है गलत है, भले उस विपक्ष को पता हो कि ये वाला कानून जब मैं लेकर आ रहा था तो अच्छा था, पर अगर कोई दूसरा बंदा लेकर आया तो आज गलत हो गया, ठीक है। तो अब विपक्ष क्या कर रहा है भाई, बढ़ावा दे रहा है, उसके विद्रोह को बढ़ावा दे रहा है, क्योंकि विद्रोह अगर जितना ज़्यादा बढ़ेगा सरकार के ऊपर उतना ज़्यादा दबाव बनेगा और इस तरह से विपक्ष क्या करेगा, सत्ता को हासिल करेगा। तो यहाँ पे कौटिल्य का ये भी कहना था कि सत्ता को हासिल करने के लिए हमें विद्रोह को बढ़ावा देना होता है और गैर राजकीय विद्रोह के बारे में भी बात करता है कि दूसरे राज्य के अंदर में विद्रोह को बढ़ा दो जिसके अंदर से, जिसके तहत वहाँ पे हमें प्रॉफिट हो, फायदा हो। जैसे आप यहाँ पे देखोगे तो कई सारे एग्जाम्पल के तौर पे मान लो जैसे कश्मीर है, ठीक है, पंजाब है, तो पंजाब के अंदर में कुछ ग्रुप है लोगों का जो खालिस्तानी पंजाब की मांग करते हैं, भारत से अलग होने की मांग करते हैं, ठीक है, कहते हैं हमें खालिस्तान बना कर दे दो, ठीक है। कश्मीर के अंदर में कुछ लोग हैं वो कहते हैं हमें पाकिस्तान में मिलना है, ठीक है, या फिर कहते हैं हमें आज़ाद कर दो। तो वो जो लोग हैं, अगर मान लो सरकार या फिर जो लोग हैं जो उसके सपोर्टर वो उसको भड़काएं, जैसे पाकिस्तान वाले कश्मीर का एग्जाम्पल ले लें तो कश्मीर का एग्जाम्पल में क्या होता है कि पाकिस्तान क्या करता है, अपनी सत्ता को कायम करने के लिए, अपनी सत्ता को बढ़ावा देने के लिए, कश्मीर को अपने अंदर मिलाने के लिए उन लोगों का जो विद्रोही लोग हैं उनको बढ़ावा देती है, ठीक है, उनको विस्तार करवाती है, उनका सपोर्ट करती है, जिससे वो बढ़े और वो सरकार के ऊपर दबाव बनाए और जहाँ से पाकिस्तान को क्या हो, सत्ता की प्राप्ति हो। ये पूरा कॉन्सेप्ट यहाँ पे चलता है, ठीक है, समझ में आता है। भारत के अंदर में तीन चार चीज़ें जो आपको पढ़नी है, हमेशा याद रखनी है। ये जो नॉन स्टेट एक्टर की अगर हम बात करते हैं तो ये नॉन स्टेट एक्टर के अंदर में सबसे पहला आ जाता है कश्मीर में आतंकवादी, ठीक है। आपने देखा होगा कश्मीर के अंदर में आतंकवादी की अक्सर आपको आए दिन न्यूज़ मिलती है कि यहाँ पर आतंकवादी हमला हुई। तो कश्मीर में आतंकवाद ये यहाँ पर एक पॉइंट बन जाता है जिसके अंदर में क्या होता है कि गोरिल्ला वॉर की जरूरत पड़ती है। अक्सर वो आतंकवाद हमारे साथ गोरिल्ला वॉर करते हैं, आ, हमारे का जो फोर्स होते हैं उसके ऊपर आते हैं, हमला करके भाग जाते हैं, तो ये आपको देखने के लिए मिलता है। दूसरा अगर स्टेट आप लेके चलते हो तो यहाँ पे पंजाब आ जाता है, जहाँ पर खालिस्तानी की हम बात करते हैं कि पंजाब में क्या है, खालिस्तान की मांग की जा रही है, ठीक है, कि हमें अलग पंजाब चाहिए, ठीक है। और तीसरा यहाँ पे जो हमारे सामने समक्ष में चुनौती आता है नॉन स्टेट एक्टर के अंदर में, ठीक है, नक्सलियों की चुनौती आ जाती है, ठीक है, तो ये रहता है। माओ यहाँ पे कहते हैं गुरिल्ला युद्ध समाज के बेहतरी के लिए किया जाता है। कोई भी युद्ध जो हम करते हैं वो समाज की बेहतरी के लिए हम करते हैं, पर ये कंडीशन कब है कि जब आप कमज़ोर हो और आपके ऊपर मजबूती का, ज़्यादा मजबूत पावर का यूज़ किया जा रहा है, तब वहाँ पे हम गुरिल्ला वॉर का यूज़ करते हैं। जैसे रसिया और यूक्रेन का एग्जाम्पल आप लेते हो, ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्या देखने के लिए मिलता है कि रसिया बहुत मजबूत है पर यूक्रेन बहुत कमज़ोर है, रसिया के सामने खड़ा नहीं हो सकता। तो रसिया की सैनिक जो है गुरिल्ला वॉर का यूज़ कर रही है, जिसके कारण से क्या है, रसिया को बहुत ज़्यादा हानि हो रहा है और कहीं ज़्यादा मात्रा में यूक्रेन से ज़्यादा सैनिक रसिया के मारे गए। रीज़न यही है कि यहाँ पर जो रसिया है वो गोरिल्ला वॉर को यूज़ नहीं कर रहा, जबकि यूक्रेन यूज़ कर रहा है। और गोरिल्ला वॉर यूज़ का फ़ायदा कब होता है, आप जब उस जगह से पूरी अच्छी तरीके से वाकिफ़ हो, जिससे आपको पता हो कि यहाँ से निकल कर मैं इधर छुप जाऊँगा तब मैं फ़ायदा होगा। पता चला आप उस जगह को जानते ही ना हो और आप उसको जगह के छू जाके छुप रहे हो, वहाँ पे पहले से ही सैनिक खड़े हो तो आपका तो लग गया रेल, ठीक है, आप पिट गए फिर। तो ये चीज़ें भी देखना होता है, समझ में आता है। तो ये यहाँ पे पूरा ये क्वेश्चन का आपका आंसर बन जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपका क्लियर हुआ, ठीक है। अब हम आगे हम बात करते हैं, अगले पेज पे चलते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों, अगला क्वेश्चन, जैसे ये जो टिप्पणी वाले क्वेश्चन है, टिप्पणी वाले क्वेश्चन को तो मैं करवा नहीं रहा, ठीक है, मैं टिप्पणी वाले क्वेश्चन को डायरेक्टली छोड़ रहा हूँ, उसको आप कर सकते हो, खुद भी कर सकते हो, कोई बड़ी बात है नहीं, ठीक है। यहाँ पे अगला क्वेश्चन हम छठे क्वेश्चन को करते हैं। छठा क्वेश्चन आ जाता है कि बीसवीं सदी में अंतरराष्ट्रीय प्रतिद्वंदी मतलब कंपटीशन की प्रकृति की विवेचना कीजिए, ठीक है। बीसवीं सदी के अंदर में किस प्रकार के कंपटीशन थे, क्या है चीज़ें, उसके बारे में बात करें तो बीसवीं सदी के अंदर में सेकंड वर्ल्ड वॉर हुए। सबसे पहले तो कंपटीशन के तौर पे आप देखोगे तो बीसवीं सदी के अंदर में क्या होता है भाई, वर्ल्ड वॉर सेकंड यहाँ पे हो जाता है हमारा, खत्म होता है 1945 के अंदर में, ठीक है। उसके बाद में अमेरिका की सदी के तौर पे इसको माना गया। क्या माना गया कि भाई ये अमेरिका की सदी है, इसको अमेरिका की सदी के तौर पे देखा गया बीसवीं सदी को। इक्कीसवीं सदी को किसकी सदी के तौर पे जाना जाता है, यहाँ पे इक्कीसवीं सदी को भारत और चीन के, मतलब आने वाले समय के अगर हम बात करें तो एक ऐसा टाइम आएगा जहाँ पे भारत की सदी के तौर पे दे, देखा जाएगा, क्योंकि भारत को जितने बड़े बड़े पॉलिटिकल पंडित हैं, जो राजनीतिक पंडित हैं, वो मानते हैं कि आने वाला जो समय होगा वो भारत का होगा। आने वाला जो समय है, कुछ समय जो साल बाद आएगा, वो अभी जैसे अमेरिका का इतना बड़ा दबदबा है ना, वो कहीं नहीं रहेगा, दबदबा एकदम खत्म होने के कगार पे आ जाएगा। जो सबसे बड़ी चुनौती के तौर पे उभरेगा वो चीन होगा, और चीन के बाद में जो सेकंड नंबर पे आएगा वो भारत अपना माना जाएगा, ठीक है।
हम यहाँ पे प्रतिबंध कंपटीशन की बात करते हैं, प्रतिद्वंदिता की बात करते हैं। बीसवीं सदी के अंदर में क्या क्या चीज़ें थी, तो पहला तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर की समाप्ति हुई, अमेरिकी सदी के तौर पे जाना गया। तीसरा पॉइंट आ जाता है सोवियत संघ, सोवियत संघ यूएसएसआर, यूएसएसआर, ठीक है, यहाँ पे यूएसएसआर था सामने सबके बीसवीं सदी के अंदर में, ठीक है। शीत युद्ध चला, ठीक है, यहाँ पे हमारे बीसवीं सदी के अंदर में क्या हुआ, शीत युद्ध भी आपका चला था, आपने देखा होगा शीत युद्ध का पूरा क्वेश्चन आपने ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, ठीक है। यहाँ पे आता है रूस का उदय। जब यूएसएसआर का पतन होता है, यूएसएसआर का क्या होता है, पतन होता है, तो यहाँ पे क्या आ जाता है, रूस का उदय होता है, ठीक है। और यही रूस अब क्या कर रहा है, यूक्रेन पे हम युद्ध कर रहा है, यूक्रेन के साथ युद्ध कर रहा है, ठीक है। यूएसएसआर से ही यूक्रेन और रूस अलग हुए थे, ठीक है। और रूस का मानना है कि यूक्रेन हमारा ही पार्ट है, ठीक है, और हमारा हम हमसे अलग हुआ तो इसका मतलब नहीं कि आप दुश्मन से मिल जाओगे, ठीक है। तो उनके अपने आपसी मतभेद के कारण से आज यूक्रेन की लगी पड़ी है, ठीक है, मतलब यूक्रेन को भुगतना पड़ रहा है। औद्योगिकरण का विकास बीसवीं सदी के अंदर में हमें क्या देखने के लिए मिलता है, प्रतियोगिता के अंदर में औद्योगिकरण का विकास यहाँ पे हम देखते हैं, ठीक है। आगे हम बात करते हैं तो 40 से 40 साम्राज्य में से मतलब बीसवीं सदी के अंदर में टोटल अगर आप स्टार्टिंग में बात करो तो पहले टोटल 40 साम्राज्य थे, ठीक है, साम्राज्य चालीस साम्राज्य थे। साम्राज्य मतलब क्या, जैसे ब्रिटेन का पूरा साम्राज्य स्थापित था, अमेरिका का अपना साम्राज्य था, तो पूरे विश्व के अंदर में जो कुल साम्राज्यों की संख्या थी चालीस थी। जो साम्राज्य से हटकर अगर हम देशों की बात करें तो इस समय जो देशों की संख्या है जो यूएनओ में करंट पार्टिसिपेट करते हैं वो आपके हो जाते हैं 195, ठीक है, 195, जिसके अंदर में अगर मान लो को यूक्रेन, अभी रसिया ने क्या किया, यूक्रेन को तीन पार्टों में बांट दिया, ठीक है, यूक्रेन को टोटल तीन पार्टों में बांट दिया। तीन पार्टने के पार्ट में बांटने के कारण से क्या हुआ, यूक्रेन के अब दो टुकड़े हो गए। तो अगर उसको सभी देश देशों की तरह से मान लेते हैं कि ये देश है यूक्रेन का जो दो पार्ट हुए उसको देश की तरह मान के चलते हैं, तो मान लो पंचानवे आप एक सौ दो के करीब में टोटल देशों की संख्या हो जाएगी, सौ, एक सौ, दो सौ, दो सौ, दो सौ दो के करीब में टोटल कुल देशों की संख्या हो जाएगी। और जो एक सौ पंचानवे में जो मैं बता रहा हूँ ऑन योर बुक रिकॉर्ड के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, जो यूएनओ के करंट मेंबर हैं उसके अकॉर्डिंग एक सौ पंचानवे देश हैं, ठीक है, आज के समय में बीसवीं शताब्दी के अंदर में ये, ठीक है। आगे हम बात करते हैं तो संयुक्त राष्ट्र का स्थापना किया जाता है बीसवीं शताब्दी के, यहाँ पे संयुक्त राष्ट्र आ जाता है आपका, यूएन आ जाता है, ठीक है, जो आज के समय में एक पपेट की तरह वर्क कर रहा है, ठीक है, ये भी आप देखोगे। तो ये जो पूरा चैप्टर है आप देखोगे ना, पूरा बुक है ये वाला, ये MHI zero two, इसके अंदर में ज़्यादातर चीज़ें आपको आज के समय से होने वाली घटनाओं से आप रिलेट करके देख पाओगे और समझ पाओगे, ठीक है। यहाँ पे संयुक्त राष्ट्र संघ आ गया। अगला पॉइंट अगर हम बात करें तो विज्ञान, ठीक है, विज्ञान तकनीक के बढ़ोतरी। यहाँ पे अगला पॉइंट हम देखें तो सार्वभौमिक मताधिकार, ठीक है, मताधिकार की हम बात करते हैं। अगला पॉइंट हम देखेंगे तो अंतर्राष्ट्रीय संघर्ष की हम बात करते हैं।
यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय संघर्ष की हम बात करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से पूरा पॉइंट बनकर आता है और यह चीज़ चलता है। अब यहाँ पे थोड़ा सा हम समझने वाली बात है कि जैसे ये जो पूरा टाइम पीरियड था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के अंदर में क्या होता है, यहाँ पे हमारा जो पहला पॉइंट बना सेकेंड वर्ल्ड वॉर, यहाँ पे क्या देखने के लिए मिलता है कि सामूहिक जनसंहार हुआ, अकल्पनीय विनाश हुआ, ठीक है। इन सब के बाद में काफ़ी ज़्यादा जो चीज़ें थी वो बढ़ती हुई चलती गई, एकदम कॉम्पिटिशन जैसा पूरा टाइम पीरियड रहा, ठीक है। यहाँ पे अमेरिका सदी के अंदर में कई तरह की तकनीक का विस्तार होता है, जिसमें अमेरिका सदी का माना क्या जाता है, शीत युद्ध के अंदर में जब पतन होता है, रूस का पतन हुआ शीत युद्ध के बाद उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर में जब रसिया का पतन, यूएसएसआर का पतन हुआ, तो उसके समय अमेरिका ही सिर्फ एक महान शक्ति के तौर पे, बड़ा शक्ति के तौर पे उभर कर आया। अमेरिकी वर्चस्व का दबदबा रहा पूरे विश्व के अंदर में, जिसके कारण से इस पूरी टाइम पीरियड को हम अमेरिकी सदी के तौर पे देखते हैं। जब यूएसएसआर का शुरुआत था उस समय सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में क्या होता है, शीत युद्ध का आरंभ हो जाता है। तो शीत युद्ध का आरंभ हुआ तो दो पिलर, पूरे दो केंद्र के तौर पे बन के दिखे विश्व के अंदर। पूरा विश्व जो था वो दो केंद्रों में बट गया, यूएसएसआर और अमेरिका के बीच में। तो यहाँ पे हम इसके बारे में बात करते हैं। शीत युद्ध उन्नीस सौ इक्यानवे में जब खत्म होता है तो एक शक्ति का केंद्र बनता है, वो बनता है अमेरिका, ठीक है। और यहाँ पे अगर शीत युद्ध की बात करूँ तो शीत युद्ध के अंदर में कई बार ऐसी स्थिति रही कि जहाँ पे युद्ध का शुरुआत हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें चलती हैं और यहाँ पे आप इसको आंसर में इस तरह हम लिख सकते हैं, ठीक है, समझ में आता है। अगला हम क्वेश्चन की बात करते हैं गुट निरपेक्ष आंदोलन के बारे में, ठीक है। सातवां क्वेश्चन, गुट निरपेक्ष आंदोलन पर एक टिप्पणी कीजिए। देखो दोस्तों, यहाँ पे ना जो वीडियो बन रहा है बहुत लंबा होने वाला है, ऑलमोस्ट अभी आधा घंटा ज़्यादा का वीडियो बन चुका है, ठीक है, और वीडियो ऑलमोस्ट तीन घंटे से प्लस का होने वाला है, तो आप इसको थोड़ा ध्यान से समझिए वीडियो को, ठीक है। और शुरुआत का सिर्फ चार क्वेश्चन पेपर जो आपके हैं उसको सिर्फ समझना है आपको। अगर चार क्वेश्चन पेपर को समझ लेते हो तो बाकी ज़्यादातर क्वेश्चन पेपर के अंदर में जो क्वेश्चन हैं वो रिपीट ही होना है, ठीक है। तो आपको उसको समझने में दिक्कत नहीं होगा, जो दिक्कत आने वाली है आपको सिर्फ वो चार क्वेश्चन पेपर को ही समझने में आने वाली है, ठीक है, समझ में आता है। तो अब हम अगला क्वेश्चन के ऊपर जाते हैं और ये जो क्वेश्चन है इसको मान लो आप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के तौर पे आप इसको ले लो। गुटनिरपेक्ष आंदोलन की एक टिप्पणी कीजिए। टिप्पणी करना है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन है क्या उसके बारे में बताना है, ठीक है। सबसे पहले हम इसको साइड का रफ करते हैं, फिर मैं इसको करवाता हूँ। दोस्तों आपको गुटनिरपेक्ष आंदोलन के बारे में आपने ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, ठीक है। गुटनिरपेक्ष आंदोलन है क्या, ठीक है। तो यहाँ पे गुटनिरपेक्ष आंदोलन की हम बात करें तो हम गुटनिरपेक्ष आंदोलन को नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के तौर पे भी बोलते हैं, ठीक है। नाम के तौर पे हम जानते हैं एन एम नैम बोलते हैं। तो अगर कई बार अलग अलग नामों से अगर आप आ जाता है, ठीक है, तो आप उसको भी कर सकते हैं। यहाँ पे गुटनिरपेक्ष आंदोलन को कई बार क्या होता है कि नव स्वतंत्र देशों द्वारा बनाया गया संगठन के ऊपर में टिप्पणी लिखी है, ठीक है। मतलब सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में जो नव स्वतंत्र देश थे उनके द्वारा कौन सा संगठन का निर्माण किया गया, ये ऐसा करके क्वेश्चन बन जाता है। तो कौन सा संगठन था, तो यहाँ पे आ जाता है आपका गुटनिरपेक्ष आंदोलन, ठीक है। गुटनिरपेक्ष आंदोलन कोई मूवमेंट नहीं था, एक तरह का संगठन है, ठीक है। जिस तरह यूएन है ना एक संस्था, उसी तरह का एक संगठन है, कुछ देशों का समूह के द्वारा इसका निर्माण किया गया, ठीक है। इसके बारे में हम बात करने वाले हैं, ठीक है। आपने ट्वेल्थ में बहुत बार इसको पढ़ा होगा और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और अगर आप कभी भारत की फॉरेन पॉलिसी पढ़ते हो, विदेश नीति पढ़ते हो, तो वहाँ पे गुटनिरपेक्ष आंदोलन बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इंडिया के पर्पज से, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे मैं बात करूँ तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन जो औपनिवेशिक व्यवस्था के पतन के बाद उसका उदय हुआ, ठीक है। उदय कैसे हुआ इसका, यहाँ पे सबसे पहले हम उदय का देखते हैं किस तरह से बना। तो यहाँ पे उपनिवेशिक, जो उपनिवेशिक औपनिवेशिक व्यवस्था था ना, जैसे हम किसके गुलाम थे, हम ब्रिटेन के गुलाम थे, हम ब्रिटेन के, हम ब्रिटेन ने हमें गुलाम बना रखा था। उपनिवेशिक व्यवस्था के ना बाद में यहाँ पे उपनिवेशिक व्यवस्था के पतन के बाद में गुटनिरपेक्ष आंदोलन की शुरुआत होती है, जब हम स्वतंत्र होते हैं, आज़ाद होते हैं उसके कारण से, ठीक है। सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म होने के बाद, जब सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो जाता है आपका, ठीक है, सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो जाता है, उसके बाद में गुटनिरपेक्ष आंदोलन का उदय होता है। अगला पॉइंट हम देखते हैं तो अपनी स्वतंत्रता बनाए रखने के लिए जो भी देश थे, नए देश थे, वो सारे स्वतंत्र हुए थे, तो अपनी स्वतंत्रता बनाए रखने के लिए उन्होंने गुटनिरपेक्ष आंदोलन का स्टार्ट किया। अगला पॉइंट देखते हैं तो दोनों गुटों से समान दूरी बनाए रखने के लिए, दोनों गुटे मतलब क्या, मैंने जैसे कि अभी बताया था कि जब 1945 में, ठीक है, 1945 के अंदर में क्या हुआ था कि सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ। सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म होने के बाद ना विश्व के समक्ष में दो केंद्र बन गए, दो गुट बन गए। एक गुट हो गया अमेरिका, दूसरा गुट हो गया यूएसएसआर, ठीक है। तो ये जो दो गुट बने ना, ये दो गुट के कारण से जो पूरी व्यवस्था थी वो चरमरा गई, एक तरह से पूरी व्यवस्था हट गई, ठीक है। तो ये जो दो गुट थे ना, तो दोनों गुटों से समान दूरी, इक्वल दूरी बनाए रखने के लिए हमने क्या किया, जो नए देश थे आजाद हुए, उन्होंने क्या किया, दोनों गुटों से समान दूरी बनाए रखने के लिए, ठीक है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन का स्टार्ट करते हैं। स्वतंत्रता और तटस्थता उनका मुख्य उद्देश्य रहा। स्वतंत्रता मतलब क्या कि अपनी स्वतंत्रता बनाए रखना है, और तटस्थता मतलब क्या, दोनों गुटों से दूर रहना है, ठीक है। ऐसा नहीं हो, अगर मान के चलो आपकी क्लास में दो गुंडे लड़के हैं, आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ते हो या किसी क्लास में पढ़ते हो, या फिर आप जिस मोहल्ले में रहते हो वहाँ पे दो बदमाश एकदम गुंडे टाइप के हैं, ठीक है। आप दोनों क्या हैं, आप अगर एक की तरफ जाते हो दूसरे वाले को बुरा लगेगा कि भैया उसकी तरफ चला गया, और दोनों की आपस में लड़ाई होती रहती है। अगर मान लो आप ए की तरफ गए तो जो यू वाला है वो बोलेगा भैया उधर गए। आप अगर आप दोनों की लड़ाई हुई और ए वाला हार गया तो आप नुकसान हो, आप भी पिटोगे क्योंकि आप ए वाले के साथ में थे। और अगर मान लो आप यू वाले के साथ में गए और यू वाला हार गया तो आप फिर भी पिटोगे क्योंकि आप यू वाले के साथ में ए वाला आपको पीटेगा, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें होती हैं। तो भारत ने सोचा कि भैया इससे अच्छा बेहतर क्या है कि हम क्या करते हैं, दोनों से समान दूरी बना लेते हैं, ठीक है, समान दूरी बना लेते हैं। और समान दूरी के बनाने का मतलब क्या हुआ कि हम ना इधर के ना उधर के, दोनों को बीच में हम देखेंगे, दोनों का अगर कुछ चीज़ें होगा तो हम बीच में रहकर बोलेंगे, ना उसका पक्ष लेंगे ना इसका पक्ष लेंगे, ना हम अलग रहेंगे, ठीक है। तो भारत ने भी यही नीति अपनाई और ये उदय होने का कारण हम देखते हैं।
संस्थापक देशों के बारे में हम बात करें कि संस्थापना स्थापना कैसे हुई, संस्थापक जो देश थे, तो यहाँ पे सबसे पहले आता है भारत का, यहाँ पे नाम आता है, ठीक है। तो भारत के पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा इसकी स्थापना का नींव रखी गई, ठीक है, जिसमें टोटल पांच देश थे, ठीक है। भारत जिसमें से प्रमुख देशों में से एक आ जाता है। दूसरा देश आ जाता है यहाँ पे मिस्र, ठीक है, यहाँ पे मिस्र दूसरा देश आ जाता है। मिस्र के गमाल अब्दुल नासिर, ठीक है, जो गमाल अब्दुल नासिर थे वो यहाँ पे आते हैं, सदस्य देशों के अंदर में एक आ जाते हैं। तीसरा देश आ जाता है आपका युगोस्लाविया, ठीक है, युगोस्लाविया आपका जो देश है युगोस्लाविया, यहाँ पे गुटनिरपेक्ष आंदोलन का संस्थापक देश था, जिसके टीटो टीटो करके जो यहाँ पे जो नेता थे वो गुटनिरपेक्ष आंदोलन की स्थापना करने में प्रमुख सदस्य थे, ठीक है। इंडोनेशिया चौथा देश आ जाता है आपका, इंडोनेशिया। इंडोनेशिया के सुकर्णो, ठीक है, यहाँ पे इंडोनेशिया के सुकर्णो करके जो थे ये गुटनिरपेक्ष आंदोलन का नींव रखने में सहायक थे। पांचवा देश आ जाता है घाना, ठीक है, घाना करके एक देश है घाना। घाना के जो नेता थे वामे एन क्रूमा, ठीक है, वामे एन क्रूमा, ठीक है, वामे एन क्रूमा करके जो नेता थे वो यहाँ पे संस्थापक देशों में से एक थे। तो टोटल जो ये पूरा संस्थापना की गई इसकी, ठीक है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन की स्थापना की गई। तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन की स्थापना करने के लिए टोटल पांच देश थे। पांच देश कौन कौन से थे? तो भारत, भारत के पंडित जवाहरलाल नेहरू, मिस्र, मिस्र के आपके हो जाते हैं गमाल अब्दुल नासिर, यूक्रेन के जोसेफ ब्राज टीटो, ठीक है, इनका नाम है टोटल पूरा नाम है जोसेफ ब्राज टीटो, ठीक है। इंडोनेशिया के आ जाते हैं सुकर्णो, डॉक्टर सुकर्णो, ठीक है, घाना के जाते हैं वामे एन क्रूमा। तो ये टोटल पांच देश थे जिन्होंने इसकी स्थापना करी, ठीक है। इसकी प्रासंगिकता क्या थी, इसकी मेन स्थापना करने का मेन मोटिव क्या रहा गुटनिरपेक्ष आंदोलन का? तो यहाँ पे देखोगे आप इसका कई सारे मोटिव मिलते हैं, जिसमें से पहला आ जाता है विश्व में शांति बनाए रखना, ठीक है, विश्व के अंदर में क्या होना चाहिए, शांति बनाए रखना, ठीक है। क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता की बात करते हैं कि भाई हमारा जो क्षेत्रीय अखंडता है और संप्रभुता है उसको बनाए रखने के लिए उन्होंने स्थापना करी, ठीक है। न्याय संगत विश्व व्यवस्था, किसी एक की तरफ ना बोलकर वो पूरी तरह से न्याय संगत विश्व व्यवस्था बने उसके लिए उन्होंने वर्क करे, उसके ऊपर उन्होंने जोर दिया, ठीक है। यहाँ पे अगला देश आ जाता है विकासशील देशों के लिए एक मंच बने, जो नए नए देश जन्मे ना, नए नए देश जो स्वतंत्र हुए उनके लिए एक मंच बनकर आए, उसके लिए उन्होंने गुटनिरपेक्ष आंदोलन की शुरुआत करी। अब ये नए नए देश, नए नए देश, बार बार कह रहा हूँ नए नए देश, आज़ाद देश, ये हैं क्या? तो देखो दोस्तों, हम ब्रिटेन के ऑलमोस्ट 200 सालों तक गुलाम रहे, तो जब हमें गुलामी से आज़ादी मिली तो उसी समय पे कई सारे देशों को आज़ादी मिली, ठीक है। तो जो आज़ादी मिली ना, तो सबने क्या बोला, है नव स्वतंत्र देश के तौर पे सबको जाना गया कि नए नए आज़ाद हुए, ठीक है। तो उन सभी देश अपनी आज़ादी बनाए रखे, ठीक है।
ए की तरफ ना जाए, ना यू की तरफ जाए, ना ये हारे ना वो हारे, उसकी चिंता ना रहे, उसके कारण से इन्होंने गुट निरपेक्ष आंदोलन की शुरुआत करी और ये पूरा रहता है, ठीक है। इस क्वेश्चन को आपने ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा, बहुत अच्छे से पढ़ा होगा, बीए में भी आप अगर बीए का कोई भी सब्जेक्ट लेकर बैठे होगे उसमें भी पढ़ा होगा आपने, तो ये बहुत बार रिपीट हुआ है, ठीक है। और अक्सर आप न्यूज़ अगर देखते होगे तो गुट निरपेक्ष जो आंदोलन का फॉरेन पॉलिसी है भारत का, वो आप अक्सर पढ़ते होगे, तो वहाँ पे भी आपको अच्छा क्वेश्चन आपको यहाँ पे बन जाता है, ठीक है, समझ में आता है। अब इसको रफ करते हैं फटाफट दोस्तों, जिससे हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ सके। अगला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है आपका, ठीक है। अभी है देखो, अभी हम पहला ही क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर रहे हैं, अभी हमें ऑलमोस्ट मान लो चालीस मिनट से ज़्यादा हो चुका है, मतलब एक घंटा होने वाला है और अभी एक ही क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व नहीं हुआ है। तो दोस्तों जो ये क्वेश्चन पेपर है ना बहुत टफ है, ठीक है, बहुत टफ है। अगर मैं बताऊं तो मुझे टोटल पाँच से छः दिन लगा करने में, और जिस हिसाब से मैंने लिख कर अपना पूरा तैयारी किया कि हाँ ये आपको मुझे समझाना है, ऐसे समझाना है, ठीक है, तो वो हालत ख़राब हो जाती है जब आप कर रहे होते हो ना, तो हालत ख़राब हो जाती है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आया आपका आ जाता है यहाँ पर, आठवां क्वेश्चन हम करेंगे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन, ज्ञान के क्षेत्र में क्रांतियां आधुनिक विश्व में किस प्रकार से प्रभावित किया। ज्ञान के क्षेत्र में जो क्रांति हुई वो आधुनिक विश्व के अंदर में किस तरह से इंपैक्ट डाली, इसके बारे में अगला क्वेश्चन हमारा बनता है। देखो यहाँ पे जब हम इस क्वेश्चन की बात करते हैं तो ज्ञान के क्षेत्र में जो चीजें हुई, ठीक है, उसका प्रभाव कैसे पड़ता है आधुनिक विश्व के अंदर में। प्रतिस्पर्धा की शुरुआत हो जाती है, कंपटीशन की शुरुआत हो जाती है, प्रतिस्पर्धा की शुरुआत हो जाती है। दूसरा यहाँ पे पॉइंट आ जाता है कि ज्ञान का विकास होता है, ठीक है, जो ज्ञान है उसका विकास हो जाता है। तीसरा पॉइंट यहाँ पे बनता है तकनीक का विस्तार होता है, तकनीक में मतलब तकनीक का यूज होने लग जाता है, तकनीकी विस्तार हो जाता है। चौथा पॉइंट यहाँ पे बनता है कुशल शिक्षक और मानव शक्ति की जरूरत पड़ती है। कुशल शिक्षक और मानव शक्ति मतलब यहाँ पे क्या कि एक अगर आप तकनीक का यूज कर रहे हो, ठीक है, ज्ञान के क्षेत्र में क्रांति आई, ठीक है, मतलब मान लो मेरे पास नॉलेज बहुत है, ठीक है, तो आ नॉलेज बहुत है तो उसके कारण से क्या है, आज हम लैपटॉप पे पढ़ रहे हैं, ठीक है, हम YouTube के थ्रू पढ़ रहे हैं। नहीं तो पहले आज से अगर आप दस साल पढ़ने पढ़, पढ़ने जाते ना तो आपको क्या होता है, MA History की क्लास लेनी पड़ती जाकर किसी इंस्टीट्यूट के अंदर में, किसी प्रोफेसर से आपको जाकर बात करनी पड़ती। पर आज के समय में हम सोचते हैं यार पैसा क्या खर्च करना, नेट तो चला ही रहे ना, नेट तो चला ही रहे, मुकेश अंबानी जी की दया है, जियो हमें नेट उतना सस्ते में दे देता है या बाकी कंपनियां हमें सस्ते में दे देती है, वाईफाई लगा हुआ है घर में, तो भैया हम क्या करेंगे, YouTube से हम वीडियो देख लेंगे। YouTube पे हम कहाँ देखेंगे, तो The E nub वाले सर हैं, ठीक है, वो हमें करवाते हैं, तो उनके चैनल पे हम देख लेंगे और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके दोस्तों तक फैला देंगे, ठीक है। तो ये हम क्या कर लेंगे, यहाँ पे हम देख सकते हैं वीडियो।
तो ये क्या हुआ, ज्ञान के कारण से हमें नॉलेज है ना उसके बारे में, तब हम कर सकते हैं। अगर हमें नॉलेज ही नहीं होगा तो हम करेंगे कैसे। तो नॉलेज के कारण से क्या होता है, प्रतिस्पर्धा बढ़ती है। अगर मान लो मुझे चीज़ें आती हैं, आपको भी चीज़ें आती हैं, तो हम दोनों के बीच में क्या होगा, कॉम्पिटिशन बनेगा, ठीक है। कॉम्पिटिशन बनेगा तो यहाँ पे क्या होगा, प्रतिस्पर्धा का विकास होगा। प्रतिस्पर्धा अगर बढ़ेगा तो जितना ज़्यादा कॉम्पिटिशन होगा हम उतना ज़्यादा एक तैयारी करेंगे, तो हमारी क्या होगा, ज्ञान की वृद्धि होगी। तीसरा क्या होगा कि अगर हमारे पास ज्ञान होगा तो हम क्या करेंगे, तकनीक की तरफ भागेंगे, अलग अलग टेक्नोलॉजी को अपनाएंगे, ठीक है। पहले अगर हमारी वीडियो देखोगे, जो मैं वीडियो बनाता था पहले, तो वीडियो पहले मैं बोर्ड पे बनाता था, बोर्ड से फिर मैंने फ़ोन के थ्रू पढ़ाने लगा, फ़ोन से अभी मेरी जो दूसरी वीडियो है, सेकंड वीडियो जहाँ पे मैं राइटिंग पैड प्लस लैपटॉप का यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, फर्स्ट टाइम। तो ये चीज़ें हैं। तो इस तरह से तकनीक के वृद्धि होती है। यहाँ पे फिर अगला आ जाता है, अगर तकनीक में वृद्धि हुई, सब कुछ हुआ, तो यहाँ पे आ जाता है कुशल शिक्षक। कुशल शिक्षक मतलब क्या हो जाता है कि जो पढ़ाने वाला है वो भी धीरे धीरे इंप्रूव करता है, चीज़ें अलग अलग तरह से चीज़ें बढ़ती हैं। अब लॉकडाउन के अंदर में बहुत सारे टीचर जो थे वो कभी लैपटॉप यूज़ नहीं किए थे या जो भी थे वो ऑनलाइन क्लासेस लेने लगे, जूम पर पढ़ाने लगे, ठीक है। अलग अलग तरीका उन्होंने यूज़ टू हुआ उनके तरह, वो उन्होंने यूज़ किया उसको, तो उन्होंने उस चीज़ों को सीखा। तो वहाँ पे कुशल शिक्षक मिलते हैं तकनीक के सहारे, ठीक है। जैसे आज के समय में YouTube पर कई सारे बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं, ठीक है, जो अपने तकनीक का यूज़ कर रहे हैं। YouTube पर आपको बहुत सारे टीचर्स मिलेंगे जो अपनी बातें वहाँ तक लेकर आते हैं। आपने खान सर देखा होगा, लॉकडाउन से पहले उनको कोई जानता भी नहीं था, ठीक है, पटना वाले खान सर, तो उनको कोई जानता भी नहीं था, पर लॉकडाउन के बाद जो उनका पढ़ाने का तरीका था, चीज़ें थी, वो इतनी ज़्यादा वायरल हुई कि लोगों ऑलमोस्ट हर एक बच्चा जानता है खान सर के बारे में, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें हो जाती हैं। उसी तरह से दोस्तों मैं चाहता हूँ कि जिस तरह से अगर मेरी पढ़ाई में आपको अच्छा लग रहा है ना, तो आप भी अपने दोस्तों तक पहुँचाएं जिससे उनको भी यूज़ हो। और हमारे जो The E Nub channel है उसके अंदर में बीए का, एमए का बहुत सारे सब्जेक्ट्स के वीडियोस डली हुई हैं, तो आपके पास कोई भी डाउट हो, किसी भी तरह का क्वेश्चन हो, तो वो वहाँ पे आपको ऑलमोस्ट सोल्व की जाती है, ठीक है। तो आप वो अपनी वीडियो का लिंक ज़रूर शेयर करें, ठीक है, सभी दोस्तों के साथ में, और अच्छा रिस्पॉन्स रहेगा इस वीडियो का भी, तभी मैं अगला वीडियो की तैयारी करूँगा और अगली वीडियो बनाऊँगा, ठीक है। अदरवाइज़ मैं वीडियो नहीं बनाने वाला हूँ, क्योंकि हम एक तरह से टाइम वेस्ट करने जैसा ही होता है, क्योंकि रिस्पॉन्स ना मिले फिर आप वीडियो बनाओ और बेकार एक तरह का, ठीक है, क्योंकि हमें अपनी नींद खराब करके डेढ़ दो बजने वाले हैं, ठीक है, और यहाँ पे मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ और रिस्पॉन्स ना मिले तो फिर मज़ा नहीं आता। यहाँ पे अगला पॉइंट आता है मानव शक्ति का विकास, ठीक है। मानव शक्ति मतलब मान लो अब ये सारी चीज़ें हो रही हैं, मैंने कंपटीशन की तैयारी करी, पढ़ाई करी, तकनीक का यूज़ किया, कुशल शिक्षक भी मिला, तो उससे क्या होता है भाई, मानव जो इंसान है उसकी क्या होगा, मानव शक्ति का विकास होगा, ठीक है। यहाँ पे अन्य में भी मान लेते हैं कि यहाँ पे तक टेक्नोलॉजी का यूज़ होता है, देश की तरक्की होती है, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। आप अगर इनको साथ ही पॉइंट को अगर एक्सप्लेन करोगे अच्छे से तो अच्छा खासा नंबर मिल जाता है, ठीक है। ये इन इस क्वेश्चन को आप अपने तरीके से बनाकर भी लिख सकते हो, कोई बुक का लैंग्वेज यूज़ नहीं करना है, नॉर्मल तरीके से इस पॉइंट को बस अपने तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हो और आपको अच्छा नंबर मिल जाएगा, ठीक है। समझ में आता है। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है और नोवा क्वेश्चन हम ले लेते हैं, ठीक है। नोवा क्वेश्चन की अगर हम बात करें नौवां क्वेश्चन, बीसवीं सदी में राजनीतिक पर रूसी क्रांति का प्रभाव। बीसवीं सदी के राजनीतिक पर रूसी क्रांति का प्रभाव क्या पड़ा, इसके बारे में हम बात करते हैं। दोस्तों अगर कभी भी आप रूसी क्रांति के बारे में, अगर आप रूसी क्रांति पढ़े हो, ठीक है, रूसी क्रांति को कई सारे नामों से जाना जाता है। रूसी क्रांति को मार्च की क्रांति भी कहते हैं, ठीक है, मैं नाम बता देता हूँ आपको, मार्च की क्रांति कहते हैं। मार्च की क्रांति कहने का कारण क्या था कि सात मार्च 1917, ठीक है, सात मार्च 1917 में इसकी शुरुआत होती है, जिसके कारण से इसको आ, मार्च की क्रांति कहा जाता है। रूसी क्रांति को हम अक्टूबर की क्रांति भी कहते हैं, ठीक है, अक्टूबर की क्रांति। अक्टूबर की क्रांति कहने का रीजन क्या होता है? अक्टूबर की क्रांति कहने का रीजन होता है कि 25 अक्टूबर, ठीक है, 25 अक्टूबर 1917 को इस क्रांति का समाप्ति हो जाता है, ऑलमोस्ट एकदम चरण पे पहुंच जाता है, जिसके कारण से इसको अक्टूबर की क्रांति भी कहते हैं। रूसी क्रांति को हम बोल्शेविक क्रांति भी कहते हैं, ठीक है। अगर आपका क्वेश्चन यहाँ पे ना रूसी क्रांति के बजाय अक्टूबर की क्रांति का विश्लेषण कीजिए, मार्च की क्रांति का विश्लेषण कीजिए, बोल्शेविक क्रांति का विश्लेषण कीजिए, ठीक है, समाजवादी क्रांति का विश्लेषण कीजिए, रसिया की क्रांति का विश्लेषण कीजिए, ठीक है, सोवियत संघ की क्रांति का विश्लेषण कीजिए, कुछ भी आ जाता है ना तो आपको आंसर सेम ही लिखना है, ठीक है। कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर आपने तो मुझे ना रूसी क्रांति पढ़ाया था, वहाँ पे मार्च पर वो आ गया, सर आपने तो मुझे अक्टूबर की क्रांति पढ़ाया और वहाँ पे आ गया मार्च की क्रांति, ठीक है। तो आपको वो नाम याद रखने हैं, ठीक है, डेट आपको हल्का से याद रखना है जिससे आपको चीज़ें क्लियर हो, समझ में आता है। पहले हम रफ करता हूँ इसको, फिर इसके बाद में हम आगे ये रूस की क्रांति वाला पढ़ते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट है ये वाला क्वेश्चन और अक्सर एग्जाम में पूछ भी लिया जाता है, ये वाला क्वेश्चन आता है, और आगे जितने भी क्वेश्चन पेपर हम सॉल्व करेंगे ना तो कई जगह पे आपको ये रिपीट होते हुए दिख जाएगा, ठीक है। यहाँ पे अब हम रूसी क्रांति की हम बात करते हैं, ठीक है। रूसी क्रांति के अंदर में हम बात करें तो प्रथम विश्व युद्ध जो इसका कारण रहता है रूसी क्रांति का, प्रथम विश्व युद्ध का जो टाइम पीरियड रहता है 1914 से लेकर 14 से लेकर 18 तक चलता है टोटल प्रथम विश्व युद्ध, ठीक है। 1917 के अंदर में गृह युद्ध शुरू हो जाता है, कहाँ पर? यूएसएसआर में, ठीक है, यूएसएसआर में गृह युद्ध हो जा शुरू हो जाता है सोवियत संघ के अंदर में। कारण क्या होता है तो अपनी विचारधारा को लेकर गृह युद्ध शुरू होता है, तो रूस के अंदर में अकाल स्थिति बन जाती है, ठीक है। युद्ध के कारण से रूस युद्ध के मतलब जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर होता है तो रूस भी उस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट करता है। रूस को बहुत ज़्यादा हानि होती है, जिसके कारण से रूस के अंदर में क्या होता है, अकाल स्थिति बन जाती है, और उस अकाल स्थिति को देखते हुए यहाँ पे रूस की क्रांति शुरुआत हो जाती है। जार का जो इस रूस के अंदर में जो शासक था, शासक का नाम था जार, जार निकोलस, ठीक है। जार का जो शाही पतन होना, ठीक है, रूस की क्रांति का होने का कारण क्या बनता है, ठीक है, वो एक जार शासन का पतन हो जाता है। और जो जार था एक बहुत ज़्यादा निरंकुश राजा था, उस निरंकुश राजा के कारण से रूस की क्रांति आरंभ होती है, ठीक है। और रूस की क्रांति आरंभ उसके कारण से होती है और रूस का पतन जार की पतन के साथ में हो जाता है। क्रांति का पतन रूस जार के क्रांति <laughs> कई बार क्या होता है दोस्तों, आप एक ही वर्ड को बोलते हो तो कंफ्यूज हो जाते हैं। दोबारा से एक बार मैं आपको समझाता हूँ जिससे आपको चीज़ें समझ में आए। रूस की क्रांति, रूस की क्रांति को हम कई नामों से जानते हैं। मार्च की क्रांति, अक्टूबर की क्रांति, बोल्शेविक क्रांति, ठीक है, रसिया की क्रांति, रूस की क्रांति, वॉल सोवियत संघ की क्रांति, कई सारे नाम से जानते हैं। तो अगर कुछ भी आता है तो आपको वो हल्का से याद रखना है। यहाँ पे क्वेश्चन आपका बन रहा है कि रूस की क्रांति के प्रभाव का विश्लेषण, क्या प्रभाव पड़ा, ठीक है। तो सबसे पहला क्या आता है कि प्रथम विश्व युद्ध के जैसे ही समाप्त होता है तो एक नई विचारधारा का उदय होता है। प्रभाव के अंदर में हम देखें तो उदय होता है। तो पर उसकी शुरुआत हम करें तो रूसी क्रांति की शुरुआत कैसे होती है, तो प्रथम विश्व युद्ध, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चला, ठीक है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से रूसी क्रांति का स्टार्ट होता है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के अंदर में रूस पार्टिसिपेट करता है, जिसके कारण से क्या होता है कि रूस के अंदर में अकाल स्थिति आ जाती है, स्थिति उनकी खराब हो जाती है, जिसके कारण से बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर में भड़ास होती है और वो आ, हिंसा में बदल जाती है, क्रांति में बदल जाती है, तो वो आगे चल के रूसी क्रांति कहलाती है। इस सब चीज़ों का कारण क्या था, तो जार निकोलस, जार निकोलस की जो सत्ता थी, ठीक है, वो इसका सबसे बड़ा कारण रहता है, ठीक है। ये तो आप समझे कारण कि रूसी क्रांति शुरुआत क्यों हुआ। अब इसके प्रभाव की अगर हम बात करें, प्रभाव क्या पड़ा, ठीक है, तो प्रभाव पड़ता है क्या है कि रूस के अंदर में इसका प्रभाव की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, प्रभाव की अगर हम बात करें तो प्रभाव में आ जाता है कि रूस के अंदर में अकाल स्थिति बन जाना, ठीक है, अकाल स्थिति बनना, क्योंकि अगर कोई देश युद्ध से तुरंत, अभी यूक्रेन जैसे युद्ध में है, ठीक है, रसिया युद्ध में है, तो रसिया पे कई सारे सैंक्शन लगे हुए हैं, यू यूक्रेन को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, अचानक से अगर रसिया वापस भी आ जाता है ना, तो रसिया के तो ऊपर में जो सेक्शन लगे हुए हैं उसके कारण से उनका शेयर मार्केट गिर चुका है, उनका जो प्राइस रूबल है वो गिर चुका है पैसा, तो उतना वापस उठने में उनको ज़िंदगी बीत जानी है अभी, ठीक है, बहुत टाइम लगना है। सेम उसी तरह यूक्रेन का जितना नुकसान हुआ, क्षति पहुंची है, उसको वापस से सही होने में, सब कुछ सही करने में उनका बहुत टाइम वेस्ट होना है, ठीक है। तो इस तरीके से ये चीज़ें रहती हैं, ठीक है, समझ में आता है। आगे हम बात करते हैं, जैसे रसिया के अंदर में अकाल स्थिति आ जाती है। दूसरा यहाँ पर आ जाता है जारशाही का पतन, जो जार था, जार, उसके सत्ता का क्या होता है, पतन हो जाता है यहाँ पर, ठीक है। अगला पॉइंट हम देखते हैं, साम्यवादी विचारधारा का उदय हो जाता है। जो नई विचारधारा थे ना, साम्यवादी, ठीक है, साम्यवादी विचारधारा का उदय हो जाता है या समाजवादी विचारधारा का उदय हो जाता है यहाँ पर। अगला पॉइंट हम देखें तो विश्व में, विश्व के समक्ष में दो विचारधारा, विश्व के समक्ष में दो विचारधारा आ जाती है, ठीक है। यहाँ पे विचारधारा, दो विचारधारा कौन कौन सी हो जाती है, तो पूंजीवादी और समाजवादी विचारधारा यहाँ पर आ जाती है, दो विचारधारा आ जाती है, ठीक है। पूंजीवादी विचारधारा उससे पहले तक, जब तक 1917 से पहले तक, 1917 से पहले तक पूंजीवादी विचारधारा के लिए कोई चुनौती नहीं थी, पर 1917 के बाद साम्यवादी विचारधारा आने के बाद पूंजीवादी के सामने क्या हो जाता है, चुनौती की चुनौती आ जाती है, ठीक है। साम्यवादी विचारधारा क्या था, उस साम्यवादी विचारधारा ने अब क्या करना शुरू किया, उन्नीस सौ चौदह, उन्नीस सौ सत्रह के बाद से अपना प्रचार, प्रचार प्रसार करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है, जिससे उसका विकास हो गया। साम्यवादी एक जो विचारधारा था उसका मतलब उसने क्या किया, पूरी तरह से पूंजीवादी विचारधारा का विरोध शुरू किया, ठीक है। साम्यवादी विचारधारा ने पूरी तरह से पूंजीवादी धारा का विरोध करना शुरू किया। इसके अंदर में चेंजेस क्या आती है, रूसी क्रांति की अगर हम बात करते हैं तो चेंजेस क्या आता है, तो यहाँ पे चेंजेस आता है कि सरकार ने निजी संपत्ति के ऊपर में जोर नहीं दिया, ठीक है, सभी का समान अधिकार हो उसके ऊपर में जोर दिया, ठीक है, किसानों का विस्तार हो, किसानों की बढ़ोतरी हो उसके ऊपर में बात किया गया, ठीक है। एक तरह से रूसी जो क्रांति थी वो किसानों का क्रांति के तौर पे देखा गया, ठीक है, जहाँ पे किसानों की बात कही गई। और इस क्रांति के बाद में सरकार बहुत ज़्यादा तरक्की करती है, सरकार सत्ता में परिवर्तन आता है, लोकतांत्रिक व्यवस्था स्थापना होती है, ठीक है, लेनिन की सरकार बनती है, ठीक है, और वहीं से बहुत सारी चीज़ें रूस के अंदर में बदल जाती है, ठीक है, समझ में आता है। तो ये वाला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे खत्म हो जाता है और अगला क्वेश्चन पेपर जो हमारा बनता है वो दिसंबर 2016 से हम करते हैं, ठीक है। हमने ये वाला क्वेश्चन कर लिया, जून वाला हमने कर लिया, यहाँ पे जून 2016 का किया। अब हम दिसंबर अगला क्वेश्चन पेपर की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन पेपर आ जाता है आपका दोस्तों दिसंबर 2016 का, ठीक है। जैसे कि आपको पता होगा कि हर ईयर के अंदर में IGNOU के अंदर में क्या होता है कि एक साल के अंदर में दो सेशन होते हैं। कौन कौन से सेशन? जून सेशन और दिसंबर सेशन। तो अभी हमने दिसंबर जून सेशन का 2016 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया, अब हम दिसंबर सेशन का 2016 का क्वेश्चन पेपर देखने वाले हैं। दोस्तों जो भी ये टाइम लग रहा है, जितना भी आपको समझना है, जो भी क्वेश्चन समझाने में टाइम लग रहा है, ये सिर्फ आपको चार क्वेश्चन पेपर तक ही लगना है। चार क्वेश्चन के पेपर के बाद ना ज़्यादातर क्वेश्चन आपको 90% क्वेश्चन क्या दिखेंगे, रिपीट होते हुए क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। तो जो टाइम लगना है, जो भी समझना है, आपको सिर्फ यहाँ तक ही समझना है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो ये कोई भी अगर कोई भी डाउट है, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो आप कमेंट कीजिए, ठीक है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, अगर आपको व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ना है तो व्हाट्सअप ग्रुप के लिए क्या कर सकते हो आप, कमेंट कीजिएगा कि व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक दे दें, ठीक है। फिर मैं लिंक आपको डिस्क्रिप कमेंट में दे दूंगा, आप वहाँ से लिंक के थ्रू आप व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो और वहाँ पे किसी भी तरह का कोई भी क्वेश्चन हो वो आप पुटअप कर सकते हो, पूछ सकते हो मुझसे डायरेक्टली, ठीक है। साथ साथ में दोस्तों आप अगर वीडियो को देख रहे हो, आपको वीडियो वैल्यूबल है आपके लिए, कहीं भी आपके लिए यूजफुल है, तो वीडियो को शेयर जरूर कर ले अपने दोस्तों के साथ में, ठीक है। आपको सब्सक्राइब भी करना है, सब्सक्राइब के बगल में एक ज्वाइन का बटन होगा, तो अगर आप ज्वाइन करना चाहो तो ज्वाइन भी कर सकते हो, जिससे हमारे चैनल को हेल्प मिले, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें कर सकते हो। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। अगला हमारा जो दिसंबर 2016 का क्वेश्चन पेपर है उसको हम करते हैं सॉल्व, ठीक है। यहाँ पे पहला क्वेश्चन आ जाता है, प्रबोधन के विचारधारा की प्रमुख आलोचना आलोचनाओं की एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ठीक है, मतलब क्या, प्रबोधन का जो विचारधारा है उसको आलोचना करते हुए एक टिप्पणी हमें लिखनी है। अब प्रबोधन होता क्या है, ठीक है, अभी मैंने बताया था पिछले वाले में। ठीक है, प्रबोधन को ही हम ज्ञानोदय कहते हैं, प्रबोधन को ही हम क्या कहते हैं, विवेक का युग के तौर पे हम जानते हैं प्रबोधन को ही। ठीक है, तो आपको ये तो समझ में आ गया प्रबोधन है क्या। अब इसकी विचारधारा की विवेच आलोचना करनी है। आलोचना कैसे होगा अब मैं बताता हूँ आपको। ठीक है, प्रबोधन की विचारधारा का जो आलोचक, सबसे बड़े आलोचक के तौर पे देखा जाता है रोमांटिक दार्शनिक। ठीक है, रो जो रोमांटिक दार्शनिक थे, रोमांटिक दार्शनिक थे उन्होंने इसकी सबसे ज़्यादा आलोचना करी। ठीक है, आलोचना अब किस तरह से होती है यहाँ पे हम देख लेते हैं। प्राचीन नैतिकता पर बल दिया। रोमांटिक ने क्या माना कि भाई इनको जो प्रबोधन है इनको क्या करना चाहिए, तो प्राचीन नैतिकता पर इन्होंने बोला कि प्राचीन नैतिकता की बात करी। ठीक है, यहाँ पे प्राचीन प्राचीन नैतिकता, यहाँ पे प्राचीन नैतिकता पर इन्होंने जोर दिया। ठीक है, निश्चित नैतिकता निश्चित नैतिकता स्थापित नहीं की। इन्होंने ये बोला कि एक ना फिक्स नैतिकता उन्होंने नहीं लिया, बस चीज़ें चेंज कर दी। ठीक है, चीज़ों के अंदर में बदलाव किया पर उसको सही तरह से सुचारू रूप से चल रही है इसके ऊपर उन्होंने जोर नहीं दिया। ठीक है, तो निश्चित नैतिकता के ऊपर में इन्होंने ध्यान नहीं दिया। औद्योगिक प्रगति, यहाँ पे अगला पॉइंट जाता है, औद्योगिक प्रगति तो किया पर उन उसका विस्तार सही तरह से एक स्थिर फिक्स फिक्स विस्तार नहीं किया। अगर मान लो आप पढ़ रहे हो, ठीक है, आपने वीडियो पढ़ा, वीडियो देखा, पर सिर्फ आप एग्जाम के प्रिपरेशन के पर्पज से ही देखा और आप भूल गए बाद में, तो आपको MA History पढ़ने का कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ। ठीक है, जब तक आप उसको याद नहीं रखते, आगे यूज़ में नहीं लाओगे, ठीक है, आपको माइंड में अगर पढ़ने के बाद तीन घंटा आपने वेस्ट किया, तीन घंटा पढ़ने के बाद आपको याद ही नहीं है, तो क्या हुआ, एक फिक्स आपने स्टडी नहीं करी। ठीक है, तो यहाँ पे सेम ये कहते हैं रोमांटिक जो दार्शनिक थे उन्होंने ये बोला कि ब्लेम किया एक तरह से चीज़ें कि आपने कहाँ पे गलती करी है। तो यहाँ पे सबसे पहले कहते हैं कि प्राचीन नैतिकता को आपने बल दिया, उसने कहा कि आपको क्या करना चाहिए था, प्राचीन जो चीज़ें थी, हमारी जो पुरानी चीज़ें थी, थी उसके ऊपर में जोर देना चाहिए था। ठीक है, निश्चित नैतिकता को स्थापित करना चाहिए था। औद्योगिक प्रगति को तो आप कर रहे हो पर वो फिक्स प्रगति रहे उसके ऊपर में जोर देना चाहिए था। ठीक है, साथ साथ में वैज्ञानिक आविष्कार ने समाज का परिवेश में बदल दिया। जो वैज्ञानिक आविष्कार था उसने क्या किया, समाज के परिवेश को बदल दिया, इसके लिए उन्होंने ब्लेम किया। स्थायी और लाभकारी परिवेश की स्थापना नहीं हुई। ठीक है, जो भी परिवेश बना वो लाभकारी तो कुछ समय के लिए था, ठीक है, पर स्थायी लाभकारी नहीं रहा। स्थायी मतलब क्या कि लाभ तो हुआ पर कुछ समय बाद आपको लाभ नहीं होना बंद हो गया, तो वो चीज़ें यहाँ पे देखी जाती है। ज्ञानोदय का उचित लाभ मानव जाति को नहीं मिला, ये भी रोमांटिक दार्शनिक ने बोला। ठीक है, तो इस तरह से ये सारे पॉइंट यहाँ पे आ जाते हैं आपके। इधर रूसो ने भी इसके ऊपर में कुछ बोला। रूसो ने क्या बोलते हैं, रूसो यहाँ पे रूसो जो विचारक है, ठीक है, रूसो ने यहाँ पे बोला कि प्रा-, प्राकृतिक अवस्था में मनुष्य जीवन दया और प्रेम से संचालित होता है। जो प्राकृतिक अवस्था में, ठीक है, जैसे यहाँ पे अपने प्राकृतिक प्राचीन नैतिकता की बात करा ना मैंने, तो यहाँ पे रूसो कहते हैं कि जो प्राकृतिक अवस्था, ठीक है, प्राकृतिक अवस्था के अंदर में क्या होता है, जो मनुष्य होता है दया प्रेम से संचालित होता है मनुष्य का जीवन, जबकि मनुष्य एक दूसरे का दुख और सुख को महसूस कर सकता है। पर जब प्रबोधन का युग स्टार्ट हुआ तो वहाँ पे विकास के होड़ में क्या हुआ, मनुष्य एक दूसरे का दुख और सुख को भूल गया। आज के समय में रोड पर अगर कोई व्यक्ति दुखी रो रहा है या दुखी बैठा हुआ है तो या फिर किसी को कोई परेशानी है तो हम उसकी मदद करने नहीं जाते, हम सोचते हैं यार पता नहीं क्या पता बंदा खराब हो, ठीक है। तो ये टाइम है प्रबोधन का, इसके कारण से अगर हम प्राचीन युग में होते तो ऐसा नहीं होता, ये यहाँ पर रूसो का मानना था, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ें रहती हैं, समझ में आता है। तो ये क्वेश्चन का आंसर इस तरह से बनेगा, इसको आप इस तरह से सॉल्व कर सकते हो। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा सेकंड क्वेश्चन आ जाता है, राष्ट्रवाद की परिभाषा क्या है, ठीक है। राष्ट्रवाद की परिभाषा क्या है इसको दीजिए, और आधुनिक विश्व में राष्ट्रवाद का उदय कैसे हुआ, आज के समय में राष्ट्रवाद आया कैसे, इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। रफ करता हूं मैं फटाफट। देखो दोस्तों, यहाँ पे राष्ट्रवाद की हम बात करें तो राष्ट्रवाद की भावना क्या होता है कि किसी भी देश के लिए, जैसे मान लो हम भारत में रहते हैं, ठीक है, मान लो कि हम भारत में ही रहते हैं, ठीक है, भारत के में रहते हैं, अगर भारत से रिलेटेड, ठीक है, हमारी कंट्री से रिलेटेड अगर कोई भी चीज़ होता है, आप सोशल मीडिया पे चलाते हो, अगर मान लो कोई हमारा बंद, कोई कोई दूसरे देश का बंदा हमारे भारत का अपमान कर रहा है तो हमारे क्या होता है, गुस्सा आता है, खून खोलता है, दिल करता है दो चार चपेट लगा दे, ठीक है। किसी ने राष्ट्रीय गान का अपमान किया, किसी ने कुछ चीज़ किया भारत के खिलाफ, अगर कोई भी चीज़ भारत के खिलाफ होती है, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, हमें मन में भड़ास आती है, गुस्सा आता है कि यार हमारे कंट्री के खिलाफ क्यों कर रहा है। सेम इसी तरह से क्या होता है कि अगर आप किसी और कंट्री के खिलाफ करते हो, बोलते हो, तो उनको भी आता है, ठीक है। तो वही जो भावना है जो हमने फील किया, उसी भावना को हम राष्ट्रवाद की भावना कहते हैं। सिंपल सा समझने का मतलब यही है, जहाँ पे आपको राष्ट्र के प्रति भावना जागृत हो उसको हम राष्ट्र की भावना कहते हैं, ठीक है। इसकी परिभाषा आपको समझ में आता है। तो आधुनिक राष्ट्रवाद का उदय जो यहाँ पे इसके अंदर में हमारा जो दूसरा वाला सेगमेंट है, किस तरह से उदय हुआ इसके बारे में हम बात करें तो सोलहवीं से सोलहवीं से सत्रहवीं शताब्दी इसका टाइम पीरियड माना जाता है, राष्ट्रवाद की भावना का उदय होने का सोलहवीं से सत्रहवीं शताब्दी का टाइम पीरियड देखा जाता है। अगला पॉइंट यहाँ पे आता है कि व्यक्ति की भक्ति राष्ट्र के प्रति होती है। जो व्यक्ति होता है उसकी भक्ति क्या होती है, राष्ट्र के प्रति होती है, ठीक है, राष्ट्र के प्रति। आप भारत के अंदर में देखोगे बहुत सारे ऐसे व्यक्ति मिलेंगे जो राष्ट्र के लिए, देश के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है, ठीक है। हमारे सैनिक, किसी भी देश के जो सैनिक होते हैं ऑलमोस्ट, वो राष्ट्रभक्ति उसके अंदर में सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। और जिसके अंदर में राष्ट्रभक्ति सबसे ज़्यादा होता है वही सेना में जाता है, ठीक है, ये भी देखने के लिए मिलता है, ठीक है। यहाँ पे अगला पॉइंट आ जाता है कि अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम, फ्रांसीसी क्रांति, यूरोप में राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद और कतई कतई मतलब इन सभी जगहों पे हमें राष्ट्रवाद की सबसे ज़्यादा भावना देखने के लिए मिलती है, ठीक है। जहाँ पे राष्ट्रवाद की भावनाओं की शुरुआत देखोगे तो अमेरिकी क्रांति से मानी जाती है, अमेरिकी जो स्वतंत्रता क्रांति हुई थी वहाँ से मानी जाती है, फ्रांसीसी क्रांति से मानी जाती है। यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय का ये सारे चीज़ें मेन कारण के तौर पे देखी जाती हैं, ठीक है। व्यक्तिगत स्वतंत्रता, राष्ट्रवाद की भावना का उदय का एक कारण बनता है व्यक्तिगत स्वतंत्रता। अगर मान लो कोई व्यक्ति, ठीक है, जो गुलाम है, ठीक है, बंदी है, आज़ादी नहीं, उसके पास आज़ादी नहीं है, तो उसके अंदर में जो भावना जागृत होती है मन के अंदर में, ठीक है, वो व्यक्तिगत स्वतंत्रता की भावना जगती है। और किस कारण से जगती है? तो राष्ट्रवाद के कारण से जगती है। हम अंग्रेजों के 200 सालों तक गुलाम थे, हम क्या, हमें क्या आज़ाद होने का दिल नहीं कर रहा था? हमने आज़ाद होने के लिए कई बार कोशिश किया और अठारह सौ सत्तावन में हमने विद्रोह किया, ठीक है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहते हैं, ठीक है। कई बार हमने युद्ध लड़े, कई बार हमने अलग अलग तरह से हमने राजनीतिक, धार्मिक तरीके से अलग अलग तरीके से हमने उसका सामना किया, ठीक है। और वो सारा सामना करने की हिम्मत कहाँ से आ रही थी? तो हमारे कारण आने का रीज़न क्या था कि राष्ट्रवाद, ठीक है। हम क्या करते थे, राष्ट्रवाद की भावनाओं को फॉलो करते थे, जिसके कारण से ये सारी चीज़ें हो रही थी, ठीक है। राष्ट्रवाद की भावना का फैलाव, धीरे धीरे क्या हुआ, राष्ट्रवाद की भावना का फैलाव हुआ और पूरे विश्व में ये फैलता चला गया, ठीक है। राष्ट्रवाद क्या था, एक राजनीतिक सिद्धांत है, ये माना गया। राष्ट्रवाद क्या है, राष्ट्रवाद की भावना क्या है, एक राजनीतिक सिद्धांत है, ठीक है, ये यहाँ पे हम देखते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो ये वाला क्वेश्चन आपका यहाँ पे क्लियर होता है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन हमारा आता है, तीसरा क्वेश्चन आता है, अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी में विकसित आधुनिक समाज में कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं। जो अठारहवीं उन्नीसवीं सदी की जो आधुनिक समाज है, विकसित आधुनिक समाज के अंदर में क्या विशेषताएं उसके बारे में हम बात करेंगे, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, पहले साइड में रफ कर लेते हैं। यहाँ पे आ जाता है दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारा आधुनिक समाज का, विकसित आधुनिक समाज का, विकसित आधुनिक समाज, आधुनिक समाज, ठीक है। यहाँ पे अगर आप आधुनिक समाज की बात करते हो तो सबसे पहले आता है राष्ट्रीयता की भावना को छोड़ना, ठीक है। आधुनिक समाज के अंदर में सबसे मेन चीज़ क्या है कि राष्ट्रीयता की भावना को छोड़ना, ठीक है। अगर आप किसी कंट्री में जाते हो, वहाँ पे अगर आपको अपने राष्ट्र, अगर मान लो आपकी नौकरी पाकिस्तान में लगी और आप वहाँ पे इंडिया का नाम जपते रहोगे, राष्ट्रीयता की भावना को लेकर बैठे रहोगे, तो आप तरक्की नहीं कर पाओगे। तो आधुनिक समाज के अंदर में कहा जाता है कि राष्ट्रीयता की भावना को छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि आधुनिक समाज के अंदर में कई बार अलग अलग तरह की चीज़ें हमें फेस करनी होती हैं, ठीक है, अलग अलग तरह की चीज़ें हमें देखने के लिए मिलती है, जिसके जहाँ पर राष्ट्रवाद की भावना की कोई जगह नहीं बचती है, ठीक है। और हमें ये मानना चाहिए और हमें इसको फॉलो करना चाहिए, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन, यहाँ पे अगला जो पॉइंट बनता है आपका, यहाँ पे विश्व समाज की ओर बढ़ना। विश्व समाज की ओर बढ़ना मतलब क्या होता है, विश्व समाज की ओर बढ़ना मतलब क्या हो जाता है कि ऐसी एक सामाजिक व्यवस्था कायम करना जहां पर अमेरिका, भारत, जापान, पाकिस्तान सारे एक साथ रह सके, ठीक है, तो एक विश्व समाज बने, ठीक है, पूरा विश्व एक समाज के अंदर में समाहित हो, उसके ऊपर बढ़ना, तो उसके लिए इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। वैज्ञानिक प्रगति हो, ठीक है, लोगों के साथ में क्या हो, वैज्ञानिक प्रगति हो, ठीक है, वैज्ञानिक तौर पर प्रगति हो, तो वहाँ पे इस राष्ट्रवादी भावना की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। सभी देशों की समान भागीदारी हो, ठीक है, जितने भी देश हो समान भागीदारी हो सभी की। अगला पॉइंट आ जाता है आपका वाणिज्य व्यवसाय में प्रगति हो, ठीक है, यह आधुनिक विश्व समाज के विशेषता में बता रहा हूँ, आधुनिक विश्व समाज में क्या क्या विशेषता होती है उसकी, ठीक है। वाणिज्यिक वाणिज्यिक व्यवसाय क्षेत्र में प्रगति, व्यवसाय क्षेत्र में प्रगति हो, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय वाणिज्यिक व्यवसाय बाजार व्यवस्था स्थापित करना, अंतर्राष्ट्रीय बाजार व्यवस्था स्थापित करना, अंतर्राष्ट्रीय बाजार व्यवस्था स्थापित करना, ठीक है। पॉइंट जो मैं बोल रहा हूँ दोस्तों आप अपने आप लिखते जाइएगा जिससे आपको चीज़ें समझ में आए, ठीक है। अगर कहीं पे भी दिक्कत होगा तो प्रॉब्लम होगा, और ये बड़े बड़े पॉइंट्स हैं तो मैं लिखनी लिखने में ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा। दो बज चुके हैं, ठीक है, और दो बज चुके हैं ऑलमोस्ट, मान लो डेढ़ घंटे की वीडियो कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है, तो तीन घंटे डेढ़ दो घंटे की वीडियो और रहेंगी आपकी। तो पॉइंट्स आप खुद ही लिखते जाइएगा जिससे आपको चीज़ें समझ में आए, क्लियर होती जाए, ठीक है। अगला यहाँ पे पॉइंट आ जाता है आपका अंतर्राष्ट्रीय संगठन, अंतर्राष्ट्रीय संगठन का स्थापना करना। अंतर्राष्ट्रीय संगठन की जरूरत क्यों पड़ती है, जैसे यूएनओ है तो यूएनओ क्या करता है कि सभी पे नज़र रखने के लिए, डब्ल्यूटीओ है तो व्यापार का सही तरह से सुचारू रूप से चले उसके लिए, वर्ल्ड बैंक है तो सभी को अगर जो भी ज़रूरत है उसको पूरा किया जा सके, डब्ल्यू एच ओ है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है तो हेल्थ स्वास्थ्य को लेकर जो पूरे विश्व में जो भी चीज़ें होती हैं तो उसको सही तरह से रखा जाए, नज़र रखा जाए, तो उसके लिए इन सभी चीज़ों की स्थापना की गई। तो अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की स्थापना करना, उस पर निर्भरता बढ़ाना, ठीक है, ये एक आधुनिक विश्व समाज की नींव रखती है सारी चीज़ें, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पर ये वाला जो क्वेश्चन था ये भी कंप्लीट होता है हमारा, और हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या बनता है, आ, आपका अल्प विकास का चौथा क्वेश्चन नंबर चौथा, अल्प विकास क्या है, अल्प विकास को नियंत्रित करने के लिए क्या नीतियां हो सकती हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन दोस्तों आपको अगर ये वाला तो डेफिनेशन में दे रहा हूँ, ठीक है, उसके बाद में जो थोड़ा सा मैं बताऊंगा ना उसके बाद में आप खुद ही इसको बता सकते हो कि क्या चीज़ें हम करें जिससे हम अल्प विकास को दूर कर सके, ठीक है, किस तरह से हम निपट सकते हैं, ठीक है, नियंत्रित कैसे कर सकते हैं, ये आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। सबसे पहले हम रफ करते हैं, हमारे अपनी जगह खाली करते हैं, ठीक है।
आपको अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करना है दोस्तों, ठीक है, कि किस तरह का एक्सपीरियंस रहा है मेरे साथ में पढ़ने का, ठीक है, क्योंकि MA History का जो भी, मैं खुद भी MA History का स्टूडेंट हूँ, तो मुझे YouTube पर कोई उतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं मिला पढ़ने का। रीज़न क्या था कि YouTube पे मुझे जिस तरह की चीज़ों की तलाश थी कि कोई टीचर ऐसा मिले जो पूरी तरह से पढ़ाए, ठीक है, एक एक चैप्टर का क्लियर करवाए, तो YouTube पे आप अगर देखोगे तो आपको टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है, लास्ट ईयर के अच्छे क्वेश्चन मिल जाएंगे, पर चैप्टर बाय चैप्टर पढ़ाना, ठीक है, आपका चैप्टर और syllabus क्लियर करवाना, ठीक है, ऐसा कुछ बताना जो आपको हमेशा याद रहे, वो चीज़ें नहीं मिल रही थी मुझे। तो आपको मेरे साथ का एक्सपीरियंस शेयर करना है आपको कि किस तरह का एक्सपीरियंस रहा है आपका, ये बताइएगा ज़रूर, ठीक है, जिससे मुझे भी समझ में आए कि क्या रहती है बच्चों का, क्या चीज़ समझ में आया बच्चों को, जिससे हमें मुझे समझ में आए कि मुझे पता चले कि कितना मैं पानी में हूँ, ठीक है। ये भी एक ज़रूरी होता है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कई बार, ठीक है। चलिए अब आगे हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, अल्प विकास का। अल्प विकास की, अल्प विकास क्या है और अल्प विकास को नियंत्रित करने के उपाय। अल्प विकास होता क्या है, मतलब अधूरा विकास। अल्प विकास मतलब क्या, अधूरा विकास। किसी भी समाज का अगर अधूरा विकास होता है, अनडेवलपमेंट जिसे हम कहते हैं ना, अल्प विकास, अनडेवलपमेंट, ठीक है, अल्प विकास कहलाता है। विश्व बैंक द्वारा कुछ पैमाना तय किया गया, विश्व बैंक द्वारा, ठीक है, अलग अलग संस्थाएं द्वारा, ठीक है, वर्ल्ड बैंक द्वारा और अलग अलग संस्थाओं द्वारा कुछ पैमाना तय किया गया, जिसके थ्रू हम ये कहते हैं कि अगर इस पैमाने के नीचे कोई व्यक्ति है या कोई देश है तो वो क्या है, अल्प विकास है। व्यक्ति नहीं, देश की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, किसी पर्सनल व्यक्ति की बात नहीं कर रहे कि गरीबी रेखा से नीचे है तो गरीबी रेखा गरीब माना जाएगा, ऐसा नहीं, ठीक है। विश्व बैंक द्वारा कुछ मूलभूत घटनाओं घटक तय किए गए जिसके तहत अगर उसके नीचे आता है तो वो अल्प विकसित माना जाता है। जिसके अंदर में क्या होता है कि अगर निर्धनता दर से कम हो, अगर निर्धन गरीब है वो, एक रेट तय किया गया, एक लेवल तय तय किया गया, किसका, निर्धनता का, ठीक है, निर्धनता का एक लेवल तय किया गया, अगर उससे कोई व्यक्ति नीचे है तो वो क्या माना जाएगा, वो अल्प विकसित माना जाएगा, ठीक है। मृत्यु दर कम हो, अगर मान लो किसी देश की मृत्यु दर अधिक है, ठीक है, मृत्यु दर अत्यधिक है, ठीक है, तो वो क्या माना जाएगा, अल्प विकसित माना जाएगा, ठीक है। साक्षरता दर कम हो, अगर किसी देश का साक्षरता दर, शिक्षा जो है वो कम हो तो वो अल्प विकसित माना जाएगा, ठीक है। स्वास्थ्य सेवा और स्वास्थ्य सेवा अच्छी ना हो, वहाँ की जो स्वास्थ्य सेवाएं हैं, ठीक है, वो सही ना हो, ठीक है, अगर स्वास्थ्य सेवा अच्छी नहीं है तो मृत्यु दर बढ़ेगा, ठीक है।
जन्म दर बढ़े, ठीक है, जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ रहा हो तो वो अल्प विकसित माना जाएगा। ऐसे जनसंख्या को हम यहाँ पे एडिशनल मान के चलते हैं, ठीक है। स्त्री लिंग भेद हो, बहुत ज़्यादा लिंग भेद हो, असमानता हो, लिंग असमानता हो, ठीक है, जहाँ पे मान लो महिलाओं को समान अधिकार नहीं मिल रहे, ठीक है, तो इन इन सब चीज़ों के कारण से चीज़ें जो होती हैं अल्प विकसित माना जाता है। जो भी विकास की वो नियम बना रहे, योजना बना रहे हैं, ठीक है, योजना बना रहे हैं, वो सारी योजना सतत विकास की ना हो। सतत विकास मतलब क्या, ऐसा विकास जो कायम रहे, ठीक है, एकदम कायम, एक बार अगर हुआ तो वो कायम रहे, ठीक है। मैंने अभी प्रबोधन विचारधारा का बताया था ना कि उन्होंने प्रबोधन की विचारधारा के अंदर में ये तो बोला कि भाई ये तरक्की करेंगे, हमने औद्योगिकरण को अपनाया, औद्योगिकरण से लाभ होगा, पर औद्योगिकरण का लाभ क्या हमेशा के लिए रहेगा, कायम रहेगा हमेशा के लिए, मतलब सतत लाभ होगा हमें, सतत मतलब होता है हमेशा के लिए, ठीक है, आगे तक चलता रहेगा, तो ऐसा नहीं था, ठीक है, जिसके कारण से यहाँ पे प्रबोधन विचारधारा की कुछ आलोचक भी आए। ऐसे प्रबोधन का जो नॉर्मल देखा जाता था फायदा ही था, ठीक है, पर यहाँ पे आलोचक आए। रीज़न क्या था कि उसमें कई सारी कमियाँ उन्होंने ढूंढ ली थी। ऐसे कमियाँ ढूंढने पर तो आप किसी भी चीज़ में ढूंढ लेते हो, तो यहाँ पे सेम इसी तरह की बात हम करते हैं, ठीक है। तो आपको समझ में आया अल्प विकसित क्या है, अल्प विकास क्या है, जहाँ पे निर्धनता हो ज़्यादा तो हम अल्प विकास मान लेते हैं, ठीक है, मृत्यु दर कम हो वहाँ पे अल्प विकास आ जाता है, शिक्षा दर कम हो अल्प विकास आ जाता है, स्वास्थ्य सेवाओं में कमी हो अल्प विकास आ जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अल्प विकास का कारण होता है। अब इसको दूर कैसे कर सकते हैं, तो इसका उल्टा कर दो, ठीक है, निर्धनता से बाहर निकाला जाना, ठीक है, दूर किया जा सकता है अल्प विकास को, ठीक है, मृत्यु दर में कमी आना अल्प विकास को दूर किया जा सकता है, लोगों के अंदर में साक्षरता में बढ़ावा देना अल्प विकास को दूर किया जा सकता है, स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार करना अल्प विकास को दूर किया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे नॉर्मली करें तो औद्योगिकरण की धीमी गति अल्प विकास का एक कारण बनता है। औद्योगिकरण के पुराने उपनिवेश, अगर कोई देश अभी भी अल्प कारण में बताऊं अल्प विकास का, ठीक है, यहाँ पे कारण की अगर हम बात करें, ठीक है, कारण का, तो कारण का एक कारण बन जाता है यहाँ पर, जैसे ओ, पुराने उपनिवेश हैं वो किसी देश के, ठीक है, वो निर्धन है, ठीक है, आ, या फिर उनके देश में बहुत ज़्यादा बेरोजगारी है, तो ये अल्प विकास के कारण बनते हैं। आमदनी जो है, आमदनी वितरण, लोगों में असमान आमदनी वितरण है, ठीक है, आपस में सही से तरीके से बट नहीं रहा पैसे, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें क्या हैं, वो अल्प विकास का बनता है, पूरा अल्प विकास के अंदर में आ जाता है, ठीक है। जीवन स्तर, लोगों का जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो नीचे गिरता जा रहा है, तो वो अल्प विकास का कारण बनता है, ठीक है। शिक्षा स्वास्थ्य खराब है तो वो अल्प विकास का कारण बनता है। आवास की सुविधाएं, जो रहने का लिविंग स्टैंडर्ड है वो अच्छा नहीं है, तो वो सारे अल्प विकास का कारण बनता है। इन सब जितने भी पॉइंट्स मैंने यहाँ पे बताया ना, इस पॉइंट को जस्ट उल्टा कर दो कि अच्छा स्वास्थ्य सेवा मिल रहा है, अच्छा शिक्षा मिल रहा है, ठीक है, आवास सुविधा के इम्प्रूवमेंट हुई, ठीक है, निर्धनता दूर हुई, बेरोजगारी दूर हुई, ठीक है, आमदनी वितरण समान हुआ, तो ये सारी चीज़ें जैसी उल्टा करोगे ना तो ये अल्प विकास को नियंत्रित करने के उपाय बन जाएंगे आपके, ठीक है। तो क्वेश्चन में ही आंसर है, आंसर में ही क्वेश्चन है, इस तरह से दोनों का, आप दोनों क्वेश्चंस का आंसर एक साथ दे सकते हो। यहाँ पे एक चीज़ और याद रखने वाली बात है दोस्तों, आप ये क्वेश्चन नंबर चार देख रहे हो, ठीक है, क्वेश्चन नंबर चार के अंदर में टोटल दो क्वेश्चन पूछे गए। ठीक है, एक है का अल्प विकास क्या है और दूसरा है का अल्प विकास को नियंत्रित करने के उपाय। तो यहाँ पे बीस नंबर का क्वेश्चन है ना, तो यहाँ पे एक क्वेश्चन एक पार्ट का आंसर देने का दस नंबर और दूसरे पार्ट का आंसर देने का दस नंबर मिलेगा आपको। ठीक है, तो आप किस तरह से लिख रहे हो इसके ऊपर डिपेंड करता है। पॉइंट्स में इसलिए हमेशा लिखो, जितने भी आंसर मैं बता रहा हूँ ना पॉइंट्स में बता रहा हूँ। ठीक है, अगर मैं बोलकर बता रहा हूँ कोई पॉइंट ना, लिखा नहीं हूँ मैंने, तो उसको आप नोट भी कर लीजिएगा। ठीक है, वीडियो को सोलो स्लो करके स्क्रीनशॉट लेके जैसे भी हो अपना तैयारी कीजिएगा, जिससे आपको वो चीज़ें क्लियर हो, नहीं तो बाद में आगे बहुत दिक्कत देने वाली है। ठीक है, अगले पेज पे चलते हैं। मैं यहाँ पे फटाफट आ जाता है हमारा पेज नंबर चार। ठीक है, यहाँ पे हम बात करते हैं अगला छठा क्वेश्चन उपनिवेशवाद का। ठीक है, यहाँ पे हमारा छठा क्वेश्चन आता है उपनिवेशवाद के विभिन्न अवस्थाएं। ठीक है, कौन कौन सी अवस्थाएं आती हैं इसकी विवेचना करनी है हमें उपनिवेशवाद के अंदर में, और इसका भारत पे क्या प्रभाव बनता है इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो प्रमुख विचारक के तौर पे देखा जाता है उपनिवेशवाद के यहाँ पर, तो आंड्रे गुटर फ्रैंक। ठीक है, यहाँ पे आंड्रे गुटर फ्रैंक को हम गुटर फ्रैंक, यहाँ पे आंड्रे गुटर फ्रैंक प्रमुख विचारक के तौर पे माने जाते हैं। तो यहाँ पे उपनिवेशवाद की तीन अवस्थाओं के बारे में हम बात करते हैं, तीन अवस्थाएं, जिसमें पहली अवस्था, ठीक है, यहाँ पे पहली अवस्था क्या होता है, उपनिवेशिक समाज। यहाँ पे तीन अवस्थाएं होती हैं। ठीक है, उपनि यहाँ पे उपनिवेशवाद की तीन अवस्थाएं हैं। ठीक है, जिसमें आ जाता है पहली अवस्था हो जाता है उपनिवेशिक देश का समाज। ठीक है, यहाँ पे पहली अवस्था क्या हो जाता है, उप उपनिवेशिक देश का समाज। ठीक है, यहाँ पे दूसरी अवस्था क्या जाती है, अर्थव्यवस्था एवं राज्य के व्यवस्था को आगे प्रेरित करना, पूंजीवाद के विकास के लिए विश्व व्यवस्था में परिवर्तन। थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पे चेंज करते हैं, मैंने ना पॉइंट लाइन आगे पीछे बोल दिया जिसके कारण से चीज़ें कंफ्यूजन हो गई आपको भी, और फिलहाल तो अभी मुझे भी थी। इसको पहले इससे क्लियर करता हूँ जिससे आपको चीज़ें समझ में आए। ठीक है, वापस से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्वेश्चन बनता है कि उपनिवेशवाद के विभिन्न अवस्थाओं के बारे में बताइए। तो यहाँ पे हमें बताना है कि कौन कौन सी अवस्थाएं हैं उपनिवेशवाद के। तो उपनिवेशवाद के प्रमुख विचारक के तौर पे हमारे जाते हैं आंड्रे गुटर फ्रैंक को माना जाता है प्रमुख विचारक के तौर पर। ठीक है, इन्होंने आंड्रे गुटर फ्रैंक ने तीन अवस्थाएं बताई कि पूंजीवाद के तीन, उपनिवेशवाद के तीन अवस्थाएं हैं। तीन अवस्थाएं कौन कौन सी हैं आपके बुक के अंदर में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। ठीक है, मैं आपको बेसिकली बता देता हूँ कि किस तरह से तीन अवस्थाएं हैं। तो यहाँ पे पहली अवस्था आता है उपनिवेश के व्यापार को एकाधिकार स्थापित करना। ठीक है, पहला पॉइंट आ जाता है उपनिवेश के व्यापार पर, उपनिवेश व्यापार पर एकाधिकार। सपोज करो, इसका एग्जांपल लेके चलते हैं कि इंग्लैंड ने, ब्रिटेन ने, ठीक है, ब्रिटेन ने क्या किया, भारत को अपना गुलाम बनाया। तो भारत के जो मार्केट था, भारत के मार्केट के ऊपर में किसका कब्जा हुआ, ब्रिटेन का कब्जा हुआ। भारत क्या इंडिया अपनी मर्जी से मार्केट के अंदर में खरीद बेच कर सकता था? नहीं, ठीक है। तो मार्केट के ऊपर पूरी तरह से मोनोपोली किसकी हुई, ब्रिटेन की हुई। तो यहाँ पे पहला जो बनता है अवस्था, तो उपनिवेशिक के व्यापार पर एकाधिकार स्थापित करना। दूसरा आ जाता है मुक्त व्यापार, ठीक है। यहाँ पे दूसरा पॉइंट बनता है क्या, मुक्त व्यापार। मुक्त व्यापार मतलब क्या, अब इंग्लैंड ने क्या किया, कोई भी सामान अगर ब्रिटेन जो क्या कर रहा था, ब्रिटेन हमसे हमारे ऊपर मोनोपोली कर लिया, उसने एकाधिकार कर लिया, तो जो भी सामान था क्या वो भारत के अंदर में बेचता था भारत से लेकर, ठीक है, हमारे सामान को हमारे अंदर ही बेचता था? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। वो क्या करता था, रेशम हमारे यहाँ से ले जाता था, बाहर ले जाकर बेचता था दूसरे उपनिवेशों में, ठीक है, मसाले हमारे यहाँ से ले जाता था, दूसरी जगह बेचता था। तो इस तरीके से चलता था। तो मुक्त व्यापार उसने शुरुआत कर दिया, जिसमें फ्री ट्रेड, एक दूसरे से आपस में फ्री ट्रेड किया जा सके, एक जगह से दूसरी जगह के लिए हम फ्री ट्रेड कर सके, ठीक है। यहाँ पे वित्तीय, अगला अगर आप बात करोगे तो वित्तीय पूंजीवाद की शुरुआत, ठीक है, यहाँ पे तीसरा पॉइंट आ जाता है आपका, तीसरा अवस्था, ठीक है, वित्तीय पूंजीवाद, ठीक है, वित्तीय पूंजीवाद की शुरुआत। यहाँ पे क्या जाता है, यह पहली अवस्था दो अवस्थाओं के दौरान में संचित पूंजी में निवेश करती है, ठीक है। जो दो पहली और दूसरी अवस्था थी ना, जितने भी आपने पैसा इकट्ठा किया उसको वो निवेश, इन्वेस्टमेंट करती है दूसरी जगह पे, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे पूंजी का निवेश के लिए उचित स्थान प्राप्त है, उसके लिए यहाँ पे ये भी कहा गया, ठीक है, पूंजीवाद का निवेश के लिए यहाँ पे उचित स्थान प्राप्त है, उसके लिए ये भी यहाँ पे बात कहा गया। तो ये तीन अवस्थाएं हैं। अगर आप थोड़ा सा, मैं इसको सलाह आपको ये दूंगा कि ये तीन अवस्थाएं आप थोड़ा सा पढ़िए, ठीक है, बुक में से अगर आप एक बार पढ़ लोगे ना तो आप इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो। मैं थोड़ा सा आपको नॉर्मली बताऊं तो पहला वाला में आ जाता है औपनिवेशिक व्यापार का एकाधिकार, जिससे मान लो ब्रिटेन ने भारत के ऊपर में एकाधिकार कब्जा किया, हमें गुलाम बनाया, तो जो भी हमारा मार्केट था पूरी तरह से किसके कंट्रोल में था, तो उपनिवेशिक के कंट्रोल में था, ब्रिटेन के कंट्रोल में था, वो अपनी मर्जी से उसको रेगुलेट कर रहा था, ठीक है। फिर दूसरा आता है मुक्त व्यापार। तो ब्रिटेन अगर अपने हिसाब से रेगुलेट कर रहा है तो कहाँ पे बेचना है, कैसे बेचना है, किसको बेचना है, वो कौन तय करेगा, ब्रिटेन तय करेगा, जिसके थ्रू उसने क्या किया कि मुक्त व्यापार की उसने शुरुआत कर दी। तीसरा जाता है वित्तीय पूंजीवाद। वित्तीय पूंजीवाद में क्या हुआ कि पहले वाले से पैसा आया, एकाधिकार से उसने पैसा इकट्ठा किया, दूसरे वाले से उसने पैसा इकट्ठा किया, तीसरे वाले में उसने क्या किया, वित्तीय पूंजीवाद को उसने बढ़ावा दिया, कहाँ पर इन्वेस्ट करना है। जैसे मान लो उसने क्या किया, और वो भी जो कहाँ पे इन्वेस्ट करना है वो तो ठीक है, पर उसका भी रीज़न क्या है कि वो अर्निंग के लिए लाभ कहाँ से मिले, कैसे मिले, उसका मेन मोटिव रखकर वो करते हैं, ठीक है। मतलब निवेश के लिए उचित अवसर तलाशना वहाँ पे वो शुरुआत कर देते हैं कि किस कंट्री में हम इन्वेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, समझ में आता है। अगला क्वेश्चन हम बढ़ते हैं सातवां क्वेश्चन की ओर, एक ध्रुविता के बारे में। ठीक है, एक ध्रुविता क्या है, इसकी परिभाषा दीजिए और एक ध्रुविता और इसके भविष्य के बारे में बहस का विश्लेषण कीजिए। ठीक है, ये एक अगला क्वेश्चन यहाँ पर बन जाता है। पहले हम रफ कर लेते हैं। एक ध्रुविता होता क्या है, तो दोस्तों यहाँ पे ना कई सारे जो विचारक थे उन्होंने बताया कि एक ध्रुविता, बहुध्रुविता, द्विध्रुविता, तीन तरह के कॉन्सेप्ट होते हैं। एक ध्रुविता मतलब ना कि पावर का एक केंद्र होना, दो ध्रुविता मतलब पावर का दो केंद्र होना, ठीक है, दो व्यक्ति, और बहुध्रुविता मतलब क्या होता है, पावर के कई सारे केंद्र में बढ़ जाना। ठीक है, जैसे मान लो आप जिस गली में रहते हो वहाँ पे एक बंदा जो है प्रमुख है, गली का मुखिया है, ठीक है, तो एक है तो वो एक ध्रुवता कहलाता है, दो है तो दो दो ध्रुवता कहलाता है, और दो से अधिक है तो वो बहुध्रुविता कहलाता है। ठीक है, यहाँ पे अलग अलग विचारक अलग अलग बात कहते हैं। जैसे पहले आते हैं जॉन जॉन मिस मिस यहाँ पे अलग अलग विचारक अलग अलग बात करते हैं। तो यहाँ पे जॉन करके एक विचारक आते हैं, ठीक है, जॉन करके एक विचारक आते हैं। इन्होंने क्या कहा, बहुध्रुविता क्या है, दो भागों में विभाजित किया गया। ठीक है, बहुध्रुविता को उन्होंने दो भागों में विभाजित किया और इन्होंने कहा कि बहुध्रुविता क्या है, संतुलित और असंतुलन का मतलब वो मेल है। ठीक है, अगर बहुध्रुविता होगा, अगर मान लो अगर बहुध्रुविता है तो बहुध्रुविता होने के कारण से क्या होता है, संतुलन और असंतुलन में उनको विभाजित किया उसने कि संतुलन और असंतुलन, ठीक है, ये मानकर उन्होंने चला। यहाँ पे रॉबर्ट चार्ल्स करके अगले विचारक आते हैं। रॉबर्ट चार्ल्स ने कहा, ठीक है, रॉबर्ट चार्ल्स और रॉबर्ट कैनन ने कहा कि एक ध्रुविता का समर्थक थे वो, ठीक है, उन्होंने एक ध्रुविता के पक्ष में बात करी। ठीक है, शीत युद्ध के बाद में जो स्थिति बनी वो एक ध्रुविता की बनती है। मिस मेयर करके एक विचारक आते हैं, वो एक ध्रुविता के पक्ष में, वो एक ध्रुविता को कल्पना मात्र मानते हैं। अब सबसे पहले देखो एक ध्रुवता है क्या, मतलब शक्ति का एक केंद्र होना एक ध्रुविता कहलाता है। ठीक है, शक्ति का एक केंद्र होना एक ध्रुविता कहलाता है। शीत युद्ध खत्म हुआ, शीत युद्ध कब खत्म हुआ, उन्नीस सौ इक्यानवे में। कैसे खत्म हुआ, तो जब सोवियत संघ यूएसएसआर का जब पतन हुआ और उसके सामने रसिया उभर कर आया। ठीक है, यूएसएसआर के पतन होने के साथ ही क्या होता है कि कोल्ड वॉर, ठीक है, कोल्ड वॉर जो था वो खत्म खत्म हो जाता है। कोल्ड वॉर जैसे ही खत्म हुआ तो सिर्फ पूरे विश्व के समक्ष में कौन सी शक्ति उभर कर आई, तो एक ध्रुविता अमेरिका शक्ति बनकर आई और उसका शक्ति का केंद्र क्या बना, अमेरिका बना, तो वो एक ध्रुविता कहलाई। कई सारे जो विचारक हैं, जैसे मिस मेयर का कहना था, ठीक है, मिस मेयर का कहना था कि जो एक ध्रुविता है वो कल्पना मात्र है, ठीक है, ऐसा कुछ होता ही नहीं है, ये इन्होंने मानकर चला।
उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले की अगर स्थिति की आप चर्चा करते हो तो उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले पूरे विश्व के समक्ष में पावर की जो पावर था, ठीक है, वो दो पार्टों में बटा हुआ था। कहाँ कहाँ पे? तो एक तो हो गया अमेरिका आपका, दूसरा हो गया आपका यूएसएसआर, ठीक है। तो शक्ति के दो केंद्र बन गए थे, तो यहाँ पे दो ध्रुवीयता कहलाता था, ठीक है। पर आज के समय में अगर करंट एग्जांपल लेकर चलो तो आज के समय में शक्ति के बहुत सारे केंद्र हैं। बहुत सारे केंद्र मतलब कैसे, देख लो, यहाँ पे अगर मान लो हम पावर ले लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे पावर लेते हैं तो यहाँ पे देखोगे तो एक तो अमेरिका आपका ही है, अमेरिका के अंदर में एक नाटो आ जाता है, ठीक है, अमेरिका में आ गया नाटो, यहाँ पे ईयू आ गया, यूरोपियन यूनियन आ गया, ठीक है, यहाँ पे चीन आ गया, ठीक है, यहाँ पे रसिया आ गया, ठीक है, भारत का गुट निरपेक्ष भी आ गया आपके यहाँ पे मान लो, ठीक है। तो इस तरह से जो यहाँ पे नए नए बने ना, आसियान संगठन आ गया, दक्षिणी यूरोपीय संगठन दक्षेस आ गया, तो यहाँ पे जो अलग अलग संगठन बने ना, तो ये भी एक पावर का सोर्स के तौर पे बन गए, ठीक है। और ये भी क्या बनते हैं, उपनिवेशवाद के, मतलब इसके बहु केंद्र के अंदर में आता है, बहुध्रुविता के अंदर में हम उसको रख सकते हैं, ठीक है, समझ में आता है। इस तरह से ये बन जाता है। भारत के विषय में अगर बात करें तो भारत ने गुट निरपेक्ष में जाकर एक शक्ति का मतलब एक दूसरे ध्रुविता का वहां पे दरवाजा खोल देते हैं कि भाई ये वाला भी एक ऑप्शन आप सबके लिए अवेलेबल है। अगर मान लो भारत दो, जैसे उन्नीस सौ पैंतालीस में उन्नीस सौ पैंतालीस में हमने गुटनिरपेक्ष आंदोलन की शुरुआत करी, ठीक है, गुटनिरपेक्ष का स्थापना करा। अगर हम स्थापना नहीं करते तो हमारे सामने दो चॉइस होते हैं, या फिर मैं अमे, हाँ, भारत अमेरिका के साथ जाके मिल जाए, पूंजीवादी को पूरी तरह से अपना ले, या फिर यूएसएसआर के साथ में मिलकर समाजवादी व्यवस्था को अपना ले, ठीक है। पर भारत ने क्या किया, दोनों में से किसी को नहीं अपनाया और उन्होंने मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था के साथ में चला, आगे चल के मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था अपनाई और गुटनिरपेक्ष आंदोलन की स्थापना करी। अगर वो यूएसएसआर के साथ मिलता तो उन्नीस सौ इक्यानवे में पतन हुआ यूएसएसआर का, हमारा भी बुरा हाल होता। अगर वो अमेरिका के साथ मिलता और यूएसएसआर अगर जीत जाता तो हमारा बुरा हाल होता। इसके कारण से हमने क्या किया, अलग ध्रुविता का जन्म दिया और वो गुटनिरपेक्ष आंदोलन कहलाया। और इस अलग ध्रुविता की शुरुआत होती कहाँ पे है, तो जैसे अमेरिका और सोवियत संघ की हम बात करते हैं तो वहाँ पे शक्ति का एक ही केंद्र बनकर उभरा ना, पर भारत वाले कंडीशन में क्या था कि हमने पांच देशों को मिलाकर एक केंद्र बनाया। यूरोपीय यूनियन कई सारे देशों का संगठन है, तो वो उन सभी को मिलकर एक केंद्र बनता है, एक बनता है, वो केंद्र बनता है, तो ये सारा चीजें यहाँ पे बन के आ जाता है, ठीक है, समझ में आता है। अगला क्वेश्चन हमारा बन जाता है, एक ध्रुविता वाला क्लियर हो जाता है आपको। हम यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, आठवां क्वेश्चन, आधुनिक विश्व में आधुनिक विश्व में परिवर्तन करने का मुद्रण और प्रकाशन में हुई क्रांति की महत्व को व्याख्या कीजिए, ठीक है। किस तरह से परिवर्तन करती है आधुनिक विश्व में जो मुद्रण प्रिंटिंग है वो किस तरह से रोल प्ले किया, इसके बारे में हमारा अगला क्वेश्चन रहता है। चलिए इसको हम रफ करते हैं थोड़ा सा फटाफट।
ठीक है, यहाँ पे हम पर मुद्रण वाला हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे मुद्रण और प्रकाशन वाला, ठीक है, मुद्रण के बारे में हम बात करते हैं। तो इसमें आ जाता है सबसे पहले तो यूरोप में पंद्रहवीं शताब्दी के अंदर में प्रिंटिंग का आरंभ हो चुका था, ठीक है, पंद्रहवीं शताब्दी के अंदर में यूरोप में प्रिंटिंग का आरंभ हुआ। दूसरा पॉइंट यहाँ पे आ जाता है आधुनिक प्रिंटिंग की नींव 1450 में रखी गई, ठीक है, आधुनिक प्रिंटिंग की नींव 1450 में रखी गई। पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में, ठीक है, यहाँ पे जो प्रिंटिंग की शुरुआत थी वो पंद्रहवीं से लेकर तो सोलहवीं शताब्दी के बीच में अगर हम मान के चले, ठीक है, पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी के बीच में आधुनिक प्रिंटिंग की शुरुआत हो चुकी थी, ठीक है, आधुनिक प्रिंटिंग की शुरुआत हो चुकी थी। अगला पॉइंट हम लेके चले तो प्रिंटिंग से क्या हुआ, चर्च, ठीक है, चर्च, धर्म सुधारक जितने भी थे, विचारक जो भी थे, स्कूल जो था, प्रकाशन का इसका उपयोग किया जाने लगा, ठीक है, और प्रकाशन से बढ़ावा मिला, ठीक है। तकनीक में सुधार किया जा, जाने लगा, तकनीक में सुधार हुआ। साथ साथ में पुस्तकों और पाठकों की संख्या में बढ़ोतरी हुई, ठीक है, पुस्तकों की संख्या में बढ़ोतरी हुई, पाठकों की संख्या में बढ़ोतरी हुई। अगला पॉइंट आ जाता है बीसवीं सदी में पुस्तक प्रकाशन में नए उद्योग बना। पुस्तक प्रकाशन क्या बना, एक उद्योग, नए उद्योग की स्थापना हो गई, ठीक है, नए उद्योग की स्थापना हो गई। आज के समय में पब्लिकेशन एक बहुत बड़ा बिजनेस के तौर पे देखा जाता है, तो ये यहाँ पे एक क्वेश्चन का आंसर बन जाता है आपका, समझ में आता है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, नोवा क्वेश्चन, ठीक है, नोवा क्वेश्चन आपका आ जाता है संपूर्ण युद्ध से आप क्या समझते हो, संपूर्ण युद्ध में हमारा समाज कैसे परिवर्तित हुआ। संपूर्ण युद्ध होता क्या है, मतलब जिसमें पूरी तरह से ना युद्ध हो, पूरा एकदम युद्ध। जैसे गली में आंटियां लड़ाई करती हैं, ठीक है, वो अपने गेट पे खड़ी होकर बोल रही है, एक आंटी है वो अपने गेट पे खड़ी होकर बोल रही है यहाँ पर, दूसरी वाली आंटी है सामने वाली गेट पे खड़ी होकर बोल रही है, और जो जो चिल्ला रही है, ठीक है, तो वो संपूर्ण युद्ध नहीं हुआ जब तक वो दूसरे एक दूसरे का बाल पकड़कर पूरे अच्छे से मारे नहीं ना, ठीक है, तो वो संपूर्ण युद्ध नहीं कहलाता है, ठीक है। जब तक पूरा मतलब ना पुलिस ना आ जाए, ठीक है, पंद्रह बीस लोग छुड़ाने के लिए ना आ जाए, घर से डंडे बेलन लाठी ये सब ना निकले, तब तक वो संपूर्ण युद्ध नहीं कहलाता है। सिंपल सा एग्जाम्पल से आप समझ लो। तो संपूर्ण युद्ध का एग्जाम्पल के तौर पे सबसे बड़ा देखा जाता है वर्ल्ड वॉर फर्स्ट, ठीक है, जो आपका वर्ल्ड वॉर फर्स्ट हुआ, ठीक है, world war first, world war second को हम संपूर्ण युद्ध के तौर पे हम देखते हैं, ठीक है। अब तक सबसे ज़्यादा विनाशकारी युद्ध के तौर पे इन्हें माना गया, ठीक है। प्रत्येक संसाधनों का संपूर्ण युग हुआ, उपयोग हुआ। प्रत्येक संसाधनों का कहने का मतलब क्या कि राज्य के पास जो भी संसाधन थे, जितना भी पावर था, सारा लगा दिया। अभी देखो यूक्रेन और रसिया का चल रहा है कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, रसिया वॉर चल रहा है, ठीक है, यूक्रेन और रसिया का। तो यूक्रेन क्या कर रहा है भैया, उनको पता है कि मैं हाँ जीत नहीं सकता रसिया से, तो उसने क्या किया, जितने भी उसके पास पावर थे, जितने भी लोगों से था, उसने सबसे बोला कि अपील किया कि आप हमें सपोर्ट कीजिए, और जिसका जितना बन रहा है ना, सबने सब कुछ छोड़कर, जो मॉडल है वहाँ की, डॉक्टर है वहाँ का, जो राष्ट्रपति है, सब कुछ छोड़कर अब उसने क्या किया, सबने सेना को ज्वाइन कर लिया। अब बोले भैया अब तुम भिड़ेंगे, अब जो होगा देख लेंगे। तो जितना भी उनका पावर है सारा झोंक रहे, ठीक है। तो राज्य की संपूर्ण संसाधनों का संपूर्ण उपयोग हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है, समझ में आता है। अगला यहाँ पे देखोगे तो सरकार द्वारा मूलभूत चीजों का नियंत्रण किया जाने लगा। जब वॉर शुरू होता है तो सरकार क्या करता है, मूलभूत चीजों का नियंत्रण कर लेता है, ठीक है। जैसे आप ये यूक्रेन वाले क्राइसिस में ही देखोगे तो यहाँ पर क्या होता है, गवर्नमेंट ने क्या किया कि सभी के ऊपर पाबंदी लगा दी कि कोई भी कंट्री छोड़ के जाएगा नहीं, ठीक है, जो भी यूक्रेन के नागरिक है, क्योंकि उनको युद्ध में पार्टिसिपेट करना, उनको सेना में भर्ती किया जाएगा, अठारह से सत्तर साल के लोगों को सेना में भर्ती किया जाएगा, इसलिए कंट्री छोड़ के वो जा नहीं सकते। दूसरी चीज़ यहाँ पे क्या की गई कि भाई आप कंट्री छोड़ के तो जा नहीं सकते, ये तो चलो समझ में आ गया। साथ साथ में यहाँ पे एक आ गया कि जो भी यूज़ है चीज़ों की, ठीक है, संसाधनों का जो भी जो रोज़मर्रा की ज़रूरतों की चीज़ें हैं वो सारी सरकार के कंट्रोल में आ गई यहाँ पर, ठीक है। तो ये संपूर्ण युद्ध कहलाता है, ठीक है, समझ में आता है। तो इसका परिवर्तन क्या हुआ, यहाँ पे परिवर्तन कैसे हुआ, समाज में किस तरह से परिवर्तन आया, इसके बारे में आप बात करोगे तो सर्वसत्तावादी राजनीति का उदय हुआ, ठीक है। संपूर्ण युद्ध के कारण से क्या होता है कि सर्वसत्तावादी राजनीति का उदय, समान जिसमें बात करते हैं, उत्पादन में बढ़ोतरी हुई, ठीक है। अब देखो युद्ध के कारण से क्या होता था, जैसे आप सोवियत संघ का एग्जाम्पल लेकर चलोगे ना तो नॉर्मल डेज में सोवियत संघ के अंदर में, ठीक है, यूक्रेन का एग्जाम्पल ले लेते हैं अभी फिलहाल में, ठीक है। यूक्रेन की अगर मान लो सैनिक ना साल में दस, एक शहर से एक शहर में सौ लोग रहते हैं तो वहां से सौ में से सिर्फ दो लोग ही सेना में जाते थे यूक्रेन के अंदर में। पर अब युद्ध जैसी स्थिति है तो सिर्फ दो लोग सेना में नहीं जा रहे, अट्ठानवे लोगों को तो जबरदस्ती सेना में उठा के ले जा रहे हैं, ठीक है। तो मतलब क्या है, उत्पादन में बढ़ोतरी। एक मैंने ये थोड़ा सा एग्जांपल दिया आपको समझने के लिए। तो रूस का यूएसएसआर का टाइम पे भी, जब यूएसएसआर था, यूएसएसआर के टाइम पे भी क्या हुआ कि जब युद्ध शुरू हुआ तो युद्ध से पहले तक उनकी जो उत्पादन कैपेसिटी थी वो पाँच से छः प्रतिशत की थी, ठीक है, ठीक है, पाँच से छः प्रतिशत ही वो अपना उत्पादन कर सकते थे। पर युद्ध के टाइम पे उन्होंने पाँच से छः को चालीस प्रतिशत में बदल दिया था, ठीक है, चीज़ों को बनाने में, हथियार को बनाने में, अलग अलग तरीके की चीज़ों को उत्पादन करने में। तो ये होता है युद्ध की कैपेसिटी, ठीक है, समझ में आता है। जनसंख्या पे विस्थापित होना, बहुत ज़्यादा जनसंख्या बढ़ोतरी होना, ठीक है, अवनिक सिद्धांत, परमाणु हथियारों का उपयोग करना, ठीक है, वैज्ञानिक संसाधनों के लामबंदी करना, तैयार करना, वैज्ञानिक संसाधनों का तैयारी करना, ठीक है, ये सारे संपूर्ण युद्ध के आपको समझ में आते हैं, ठीक है। परिवर्तन समाज में किस तरह से परिवर्तन हुआ, आज के समय में क्या कर रहे हैं सारे देश नए नए तरह के हथियार बना रहे हैं, क्योंकि पता है उन्हें कि आगे चल के क्या प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। जापान कह रहा है अमेरिका से भैया मुझे परमाणु बम चाहिए, ताइवान सोच रहा है यार मैं भी किसी से मांग लेता हूँ परमाणु बम, क्या पता कल होकर चीन मेरे ऊपर हमला कर दे। जापान सोच रहा है क्या पता आ, कोरिया या फिर चीन मेरे ऊपर हमला कर दे, तो भैया मेरे पास अपनी सेफ्टी रहेगी ना, क्योंकि कोरिया की जो यूक्रेन का जो हाल हुआ है वो जापान और ताइवान अपना हाल नहीं करवाना चाहते, ठीक है, इसके कारण से वो अपने भविष्य को देखते हुए, सारी चीज़ों को देखते हुए चिंतित है, ठीक है। तो ये संपूर्ण युद्ध के एग्जाम्पल आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, ठीक है, समझ में आता है। आगे हम बात करते हैं अगले चैप्टर की ओर हम चलते हैं। तो अगला जो क्वेश्चन पेपर बनता है आपका जून 2017 से बनता है, ठीक है, जून जून 2017 से वापस से सेम पैटर्न सब कुछ रहेगा, ठीक है। पहला जो क्वेश्चन जून जून 2017 का पहला क्वेश्चन आपका आ जाता है, पुनर्जागरण किन परिस्थितियों में उत्पन्न किया और नए विश्व का प्रारूप बना बन, बना, ठीक है। पुनर्जागरण की शुरुआत मतलब किन कंडीशंस में हुई ये आपको बताना और किस तरह से वो नए विश्व का प्रारूप बनता हुआ चला गया, ठीक है, समझ में आता है। तो पंद्रहवीं से सोलहवीं शताब्दी के अंदर में पुनर्जागरण का होता है भाई, शुरुआत होता है पंद्रहवीं से सोलहवीं शताब्दी के बीच में, ठीक है। नौवीं शताब्दी में कैथोलिक पुनर्जागरण की शुरुआत, ऐसा नहीं था कि भाई रातों रात ना पंद्रहवीं शताब्दी के अंदर में पुनर्जागरण की शुरुआत हो गई, ऐसा कुछ नहीं था। ये एक नॉर्मल अंदाजा बताया गया, टाइम पीरियड बताया गया कि भैया ये एक टाइम पीरियड था। पर इससे पहले नौवीं शताब्दी के अंदर में कैथोलिक, ठीक है, कैथोलिक पुनर्जागरण की शुरुआत की गई थी। बारहवीं शताब्दी के अंदर में पुनर्जागरण की शुरुआत हुई थी, ठीक है। उसके बाद में संपूर्ण तौर पर पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में पुनर्जागरण की शुरुआत हुई। थीत के अनुसार, थीत क्या होता है, ग्रंथ होती है, थीत के अनुसार में क्या हुआ, यूरोप में पुनर्जागरण अचानक शुरुआत नहीं हुआ, ये माना गया, ठीक है। पुराने सभ्यताओं में पतन, ठीक है, धीरे धीरे जैसे जैसे पुराने सभ्यताओं को जब पतन होना लगा तो पुनर्जागरण में क्या हुआ, पुराने सभ्यताओं की नए तौर पर अपडेटेड वर्जन लाया गया, ठीक है। जो उनकी संस्कृति थी, पुनर्जागरण में क्या हुआ, पुरानी चीज़ों को हटाया गया और नई चीज़ों को लाया गया। पुनर्जागरण का मतलब ही होता है पुनः जगना, दोबारा से जागृत करना, ठीक है, पर नई चीज़ों के साथ में। जैसे आपका फ़ोन होता है ना, आपका मान लो पहले आता था ओरियो, ओरियो के बाद पाई आया, अलग अलग तरह से जो अपडेटेड होते हैं ना एंड्रॉइड आपका फ़ोन का, मुझे आइडिया नहीं है ज़्यादा इन चीज़ों के बारे में, तो जिस तरह से अपडेट हुआ ना तो वो आपका पुनर्जागरण कहलाता है, मतलब दोबारा से जन जागृति कहलाना, ठीक है। एग्जाम्पल वो दो जो आपको समझ में आए, ये मेरा मेन बेसिक फंडा होता है। तो अगर आपको समझ में आ रहा है ना तो एक रिक्वेस्ट है कि फटाफट अपना लाइक शेयर जरूर कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा पढ़कर, क्योंकि ढाई बज गए हैं रात के, मेरी आंखों की ऐसी तैसी हो रखी है, ठीक है। तीन दिन से मैं सोया नहीं हूँ कि कल भी मैं चार पाँच बजे तक बैठकर आपकी वीडियो की तैयारी कर रहा था, क्योंकि जब आप 120 क्वेश्चन को सॉल्व करना हो और 120 क्वेश्चन का आंसर ऑलमोस्ट आपके 90% आपके माइंड में ही रखना हो, ठीक है, तो दिक्कत हो जाता है, ठीक है, क्योंकि भूल गए अगर कोई क्वेश्चन वीडियो बनाते समय बिना कट के तो ज़्यादा दिक्कत होती है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है। तो इतना मेहनत मैं कर रहा हूँ ना, तो सामने से थोड़ा सा मेहनत आप भी कीजिए, ठीक है। कमेंट, दो चार कमेंट कर सकते हो, कोई दिक्कत बात नहीं है। जो भी क्वेश्चंस मैं पूछ रहा हूँ आप उसका आंसर दीजिए, अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए कि किस तरह का एक्सपीरियंस रहा है, ठीक है। और ये वीडियो आपका लिए यूजफुल है या नहीं है ये भी जरूर बताइए, ठीक है, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे आपका ये वाला तो हो गया। पुनर्जागरण के अंदर में आप किस तरह से प्रारूप बना इसके बारे में हम बात करते हैं। तो पुनर्जागरण के कारण से व्यापार का उदय हुआ। यहाँ पे पहला क्वेश्चन वो आंसर क्या बन जाता है, व्यापार का उदय, ठीक है। दूसरा यहाँ बन जाता है शहरी जीवन की शुरुआत, ठीक है, शहरी जीवन की शुरुआत। अगला पॉइंट यहाँ पे देखने के लिए बन जाता है हमारा साहित्य कला की, साहित्य कला का विकास, सांस्कृतिक विकास। अगला पॉइंट आप देखोगे तो मानवतावाद का आरंभ, ठीक है, अगला पॉइंट यहाँ हम देखेंगे तो बौद्धिक आंदोलन का आरंभ, आंदोलन का आरंभ, ठीक है, सामाजिक बंधनों से मुक्ति। तो ये पॉइंट सारे आपके बन जाते हैं पहले वाले क्वेश्चंस के आंसर के लिए। आप इसको आंसर कर सकते हो अच्छे से, इसको आप कर सकते हो। ठीक है, एक बार फटाफट नोट कर लीजिए, फिर अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं और इसको रफ करते हैं। फटाफट करते हैं दोस्तों, क्योंकि टाइम बीत रहा है बहुत ज़्यादा। ठीक है, और मैं चाहता हूँ कि जितना जल्दी आपका एक क्वेश्चन पेपर है मैं सॉल्व करवा दूँ, जिससे आपका भी टाइम सेव हो और मेरा भी साथ साथ टाइम सेव हो। और मुझे पता नहीं क्यों ऐसा डाउट हो रहा है कि ये क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है मेरा। ठीक है, नॉर्मल स्पीड से ज़्यादा टाइम लग रहा है। अगला क्वेश्चन आ जाता है, राज्य के आधुनिक सिद्धांत क्या है, राज्य के आधुनिक सिद्धांत क्या है और राज्य के बारे में गांधीवादी परिप्रेक्ष्य क्या है। ठीक है, तो राज्य के आधुनिक सिद्धांत क्या कहलाता है, जहाँ पे सर्वसत्तावादी राज्य हो, जहाँ पे सबका सत्ता हो, ठीक है, सबका सत्ता हो, राज्य अपने नियम कानून को समाज नागरिक के लिए बनाए, ठीक है, संपत्ति सबकी रक्षा करे, मतलब सबका रक्षा हो राज्य के अंदर में, ये माना जाता है। ठीक है, यहाँ पे हॉब्स करके एक विचारक है, उन्होंने ये बोला। ठीक है, यहाँ पे देखो राज्य के सिद्धांत की अगर हम बात कर रहे हैं, राज्य के सिद्धांत के अंदर में, तो यहाँ पे हॉब्स करके एक विचारक है, इन्होंने ये बोला कि भैया राज्य के नियम कानून अपने समा मतलब अपने नियम कानून होने चाहिए, पहला। दूसरा यहाँ पे पॉइंट उन्होंने बोला कि सबकी सुरक्षा मेन जिम्मेदारी होना चाहिए, संपत्ति की सुरक्षा, नागरिक सुरक्षा, ये मेन जिम्मेदारी होना चाहिए। वहीं पे एक अनु अनु अनुराधवादी करके अनुदारवादी करके एक विचारक आ जाते हैं, मतलब वो विचारधारा आती है अनुदारवादी, ठीक है, अनुदारवादी विचारक आते हैं जिन्होंने बोला मनुष्य हमेशा आनंद की खोज में रहता है, उन्होंने ये माना। ठीक है, कहते हैं कि इसलिए अत्यधिक शक्ति का इच्छा रखता है। जो अगर मनुष्य आज के समय में शक्ति शक्ति कर रहा है, पावर कर रहा है, रसिया यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट में रसिया अपने आप को पावरफुल बता रहा है, तो रीज़न क्या है कि मनुष्य हमेशा क्या है अपनी शक्ति आनंद की खोज में रहता है, जिसके कारण से वो पावर की तलाश करता है, शक्ति की खोज में रहता है, शक्ति की इच्छा करता है, अधिक शक्ति चाहता है। तो ये इसका रीज़न यहाँ पे अनुदारवादी बताते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आधुनिक सिद्धांत का आप बता सकते हो। जॉन लॉक ने कहा कि राज्य व्यक्तियों की जीवन के लिए है। ठीक है, राज्य क्या है, व्यक्तियों के जीवन पर निर्भर करता है, स्वतंत्रता और संपत्ति का रक्षा करना है राज्य की जिम्मेदारी है, जॉन लॉक ने माना। ठीक है, इस तरह से यहाँ पे राज्य की जिम्मेदारियां बताई जाती हैं।
ठीक है, मेन यहाँ पे जो गांधीवादी परिप्रेक्ष्य है वो मैं बता देता हूँ। देखो कुछ चीज़ें हैं वो आपकी बुक में ना ईजी मिली हुई हैं, तो उसको आपको खुद भी करना है, ठीक है, जिससे आपका एग्जाम का प्रैक्टिस थोड़ा रहे। ये नहीं कि सारा डिपेंडेंसी मेरे ऊपर ही आप डाल दो कि सर आप करवा दो, बस बस ये मत बोल देना पेपर आप खुद ही सॉल्व करवा दो। गांधीवादी परिप्रेक्ष्य की अगर हम बात करते हैं तो गांधी जी ने कहा था भाई हमें क्या चाहिए, स्वराज चाहिए। स्वराज मतलब क्या, स्व मतलब अपना, राज मतलब अपना राज हो, ठीक है, किसी के हम गुलाम ना रहे। तो यहाँ पे गांधी जी ने स्वराज की बात करी। गांधी जी ने यहाँ पे कहते हैं राम राज्य की स्थापना करने के लिए, राम राज्य, राम राज्य मतलब क्या कि जहाँ पे अहिंसा ना हो, ठीक है, शांति के वातावरण में हम रहें, ठीक है, राम राज्य की स्थापना करने की बात करी गांधी जी ने, ठीक है। गांधी जी ने कहा राज्य विहीन समाज, ठीक है, राज्य विहीन, विहीन मतलब ऐसा समाज बने सीमा विहीन, राज्य विहीन, जहाँ पे किसी तरह का कोई वो ना हो, राज्य ना हो, बटा ना हो भारत। आज के में समय में क्या है, भारत टोटल ऐसे पूरे टुकड़े में बटा हुआ है, दिल्ली इधर है, पंजाब इधर है, हरियाणा इधर है, ठीक है, पंजाब वाले अलग खालिस्तान की मांग कर रहे हैं, कश्मीर वाले अलग कश्मीर की मांग कर रहे हैं, तो ये क्या पूरा बटा हुआ है। तो गांधी जी ने हमेशा क्या कहा कि राज्य विहीन समाज होना चाहिए। अगला आप पॉइंट देखोगे तो ग्राम समाज की बात कराएं, ठीक है, यहाँ पे ग्राम समाज, अभी मैंने एक क्वेश्चन में बताया था विश्व समाज के बारे में। विश्व समाज मतलब क्या, आज के समय में भारत अमेरिका ज़्यादा दूर नहीं है, ठीक है। अगर आप आज से सौ साल पहले जाओगे ना तो एक कहा जाता था कि यार भारत से अमेरिका जाना कितनी बड़ी बात है, दूर कितना दूर है, पर आज के समय में दूर नहीं है, ठीक है। आप घर से बस निकलो, न्यू दिल्ली जाओ, वहाँ से ट्रेन मेट्रो पकड़ो, मेट्रो पकड़ कर आप हवाई अड्डे पहुँच जाओ, टिकट करवाओ, पहुँच जाओ अमेरिका, ठीक है, वीज़ा वीज़ा लेकर, तो दूर नहीं है। तो मतलब क्या हुआ, ग्राम समाज मतलब क्या कि एक दूसरे को आपस में जोड़ देना, ठीक है। गांव के अंदर में क्या होता है, ग्राम के अंदर में क्या होता है कि आप किसी भी एक व्यक्ति को पकड़ो, पोस्टमैन जाता है ना गांव के अंदर में, तो एक व्यक्ति को पकड़ लेता है और पूरे गांव का ना खानदान का नाम बता देगा। व्यक्ति जिसको पकड़ा होगा ना, बच्चे को ही पकड़ लेगा ना, तो बच्चा पूरा खानदान का नाम बता देगा कि इसके घर में इतने बच्चे हैं, इतने लोग हैं। पर दिल्ली में मैं रहता हूँ, दिल्ली में क्या है, पोस्टमैन आता है, गली के अंदर में खड़ा है और गली के वॉचमैन के अलावा किसी और से पूछेगा ना कि भैया ये बंदा रहता है क्या इस गली में, तो उसको पता भी नहीं होगा कि ये वाला बंदा रहता भी है गली में नहीं रहता, क्योंकि उस बंदे को दूसरे से मतलब ही नहीं है। पर गांव के अंदर में क्या होता है, ग्राम के अंदर में क्या होता है कि एक लोग दूसरे लोग को बहुत अच्छे से जानते हैं, ठीक है। किसी एक बंदे को पकड़ो, वो एक गली एक मोहल्ले का नहीं, पूरे गांव का बता देगा कि इस घर में इतने लोग रहते हैं, ठीक है। जैसे गाँव में जनगणना होती है तो जनगणना के टाइम पे क्या होता है कि गांव में घर घर घूम के नहीं जनगणना करता, वो एक जगह बंदा बैठ जाता है किसी चौकी चौपाल पर और एक बंदे को पकड़ के लाता है, वो बंदा पूरे गांव का जनगणना ना बैठे बैठे करवा देता है, ठीक है। तो ये होता है। तो गांधी जी ने इसके कारण से ग्राम समाज की बात करी थी, ठीक है, समझ में आता है। अगला हम तीसरा क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तीसरा जो क्वेश्चन है आपका, तो आधुनिक राज्य के संदर्भ में नौकरशाही विकास की विवेचना कीजिए। नौकरशाही विकास की विवेचना करना है यहाँ पर। तो नौकरशाही होता क्या है, तो नौकरशाही को राज्य का विहीन अंग माना गया, ठीक है। किसी भी राज्य के लिए नौकरशाही जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ये माना गया। नौकरशाही के बिना राज्य का संचालन नहीं किया जा सकता, ठीक है, ये माना गया।
साथ साथ यहाँ पे ये देखा गया नौकरशाही के बिना राज्य का संचालन नहीं किया जा सकता। नौकरशाही का विकास यूरोप के पंद्रहवीं शताब्दी के और अठारहवीं शताब्दी में हुआ, ठीक है, पंद्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के अंदर में इनका विकास होता है। साथ साथ यहाँ पे ये देखा गया न्याय व्यवस्था, सैन्य संचालन, प्रशासनिक व्यवस्था, पदाधिकारी नियुक्ति, कर व्यवस्था का संचालन में नौकरशाही की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। और नौकरशाही की नियुक्ति राजा द्वारा किया जाता है। अधिकारों का संरक्षण और कम कर्मचारी तंत्र का विकास नौकरशाही के द्वारा होता है। अब इसकी जरूरत कैसे पड़ती है उसके बारे में थोड़ा सा समझते हैं। ये मैंने पॉइंट्स आपको बताए हैं, बोलकर आपको उसको स्लो करके सुनना है और उसको लिखना है, फिर वहाँ पे आपका आंसर उसका बनेगा। पर मैं थोड़ा सा बेसिक बता देता हूँ। अब सपोज करो एक राजा है, किंग है, ठीक है, एक क्या है, किंग है, राजा है, ठीक है। अब किंग है तो किंग क्या, अगर किसी को टैक्स वसूलना है तो क्या राजा जाकर मांगेगा भैया आपका ना इतना टैक्स बनता है दस परसेंट के हिसाब से जीएसटी लगाकर आप दे दो, अठारह परसेंट आपका जीएसटी लग रहा है, ऐसा तो करेगा नहीं ना राजा ने। तो राजा के लिए राजा ने क्या किया कि भैया टैक्स वाला डिपार्टमेंट कौन संभालेगा, तो निर्मला सीतारमन संभालेंगी, ठीक है, निर्मला सीतारमन संभालेंगी, ये सरकार ने कर दिया, ठीक है, मतलब प्रधानमंत्री ने ऐसा किया ना, प्रधानमंत्री ने किया, तो अब क्या निर्मला सीतारमन जाके मांगेगी? नहीं भाई, वो हेड है उस डिपार्टमेंट की, उन्होंने अपने नीचे एक व्यक्ति को नियुक्त कर दिया भैया तुम जाओ, तो क्या वो व्यक्ति जाके मांगेगा? नहीं भाई, उसने अपने नीचे एक व्यक्ति नियुक्त कर दिया, उसने एक अपने बीच नियुक्त कर दिया, ऐसे कर करके ये, तो ये पूरी जो संचालन की प्रक्रिया रहती है ना, ये नौकरशाही कहलाती है, ठीक है, जहां पर कार्य करवाने के लिए, प्रशासन को सुचारू रूप से चलाने के लिए, ठीक है, नियुक्तियां की जाती हैं, पर मतलब जो होता है ना कर्मचारी तंत्र की विकास किया जाता है, कर्मचारी तंत्र का विकास किया जाता है, ये नौकरशाही कहलाता है। समझ में आता है? अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, वाणिज्य पूंजीवाद की विशेषता, ठीक है। कई सारे क्वेश्चन इसमें रिपीट होने वाले हैं दोस्तों, तो उसको आपको थोड़ा ध्यान से करना है, ठीक है। पहले मैं रफ कर लेता हूँ, थोड़ा जगह बनाते हैं। सच कहूँ दोस्तों, जब मैं इसकी तैयारी कर रहा था, इस वाले क्वेश्चन पेपर की तैयारी कर रहा था, ठीक है, कई सारे स्टूडेंट्स का कॉल आता है कि सर आप लेट हो गए, करवा नहीं रहे, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स की डिपेंडेंसी बढ़ जाती है अगर आपके ऊपर, ठीक है, तो ये थोड़ा सा रहता है। तो इस वाले जब क्वेश्चन पेपर की तैयारी कर रहा था तो कई बार मैंने ये सोचा कि चलो फटाफट ऐसी ना निपटा देते हैं, ठीक है, थोड़ा सा कम बताकर, पर आप जब खुद उस चीज़ को पढ़ रहे हो, सही से कर रहे हो, तो फिर अच्छा नहीं लग रहा होता है। आप चीज़ें करने की, कम करने की कोशिश करने में भी हम ज़्यादा करते हैं, ठीक है। तो उसके कारण से मैंने जो इसका आंसर, अगर आप मेरी कॉपी चेक करोगे तो बहुत बड़े बड़े आंसर मैंने बना रखे हैं, ठीक है। वाणिज्य पूंजीवाद की मुख्य विशेषता क्या है, इसके बारे में बात करते हैं। फटाफट सिर्फ विशेषता मैं बताता जाता हूँ, आप उसको नोट करते जाइए। यहाँ पे आ जाता है सामंतवाद औद्योगिकरण के बीच में, बीच के काल को हम पूंजीवाद काल के तौर पे देखते हैं। जो सामंतवाद था, और जो पूंजीवाद हुआ उसके बीच के जो टाइम पीरियड रहता है, जो बीच का जो टाइम पीरियड था उसको वाणिज्यिक पूंजीवाद के तौर पे माना गया, ठीक है। वाणिज्यिक पूंजीवाद का साथ जो था कृषि पूंजीवाद के साथ भी हुआ, दोनों का मतलब सेम साथ में टाइम पीरियड में चलता रहा, ठीक है। औद्योगिक व्यवस्था का विस्तार हुआ इस टाइम पे, सबसे ज़्यादा औद्योगिक व्यवस्था का विस्तार हुआ। अगला पॉइंट आ जाता है मजदूरों की मांग बढ़ी। अब अगर मान लो फैक्ट्रियां बढ़ रही हैं तो मजदूरों की मांग भी बढ़ेगी, ठीक है। इस काल में लगातार लोगों ने लाभ कमाने का लाभ मतलब लाभ कमाने का भावना जागृत हुई, ठीक है भाई, फायदा कमाना है, मुनाफा कमाना है, ठीक है। उसके बाद आता है इस काल में व्यापारियों का अत्यधिक से अत्यधिक मजदूरों को भाड़ा दिया जाने लगा, ठीक है। अगर मान लो किसी चीज़ की डिमांड बढ़ती है तो उस चीज़ की सप्लाई कम हो जाती है। अब मजदूरों की डिमांड बढ़ी तो लोगों ने सोचा कि भैया मैं अगर ज़्यादा तनख्वाह दूंगा, भाड़ा दूंगा तो मुझे पास आके काम करेंगे, तो ये भी हुआ लगने लगा, मजदूरों को भाड़े पे लिया जाने लगा, ठीक है। आर्थिक क्षेत्र का विस्तार हुआ, ठीक है, आर्थिक क्षेत्र का विस्तार हुआ। अगला पॉइंट यहाँ पे बन जाता है आपका, आ, मुद्रा का प्रयोग में वृद्धि हुई, ठीक है, मुद्रा का प्रयोग में क्या हुआ, वृद्धि हुआ। अगला पॉइंट यहाँ पे हम देखने के लिए मिलते हैं उपनिवेश पर अधिकार की होड़ लग गई, ठीक है, उपनिवेश के उपनिवेश के अधिकार पर होड़ लग गई। इस नीति के लिए व्यापारियों का लाभ हुआ, ठीक है, व्यापारियों मतलब इस नीति के तहत व्यापारियों ने क्या किया, अपना लाभ कमाने का उद्देश्य रखा, ठीक है। नए बाजार की खोज स्टार्ट हो गई। नए बाजार मतलब क्या कि भैया एक जगह पे व्यापार करने के लिए दस लोग कर रहे हैं पहले से, यार कहीं दूसरी जगह मार्केट में खोलते हैं दुकान, वहां पे भी हम लोगों को लूटेंगे, तो ये नए बाजार की खोज। जैसे ब्रिटेन था, इंग्लैंड में तो अपना काम कर रहा था ना ईस्ट इंडिया कंपनी, तो उसका काम धंधा वहाँ चल ही रहा था, भारत क्यों आया, क्योंकि नए बाजार की खोज में, ठीक है। इस तरह से नए बाजार की खोज करना बहुत ज़्यादा जरूरी पड़ जाती है। उत्पादन के लिए उत्पादकता को प्रोत्साहित करना, उत्पादनकर्ता को प्रोत्साहित करना, ये सारा काम यहाँ पे चलता है पूंजीवादी के अंदर में, ठीक है, समझ में आता है। तो ये पॉइंट्स आपके इस वाले यहाँ पे क्लियर हो जाते हैं। अगला जो क्वेश्चन है आपका, राष्ट्रवाद से आप क्या समझते हैं, ये वाला क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का आंसर मैंने अभी पीछे जस्ट करवाया है, तो आपको क्या करना है, दिसंबर 2016 के क्वेश्चन पेपर में जाना है, तो वहां पे क्वेश्चन नंबर दो है, उसको आपको देखना है, पढ़ना है, आपको वहां पे आंसर इसका मिल जाएगा, ठीक है, समझ में आता है। अब अगले हम क्वेश्चन पेपर की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो हमारा हैगा क्वेश्चन, उसको हम करेंगे, ठीक है। मजा आ रहा है मुझे तो बहुत ज़्यादा, आप बताइएगा आपका एक्सपीरियंस क्या है, ठीक है। औपनिवेशीकरण क्या है और औपनिवेशीकरण के विभिन्न चरणों की विवरण दीजिए। तो यहाँ पे उपनिवेशीकरण है क्या, तो आपको मैं बता चुका हूँ उपनिवेशीकरण है क्या, ठीक है। और औपनिवेशीकरण की विभिन्न चरण की अगर हम बात करें तो यहाँ पे टोटल तीन चरणों में हम डिवाइड करते हैं, ठीक है, उपनिवेशीकरण को, जिसमें पहला आ जाता है असमान विनिमय, असमान विनिमय, जिसमें क्या हो जाता है, असमान विनिमय के अंदर में क्या हो जाता है, पहला चरण के तौर पे तो विश्व पूंजीवादी व्यवस्था का एकीकरण होना, असमान विनिमय मतलब लेन देन ज़्यादा करना, ठीक है, व्यापार और पूंजी का एकीकरण करना, औद्योगिक देशों पर नियंत्रण और संतुलित उपनिवेश करना, ठीक है, ये असमान विनिमय का कारण बनता है। दूसरा यहाँ पे पॉइंट बन जाता है आपका बाहरी एकीकरण। बाहरी एकीकरण, इस पॉइंट के अंदर में हम बात करते हैं उपनिवेश और उपनिवेशिक शक्ति के बीच में परस्पर संपर्क स्थापित करना, ठीक है, जिसने मुझे गुलाम बनाया है और जो गुलाम बना हुआ है दोनों के बीच में बराबर संपर्क बनना, तो बाहरी एकीकरण मेन कारण बनता है, ठीक है, कि किस तरह से व्यापार करना है, लेन देन किस तरह से करना है, ये सारा कुछ यहाँ पर आ जाता है, ठीक है। यहाँ पर बाहरी एकीकरण के अंदर में ये कहा जाता है कि सपोज करो आप एक बंदे हो, ठीक है, मान लो एक यहाँ पे एक यहाँ पे कोई ले लेते हैं, नाम ले लेते हैं, ठीक है, मान लो रवि करके एक बंदा है, ठीक है, लड़का है, उसने क्या किया अपनी पड़ोसन के लिए, ठीक है, या फिर अब किसी दूसरे की बीवी के लिए, ठीक है, दूसरे की वाइफ के लिए ब्यूटी किट खरीद के देता है, ब्यूटी किट खरीद कर देता है, बोलता है भैया तुम सजो धजो मस्त एकदम श्रृंगार करो और मुझे दिखाओ। कितना भी दूसरे के किट से वो औरत जो श्रृंगार करेगी वो कभी भी रवि का श्रृंगार नहीं कहलाएगा, वो क्या कहलाएगा, अपनी वाइफ का, जो उसका हस्बैंड था वो हस्बैंड का। कोई भी देखेगा तो ये नहीं बोलेगा कि रवि के लिए उसने सजा है, कोई भी देखेगा तो ये क्या कहेगा कि वो अपने हस्बैंड के लिए सजी है। ये line same as it is किसने कहा था, तो बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। बाल गंगाधर तिलक ने कैसे कहा था, उन्होंने क्या कहा था, तो जब बाहरी एकीकरण की शुरुआत हुई, जिसमें क्या हुआ कि बाहर से जोड़ने के लिए, जैसे जिसने गुलाम बनाया और जो गुलाम बना हुआ है, जैसे भारत को जिस अंग्रेजों ने गुलाम बनाया, तो भारत को जोड़ने के लिए उन्होंने क्या किया, मेट्रो लाइन को बिछाया। तो क्या मेट्रो लाइन से हमें फायदा होने वाला था? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है, वो हमें बिछाया गया हमारे ऊपर, हमें फायदा नहीं होने वाला था, वो फायदा होता अंग्रेजों को, अंग्रेजों ने अपने फायदे के लिए बिछाया था, ठीक है। रवि ने तो दिया, वो किट दिया, ब्यूटी किट दिया, पर रवि को फायदा नहीं होने वाला, वो होगा उसके फायदा उसके पति को, ठीक है, क्योंकि वो उसका कहलाएगा, ठीक है। वो रेलवे तो कहलाएगा भारत का कि भारत के अंदर में रेलवे है, पर वो रेलवे भारत को यूज़ नहीं कर सकता, वो रवि यूज़ कर, मतलब वो जो ब्यूटी किट है वो कोई और यूज़ करने वाला है, ठीक है। आप एग्जाम्पल की गहराई को समझो, ठीक है, ज़्यादा यहाँ पे बुलवाओ मत क्योंकि ऑनलाइन है सब कुछ, अच्छा नहीं लगता चीज़ें। तो बाल गंगाधर तिलक क्या कहते हैं कि दूसरों की पत्नी के लिए श्रृंगार का प्रबंध करना, ठीक है, एक प्रकार का जो इस तरह से जो जब ब्रितानी सरकार ने, जो इंग्लैंड की सरकार थी, उन्होंने जब रेलवे का निर्माण करना शुरू किया, तब यहाँ पे बाल गंगाधर तिलक ने कहा था कि दूसरों की पत्नी के लिए, दूसरे की बीवी के लिए श्रृंगार का मतलब भेंट देना, ठीक है, इस तरह से करना, समझ में आता है। तीसरा यहाँ पे पॉइंट जो बनता है आपका, तीसरा यहाँ पे जो आपका पॉइंट बनेगा, तीसरा पॉइंट आ जाता है भीतरी विघटन।
भीतरी विघटन, ठीक है। भीतरी विघटन के अंदर में क्या आता है कि उपनिवेश बाहरी तौर पर विश्व के बाहर से जुड़ा हुआ था, जो उपनिवेश थे वो बाहरी तौर पर विश्व के बाहर से जुड़े हुए थे, ठीक है। भीतरी तौर पर विश्व बाजार व्यवस्था में अलग हो रखा था, ठीक है। उपनिवेश शक्तियां की अर्थव्यवस्था बाजार में काम करती थी, ठीक है। उपनिवेशिक शक्तियां जो थी बाजार के अंदर में काम क्या करती थी, ये सारा कुछ यहाँ पर आता है, ठीक है। तो तीन अवस्थाएं भी आ जाती हैं यहाँ पे, तीन अवस्था भी आती है, ठीक है। यहाँ पे चरण तो हमने तीन चरण किया, तीन अवस्था भी बनती है औपनिवेशिकरण का, ठीक है। वो तीन अवस्था कौन कौन सी है? पहली अवस्था एकाधिकार व्यापार पर, ठीक है, बाजार पर व्यापार पर एकाधिकार जो मैंने पहले ही बताया था, ठीक है। दूसरी अवस्था होता है मुक्त व्यापार का युग, तीसरी अवस्था होता है वित्तीय पूंजी का युग, ठीक है। ये तीन अवस्था पीछे जब मैंने करवाया था ना, पीछे वाला जो पिछले ईयर का क्वेश्चन पेपर देखोगे तो उसमें आपको ये वाला तीन अवस्था दिख जाएंगे आपको उपनिवेशिक वाले में, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, सातवां क्वेश्चन नंबर, आधुनिक अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को प्रभावित करने वाले सैद्धांतिक और आर्थिक की व्याख्या कीजिए। यहाँ पे आधुनिक अंतर्राष्ट्रीय संबंध को कैसे प्रभावित किया जाता है, इसको फटाफट इसको समझते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आता है अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को प्रभावित करने के लिए क्या होते हैं, रा, जो राष्ट्रीय राज्य है वो अत्यंत शक्तिशाली होना चाहिए पहला। अगर कैसे प्रभावित कर सकते हो तो अगर आपका पावर बहुत ज़्यादा है तब आप प्रभावित कर सकते हो। दूसरा पॉइंट यहाँ पे बनता है कि राष्ट्रवादी विचारधारा का विस्तार किया जाना चाहिए, ठीक है। अगर राष्ट्रवादी विचारधारा का विस्तार है तब आप प्रभावित कर सकते हो किसी की अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को, ठीक है। तत्कालीन यूरोप में राजनीतिक स्वरूप का बदलना, ठीक है, जिस तरह से राजनीतिक स्वरूप का बदल रहा था, राजनीतिक स्वरूप का बदलना अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को प्रभावित करता है, आधुनिक अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को। नए राष्ट्रों का उदय होना ये प्रभावित करता है। नए राष्ट्र राज्य का प्रतिद्वंदी अर्थव्यवस्था, ठीक है, कंपटीशन जो इकोनॉमी होती है वो आपको प्रभावित करती है। मुनाफा कमाने के लिए निवेशों की होड़ लग जाना ये प्रभावित करता है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर व्यापक प्रभाव ये प्रभावित करता है। विश्व अर्थव्यवस्था की शुरुआत और आर्थिक वृद्धि की गति तेज हुई, इन सभी कारणों से क्या होता है, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को प्रभावित किया जाता है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का मतलब क्या, इंटरनेशनल रिलेशनशिप, कि किस तरह से इम्पेक्ट करती है चीज़ों से आज के समय में, ठीक है। तो अगर मान लो आप नई नई बाजार की खोज में जा रहे हो तो भी आपका अंतर्राष्ट्रीय मार्केट प्रभावित होगा। जैसे भारत के अंदर में आप अगर करंट का एग्जांपल लेके चलो तो भारत ने अपना पेमेंट सिस्टम लाया, ठीक है, जिसमें हमने अपना जो कार्ड है, अपना एटीएम कार्ड हमारा होता है, ठीक है, एटीएम कार्ड, उसमें हमने क्या किया, रुपे लेकर आया। रुपे से पहले क्या था, मास्टर और वीज़ा था, ठीक है, हमने अपना रुपे लिया। तो रुपे और रुपे के आने से क्या हुआ, मास्टर और वीज़ा को क्या मिला, खुली चुनौती मिली, खुली कंपटीशन मिला, ठीक है। तो कंपटीशन के कारण से भी अंतर्राष्ट्रीय संबंध को प्रभावित होता है। अक्सर वीज़ा वाले, मास्टर वाले क्या करते हैं, भारत सरकार को और अलग अलग सरकार को वहाँ पे कंप्लेन करते हैं कि जो सरकार है वहाँ पे एक तरफा काम करती है, सरकार सिर्फ उसको बढ़ावा दे रही है, हमारा नहीं सुन रही है, हमारा नहीं कर रही है, ठीक है। तो भैया यही होता है, अगर मैं अपने घर में पढ़ा रहा हूँ तो मैं अपने बच्चों पे ज़्यादा ध्यान दूंगा ना कि दूसरे के बच्चों पे ध्यान दूंगा, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं। तो सरकार भाई, सरकार लेकर आई है उसे, तो सरकार थोड़ी ना बोलेगी कि मैं लेकर आई हूँ तो मैं इसको बढ़ावा नहीं दूंगी, तुम्हारे तुम्हें बढ़ावा दूंगी, तो ऐसा तो होगा नहीं। तो सरकार उसको बढ़ावा देगी देगी, नॉर्मल सी बात है। आठवां क्वेश्चन आ जाता है, रूस में हुई समाजवादी क्रांति के कारणों की विवेचना कीजिए। दोस्तों इस क्वेश्चन के लिए आप क्या कर सकते हो, तो जून 2016 का क्वेश्चन पेपर खोलोगे, वहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन जो मैंने अभी करवाया है वो वाला यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर दे सकते हो, ठीक है, समझ में आता है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो हमारा बनता है यहाँ पे दोस्तों, दिसंबर 2017 का क्वेश्चन पेपर उठाया हमने। अब अगला क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। दिसंबर 2017 का जो पहला क्वेश्चन है, ठीक है, दिसंबर 2017 का पहला क्वेश्चन, इसमें आप जाओगे दिसंबर 2016 में और इसका पहला क्वेश्चन ही आपका इसका आंसर बनेगा, ठीक है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे बन जाता है मार्क्सवादी मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य की विवेचना कीजिए, मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य की। तो यहाँ पे आधुनिक पूंजीवाद की हाथ होना, ठीक है, आ, जो मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य था, राज्य में मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य, इसके अंदर में क्या आ जाता है, मजदूरों का शोषण का साधन बनना, ठीक है। यहाँ पे मार्क्सवादी ने आवाज़ उठाया कि मजदूरों का शोषण हो रहा है, ठीक है, सर्वहारा वर्ग का अधिमुक्त हो रहा है, ठीक है, राज्य में परंपरागत तौर पर परिवर्तन हो रहे हैं, नए सार्थक आर्थिक नीति, नए राजनीतिक व्यवस्था का उदय होना, ये सारी चीज़ों को लेकर मार्क्सवाद ने आवाज़ उठाई, मार्क्सवाद की जो विचारधारा था वो परिप्रेक्ष्य था वहाँ पे बोला गया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आ जाती हैं इसमें, ठीक है। उदारवादी प्रजातंत्र का समर्थन होना, शोषण मुक्त होना, लोकतंत्र का समर्थन होना, नई सामाजिक व्यवस्था होना, आर्थिक नीति लाना, ठीक है, नई राजनीतिक व्यवस्था को कायम करना, राज्य के परंपरागत परिवर्तन लाना, ठीक है, सर्वहारा वर्ग और अधि सर्वहारा वर्ग का उदय होना, ठीक है, मजदूरों वर्ग का शोषण का साधन बनना और आधुनिक राज्य पूंजीपतियों के हाथ से निकलना, ठीक है, ये सारी चीज़ें क्या थी, मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य के अंदर में आ जाती है, राज्य के सिद्धांत के अंदर में, राज्य के संदर्भ के अंदर में, ठीक है। तो यहाँ पे आपका दूसरे क्वेश्चन का आंसर इस तरह से बनने वाला है, ठीक है, तो आप इसको इस तरह से कर सकते हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा तीसरा क्वेश्चन जो आपका है आधुनिक विश्व में नौकरशाह व्यवस्था में विकास, ये वाला क्वेश्चन जस्ट अभी मैंने करवाया नौकरशाह वाला, ठीक है, जस्ट अभी मतलब पीछे आप जाके देख सकते हो। तो जून 2017 का क्वेश्चन आपको खोलना है, जिसमें क्वेश्चन नंबर तीन आपको मैंने ये वाला क्वेश्चन करवाया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ जाता है, वाणिज्य पूंजीवाद का उद्भव और ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को रेखांकित कीजिए। इसके लिए आप क्या करोगे, तो जून 2017 का क्वेश्चन पेपर खोलोगे और क्वेश्चन नंबर इसमें चार आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, पूंजीवादी औपनिवेशीकरण की प्रक्रिया, ठीक है, पूंजीवादी औपनिवेशीकरण की प्रक्रिया को प्रौद्योगिकी भूमिका से विवेचना कीजिए, किस तरह से इसकी विवेचना की जा सकती है इसके बारे में हमें बताना है, ठीक है। तो नए आर्थिक यहाँ पे विवेचना करना है, तो यहाँ पे आ जाता है नए आर्थिक समस्याओं का मतलब यहाँ पे ना पूंजीवादी औद्योगिकरण की प्रक्रिया की थी, उसकी प्रौद्योगिकी प्रक्रिया क्या थी, भूमिका क्या रही है, उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे पॉइंट्स कैसे कैसे बनते हैं फटाफट हम इसको देखते हुए चलते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे आ जाता है नए आर्थिक समस्याओं का उदय, ठीक है, नए नए आर्थिक समस्याएं उदय हो रही थी जिससे हमें सॉल्व करके आगे बढ़ रहे थे, ठीक है। तकनीक विकास, तकनीक में वृद्धि, तकनीकी वृद्धि, ठीक है। अगला पॉइंट बन जाता है आपका प्राकृतिक संसाधनों की गुणवत्ता, प्राकृतिक संसाधनों की गुणवत्ता। अगला पॉइंट यहाँ में बनता है आपका श्रम शक्ति का बेहतर उपयोग, ठीक है, श्रम शक्ति का बेहतर उपयोग, बेहतर उपयोग। अगला पॉइंट आपका बन जाता है व्यापार में उन्नति, व्यापार में उन्नति, ठीक है। आ, अगला यहाँ पे बन जाता है आ, बड़े पैमाने पर निवेश, बड़े पैमाने पर निवेश। अगला पॉइंट यहाँ पे बन जाता है आपका विज्ञान का प्रयोग, विज्ञान का प्रयोग। दोस्तों बस आप ना पॉइंट्स को समझना है, ठीक है। आप वर्ड पे मत जाओ कि सर आपने लिख क्या दिया है वो समझ में नहीं आ रहा, आप उर्दू में लिख रहे हो, संस्कृत में लिख रहे हो, वो उस पर मत जाना, ठीक है। आप वर्ड्स को समझो, क्योंकि बस मेरा मोटिव है समझाना, क्योंकि तीन बजने वाला है ऑलमोस्ट, ठीक है। तो टाइम जैसे जैसे बीत रहा है ना, तो मेरी जो बॉडी की हालत है वो ख़राब होती जा रही है ऑटोमेटिक, ठीक है। तो आपको बस समझाना है, और अभी बहुत सारा, अभी पेज नंबर सात पे हूँ मैं और ऑलमोस्ट ट्वेंटी सिक्स पेज है, ठीक है, इसके अंदर में, तो समझ लो अभी बहुत ज़्यादा करवाना है, ठीक है। उत्पादन, उत्पादन में वृद्धि, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स जो आते हैं ना आपके पूंजीवादी औद्योगिकरण की प्रक्रिया के अंदर में जो औद्योगिक की भूमिका थी उसके आता है, ठीक है, किस तरह से इंडस्ट्री फैल रही थी, ठीक है, उसको लेकर आते हैं। एक बार मैं दोबारा से रिकैप करवा देता हूँ आपको, जिससे आपको ये चीज़ें याद रहे, ठीक है। तकनीक में वृद्धि हुई, ठीक है, तकनीक में वृद्धि हुई, प्राकृतिक संसाधनों की गुणवत्ता में सुधार हुआ, श्रम, जो श्रम शक्ति था वो उसका बेहतर उपयोग किया जाने लगा, ठीक है, व्यापार में उन्नति हुई, ठीक है, बड़े पैमाने पर निवेश किया गया, ठीक है, विज्ञान का प्रयोग किया गया, ठीक है, उत्पादन, उत्पादन में वृद्धि हुई, ठीक है, भौगोलिक उत्पादन की विशेषता में अलग अलग तरह की चीज़ों के उत्पादन किया जाने लगा, ठीक है, मुनाफे पे बड़ा जोर दिया जाने लगा, ठीक है, मुनाफे पे जोर दिया जाने लगा, तकनीक का व्यापक तौर पर उपयोग किया जाने लगा, ठीक है, नए तकनीकी खोज की जाने लगी। तो ये सारा पॉइंट्स का आप आंसर अगर लिखते हो, एक एक पॉइंट का अगर दो दो लाइन तीन तीन लाइन भी लिखोगे ना, तो अच्छा खासा आपको 500 वर्ड्स में आंसर मिल जाएगा इसका, और आप अच्छे से उसको एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है। अगले चैप्टर के अगले पेज की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे जो हमारा अगला जो क्वेश्चन बनता है यहाँ पे, अगला क्वेश्चन, छठा क्वेश्चन, अनोप अनौपनिवेशीकरण, ठीक है, औपनिवेशीकरण जो था ना उसका उल्टा, ठीक है, उपनिवेशीकरण का उल्टा से आप क्या समझते हैं? उल्टा से मतलब नहीं, मतलब अनौपनिवेशीकरण से अपनो उपनिवेशीकरण है, ठीक है, मैं पढ़ नहीं पा रहा इसको, मैं मतलब बोल नहीं पा रहा, प्रोनाउंस नहीं कर पाता हूँ मैं इसको, ठीक है, तो आप समझिएगा वहाँ पे थोड़ा सा, ठीक है। आपका कौन सा वर्ड है जो आप प्रोनाउंस नहीं कर पाते हो तो मुझे बताइएगा ज़रूर, ठीक है। तो मेरा वर्ड यही है, उपनिवेशीकरण तो बोलता हूँ पर ये थोड़ा सा अजीब वर्ड है। किन विभिन्न सिद्धांतों का परिप्रेक्ष्य द्वारा आप इसको समझने में मदद मिल सकती है ये, ठीक है। बच्चे भी सोच रहे होंगे यार कि ये टीचर क्या है जो पढ़ नहीं पा रहा है उसको बता रहा है, ठीक है। तो दिक्कत ये है दोस्तों कि कई बार टंग में प्रॉब्लम आती है जब आपकी मदर टंग बीच में आ जाती है, ठीक है, तो थोड़ी सी ये डाउट रहती है, ठीक है। तो इस वाले क्वेश्चन को फटाफट हम समझते हैं। छठा क्वेश्चन कि अनुपवेशीकरण जो आपका आएगा, औपनिवेशीकरण, अनुपनिवेशीकरण जो है उससे हम समझते क्या हैं और विभिन्न सैद्धांतिक परिप्रेक्ष्य क्या है, इसको समझने में कैसे मदद मिलता है, इसके बारे में बात करते हैं। तो 1932 में, ठीक है, 1932 में जर्मन विद्वान जो थे, ठीक है, मेरिटज करके, मेरिटज जूलियस बॉन, ठीक है, उन्होंने सबसे पहले वी औपनिवेशीकरण, ठीक है, वी औपनिवेशीकरण, वी औपनिवेशीकरण की बात कही थी, ठीक है, वी औपनिवेशीकरण का शब्द का इस्तेमाल किया था। ये जो आपका ये जो शब्द है ना, इसको आप रिप्लेस कर सकते हो वी औपनिवेशीकरण से, ठीक है। तो अगर जैसे मुझे ये बात शब्द कई बार पढ़ने में दिक्कत होता है या बोलने में दिक्कत होता है तो मैं क्या करता हूँ, इसकी जगह पे वी औपनिवेशीकरण बोलता हूँ, ठीक है, वी औपनिवेशीकरण, क्योंकि दोनों का मतलब सेम बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप इसकी बात करते हो, इसके परिप्रेक्ष्य की बात करते हो, अपने वी औपनिवेशीकरण होता क्या है, सबसे पहले इसको समझे तो जैसे उपनिवेशीकरण मतलब होता है किसी का गुलाम बनाना, ठीक है, किसी के राजनीतिक, सांस्कृतिक, आर्थिक तौर पर उस पर अपना अधिकार जमाना, ठीक है, उस पर अपना एक अधिकार जमा कर कब्जा करना। और वी औपनिवेशीकरण का मतलब होता है कि उससे मुक्ति पाना, उससे बाहर आना, उससे छुटकारा पाना। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हमारा भारत, उन्नीस सौ पैंतालीस सैंतालीस में जब हमारा भारत आज़ाद हुआ तो हमने क्या किया, वी औपनिवेशीकरण पाया। उपनिवेशीकरण से छुटकारा पाकर हमने वी औपनिवेशीकरण की लिस्ट में आ गए, ठीक है। पहले हमारा जो नाम लिया जाता था, किसमें लिया जाता था कि भैया भारत क्या है, उपनिवेशवाद है, किसका, ब्रिटेन का, ठीक है, पर उपनिवेशक है ब्रिटेन का, पर उसके बाद में क्या है, वी औपनिवेशक, मतलब वो हट चुका है, वहां से मुक्त हो चुका है, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे सबसे पहले आ जाता है राष्ट्रवादी दृष्टिकोण, ठीक है, जिसमें हम उपनिवेशिक सत्ता का अंत की बात करते हैं। भैया राष्ट्रवादी दृष्टिकोण का क्या मानना है, यहाँ पे अलग अलग सैद्धांतिक मतलब अलग अलग विचारों की हम बात करें, ठीक है। तो राष्ट्रवादी जो पहला है, राष्ट्रवादी का मानना है कि भैया उपनिवेशिक सत्ता का अंत होना चाहिए। जैसे हमारा सत्ता का उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें आज़ादी मिली तो उसका मेन कारण क्या था कि हमारे लोगों के अंदर में राष्ट्रवाद की भावना जागृत थी, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस हो, ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू हो, चाहे आपके हमारे गांधी जी हो, महात्मा गांधी जी हो, ठीक है। तो इन सभी के अंदर में क्या था कि राष्ट्रवाद की भावना थी कि भैया हमारा देश आज़ाद होना चाहिए, हमें आज़ाद देश के अंदर में रहना चाहिए। तो उसके कारण से ये सारी चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं।
अंतर्राष्ट्रीय संदर्भ में दृष्टिकोण की अगर हम बात करें, ठीक है, तो डब्ल्यू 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 कह रहा हूँ मैं, वर्ल्ड वॉर सेकंड, ठीक है, नए राष्ट्रों का उदय का कारण बना, ठीक है, क्योंकि जब वर्ल्ड वॉर सेकंड हो रहा था या वर्ल्ड वॉर फर्स्ट हुआ तो जो भी उपनिवेश थे, चाहे ब्रिटेन हो, फ्रांस हो, जिनके अंडर में कई सारे गुलाम देश थे, तो उनको बहुत सारी हानि हुई, ठीक है, और उन गुलाम देशों को संभाल पाना मुश्किल होता जा रहा था उनको, ठीक है, उन पर बहुत ज़्यादा खर्च करना पड़ रहा था, जिसके कारण से धीरे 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 कर करके वो जो गुलाम देश थे उनको छोड़ते हुए चले गए वो, ठीक है, और वो आज़ाद होने की जो मांग थी वो बढ़ती जा रही थी, इसके कारण से भी वो छोड़ते हुए चले गए। तीसरा यहाँ पे पॉइंट आ जाता है आपका साम्राज्यवाद की मजबूरी की दृष्टि से दृष्टिकोण, ठीक है, जैसे आप मान लो ब्रिटेन ने भारत को गुलाम बना रखा था, तो धीरे धीरे क्या हुआ, जब उनका खर्चा बढ़ने लगा, भारत संभल नहीं रहा था, भारत के अंदर में आज़ादी की मांग उठने लगी, ठीक है, और वो मांग आंदोलन से धीरे धीरे हिंसक बनता जा रहा था कई जगहों पे, तो उसके कारण से क्या हुआ, उनकी मजबूरी बन गई थी, तो उसके कारण से मजबूरी के कारण से वो छोड़ के जाने के लिए तैयार हुए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन यहाँ पे आपका बन जाता है, ठीक है, समझ में आता है। अगला क्वेश्चन आ जाता है शीत युद्ध का अर्थ क्या है और इसकी व्याख्या कीजिए और विश्व राजनीति पर इसका प्रभाव। देखो शीत युद्ध क्या होता है, तो शीत युद्ध का सिंपल सा डेफिनेशन क्या है, दो या दो से अधिक देशों के बीच में मस्तिष्क के द्वारा लड़ा गया युद्ध, ठीक है, बिना रक्त रंजिश के लड़ा गया युद्ध शीत युद्ध कहलाता है। मतलब क्या हो भैया, युद्ध तो हो रहा है पर मन से लड़ा जा रहा है बस। जैसे मैंने अभी एग्जांपल दिया था पीछे कि दो अंटियां हैं, वो अपने गेट पे खड़ी है, एक अंटी अपने गेट पे खड़ी है, और इधर से वो लड़ रही है, इधर से गाली दे रही है, इधर से वो चिल्ला रही है खूब, ठीक है, पर किसी का ना खून खराबा हुआ ही नहीं, तो वो कहलाता है शीत युद्ध। मतलब गर्मा गर्मी पूरी है पर युद्ध ना हो रहा भैया, तो वो शीत युद्ध कहलाता है, ठीक है। तो दो या दो से अधिक देशों के बीच में लड़ा जाने वाला युद्ध बिना रक्त रंजिश के युद्ध को हम शीत युद्ध कहते हैं। सिंपल सा डेफिनेशन आप इसको दे सकते हो। विश्व राजनीतिक में इसका प्रभाव क्या पड़ा, ये तो एक लाइन में दे दिया ना, तो दस दस नंबर का आपको अच्छे से एक्सप्लेन करना है, मैं आपको सिर्फ क्वेश्चन समझा रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। विश्व राजनीतिक में इसका प्रभाव क्या पड़ा, तो शीत युद्ध के कारण से क्या होता है कि सबसे पहले तो भैया विश्व के अंदर में दो ध्रुविता का उदय हो जाता है, ठीक है, दो ध्रुविता का उदय हुआ। उसके बाद में क्या होता है, दो नए विचारधारा का उदय हो जाता है, ठीक है, विचारधारा की होड़ लग जाती है, ठीक है, नए नए संगठनों का उदय होता है जिसमें नाटो जैसे संगठन हो जाते हैं, ठीक है, वार्सा पैक्ट जैसे संगठन आ जाते हैं, ठीक है, और परमाणु शक्ति के हथियारों की होड़ बढ़ जाती है, परमाणु शक्ति की होड़ बढ़ जाती है, ठीक है, आ, लोगों का मतलब परमाणु शक्ति और बढ़ती है, जो अपना सीमा विस्तार की ओर लोग बढ़ने लगते हैं, साम्राज्य विस्तार की ओर करने लगते हैं, ठीक है, आ, ये सारी चीज़ें रहती हैं जहाँ पे आप आप देखते हो शीत युद्ध के अंदर में, ठीक है। आप अगर शीत युद्ध को सही से पढ़ोगे तो बहुत सारे पॉइंट्स हैं, यहाँ पे मैं दो चार ही बता रहा हूँ आपको, पर बहुत सारे पॉइंट्स हैं, ठीक है। तो ये अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, तो यूरोप में शिक्षा का विकास, ठीक है, यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन आ जाता है, यूरोप में शिक्षा का विकास का विस्तार किस तरह से हुआ।
ठीक है, 19वीं सदी में यूरोप में शिक्षा का विकास का विस्तार, विकास तथा विस्तार पर टिप्पणी कीजिए। तो यहाँ पे आप देखोगे तो बौद्धिक और नैतिक शारीरिक शिक्षा की बात की गई। यूरोप के अंदर में किसकी बात की गई, तो बौद्धिक और नैतिक शारीरिक शिक्षा की बात की गई। साथ में बात की गई खेल के माध्यम से शिक्षा की बात की गई, जो आज के समय में बहुत ज़्यादा जरूरी है सभी बच्चों के लिए। ठीक है, यहाँ पे तीसरा पॉइंट आता है भाषा और विज्ञान के शिक्षा पर जोर देने की बात की गई। ठीक है, साथ साथ यहाँ पे मनोवैज्ञानिक और सैद्धांतिक शिक्षा की बात की गई। जर्मनी में शिक्षा का तीव्र विकास हुआ और मुक्त व्यापार, मुक्त शिक्षा की बात की गई। यहाँ पे फ्री में पढ़ाया जाए, इन सभी चीज़ों के पॉइंट्स के ऊपर में जोर दिया गया। ठीक है, समझ में आता है। जो नौवां क्वेश्चन है यहाँ पे विश्व इतिहास को समझने के लिए जनसंख्या के प्रारूप में परिवर्तन किस प्रकार से महत्वपूर्ण था, इस क्वेश्चन का आपको मिलेगा आंसर दिसंबर 2016 के अंदर में क्वेश्चन नंबर 10। ठीक है, इसको आप कर सकते हो वहां से। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, अगले हम अगले सेगमेंट की ओर। अगला जो सेगमेंट है हमारा वो हमारा जाता है जून 2018 का। ठीक है, अब हम 2018 पे आ चुके हैं और 2018 की शुरुआत करते हैं और हमारा टाइमिंग बच चुका है तीन बज के दो मिनट। चलिए टोटल हम मान लो मैंने साढ़े बारह, बारह पैंतालीस के करीब में बैठा था पढ़ाने के लिए आपको, और दो ढाई तीन घंटे होने वाले हैं, हो चुके हैं ऑलमोस्ट। ठीक है, तो बस अच्छे से आप समझो उस चीज़ों को, तब मज़ा आएगा। ठीक है, यहाँ पे पहला क्वेश्चन आ जाता है आपका, जिसका आंसर, पहला क्वेश्चन का आंसर जो है आपका आधुनिक विश्व में भली भली भांति प्रकार से पुनर्जागरण का महत्व का मूल्यांकन कीजिए। इसका आंसर आपको मिलेगा जून 2017 के अंदर में क्वेश्चन नंबर एक। ठीक है, अब दूसरा क्वेश्चन हम देखते हैं, राज्य के विषय में विभिन्न विभिन्न विचार विचारों का उल्लेख कीजिए। तो इसका जो आंसर आपको मिलेगा दोस्तों, आपको मिलेगा जून 2017 के अंदर में क्वेश्चन नंबर दो। ठीक है, राष्ट्रवाद की परिभाषा दीजिए, राष्ट्रवाद का उदय और इसका व्याख्या कीजिए। दोस्तों इसका जो आंसर मिलेगा आपको जून 2017 के अंदर में क्वेश्चन नंबर पाँच। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है यहाँ पे सामंतवाद। सामंतवाद से पूंजीवादी संक्रमण के विषय में विभिन्न विभिन्न वाद विवादों का परिप्रेक्ष्य कीजिए। ठीक है, यहाँ पे सामंतवाद और पूंजीवाद का संक्रमण बताना है कि सामंतवाद से पूंजीवाद में किस तरह से संक्रमण हुआ, ठीक है, किस तरह से फैलाव हुआ, विस्तार हुआ, एक से दूसरे में ट्रांसफर कैसे हुआ, उसके बारे में बताना है। तो यहाँ पे जो सबसे प्रमुख विचारक देखोगे आप इसके, ठीक है, तो यहाँ पे प्रमुख विचारक के तौर पर आते हैं रॉबर्ट ओवन, ठीक है, रॉबर्ट ओवन, सेंट साइमन, चार्ल्स, और अगले विचारक आते हैं हमारे चार्ल्स, ठीक है। तो ये नाम आपको याद रखने, ये विचारक हैं जहाँ पे जिन्होंने सामंतवाद से पूंजीवादी के और बढ़ने का पूरा वहाँ पे बताया है, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे क्या किस तरह से होता है, तो मजदूरों की दशा देखकर हृदय भर आया इनका, ठीक है। जैसे जो सामंतवाद जो, जो लोग थे वहाँ पे मजदूरों की सामंतवाद से पूंजीवादी के संक्रमण, ठीक है। जैसे जो सामंतवाद, जैसे मान लो यूएसएसआर, यूएसएसआर में क्या हुआ, सामंतवादी व्यवस्था थी, पर टाइम के साथ साथ क्या हुआ, जब वो पतन हुआ उनका उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है, तो उसका रसिया उभर कर आया सामने, और रसिया में क्या हुआ, पूंजीवादी व्यवस्था अपना ली गई। रीज़न क्या था, तो रीज़न यहाँ पे जो मैं बता रहा हूँ वो रीज़न था, ठीक है। देखो यहाँ पे मजदूरों की दशा बहुत ज़्यादा खराब थी, ठीक है, मजदूरों की दशा बहुत ज़्यादा खराब होती चली गई, जिसके कारण से वो साम्यवाद से, सामंतवाद से पूंजीवाद की ओर जाने लगे, ठीक है। पूंजीवादी में कटु आलोचक थे, कई सारे जो विचारक थे वो पूंजीवाद के कटु आलोचक थे, फिर भी उन्होंने पूंजीवाद को अपनाया। अलगाव बढ़ता जा रहा था, पूंजीवाद के कारण से अलगाव बढ़ता जा रहा था, ठीक है, अस्थिरता बढ़ रही थी, ठीक है, आर्थिक समानता बढ़ता चला जा रहा था, ठीक है, लोकतंत्र में विरोधी, लोकतंत्र का विरोधी माना जाने लगा, ठीक है, मानव अधिकारों के लिए क्षति माना गया कि मानव अधिकार नहीं मिल पाएंगे, इससे मानव अधिकारों का क्षति हो रहा है, ठीक है, ये देखा गया, ठीक है। संसाधनों को अल्प विकसित माना गया, संसाधन का पूरी तरह से विकसित नहीं हो रहा था, अल्प यूज माना गया, अधूरा उपयोग माना जा रहा था संसाधनों का। पूंजीपतियों के माध्यम से अत्यधिक प्रतिस्पर्धा बढ़ वृद्धि हो रही थी, ये सारा पूंजीवादी के अंदर में था, और इसको देखते हुए सामंतवाद से पूंजीवादी में संक्रमण हुआ, ठीक है, समझ में आता है। <clears throat> यहाँ पे अगला क्वेश्चन हमारा आता है दोस्तों, अगला क्वेश्चन हम छठे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। छठा क्वेश्चन हमें आ जाता है हमारा बीसवीं शताब्दी के अंदर में अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा की हम बात करते हैं। अभी वाला क्वेश्चन मैंने अभी थोड़े से पहले करवाया था, पीछे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे इसका आंसर मिलेगा आपको जून 2016 के अंदर में, क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर में, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स। अगला हमारा जो क्वेश्चन बन जाता है दोस्तों यहाँ पे नई राजनीतिक व्यवस्था, वो यूरोप की नई राजनीतिक सांस्कृतिक उदय के ऊपर में फ्रांसीसी क्रांति को लेकर यहाँ पे क्वेश्चन बनता है। तो यहाँ पे फ्रांसीसी क्रांति की जो शुरुआत होती है दोस्तों सत्रह सौ चौरासी में माना जाता है, ठीक है, सत्रह सौ चौरासी में इसकी शुरुआत हो जाती है, जिसमें इनकी जो मेन मोटिव होता है स्वतंत्रता, समानता और बंधुता के बारे में बात करते हैं। ये इनका क्रांतिकारी नारा था, समान, स्वतंत्रता, समानता और बंधुता, ठीक है। इन्होंने उदारवाद और जनतंत्र के बारे में लेकर ये क्रांतिकारी शुरुआत करी, ठीक है, राष्ट्रवाद की भावना को जनजागृत किया, ठीक है, नई राजनीतिक सांस्कृतिक उदय हुआ, ठीक है। आ, न्याय, इच्छा शक्ति और पर, न्याय, इच्छा शक्ति और तर्कता के ऊपर में जोर दिया इन्होंने, ठीक है। इन्होंने दक्षिण वामपंथी, दक्षिणपंथी और वामपंथी प्रतिस्पर्धा का जन्म हुआ यहाँ पर, ठीक है। और राष्ट्रवाद के अंदर में संप्रभुता का उदय हुआ, ये सारे कुछ यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो प्रभाव किस प्रकार से प्रभाव पड़ा है, यहाँ पर प्रभावों की अगर आप चर्चा करोगे फ्रांस वाले का, तो यहाँ पे पॉइंट्स में बताऊँ आपको तो राष्ट्रवाद और संप्रभुत्ता पहला पॉइंट यहाँ पे आ जाता है, राष्ट्रवाद और संप्रभुत्ता। दूसरा पॉइंट आ जाता है यहाँ पर जनमत संग्रह के आधार पर सर्वसत्तावादी, सर्वसत्तावाद, ठीक है, जनमत संग्रह के आधार पर सर्वसत्तावाद। तीसरा पॉइंट आ जाता है फ्रांसीसी क्रांति और समाजवादी विचारधारा। और अगला पॉइंट आ जाता है आपका सांस्कृतिक विरासत। और पांचवा पॉइंट बनता है क्रांति और जेंडर, ठीक है। इन पांच पॉइंटों के ऊपर में प्रभाव पूरा देखने के लिए मिलता है आपको फ्रांसीसी क्रांति का, ठीक है। तो आप इसको एक बार दोबारा सुनना, ठीक है, रिपीट करना, ठीक है, फिर उसको आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, समझ में आता है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, आठवां क्वेश्चन आपका आ जाता है, ज्ञान के क्षेत्र में क्रांति के क्रांति ने आधुनिक विश्व को किस प्रकार से प्रभावित किया, किस प्रकार से ज्ञान के क्षेत्र को प्रभावित किया। तो प्रतिस्पर्धा की शुरुआत हुई, कंपटीशन बढ़ा, ज्ञान प्राप्ति के लिए परंपरागत तरीकों पर जोर दिया गया, ठीक है, तकनीक की मदद ली गई, ज्ञान में वृद्धि हुई, तकनीक का इस्तेमाल किया गया, कुशल शिक्षक की जरूरत पड़ी और तकनीक के लिए प्रिंटिंग का विकास किया गया, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन अभी मैंने पीछे करवाया था पर मैं दोबारा बताया, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला आंसर भी कंप्लीट हो जाता है। नौवां क्वेश्चन, जनसंख्या जनसंख्यिकी परिवर्तन के लिए विभिन्न मतों का वितरण कीजिए, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन आपको मिलेगा दिसंबर, अभी मैंने पीछे इसको दोबारा बताया था, दिसंबर 2016 के अंदर में क्वेश्चन नंबर 10, ठीक है, यहाँ से आप इसको कर सकते हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों फटाफट। अगला क्वेश्चन आ जाता है आपका दिसंबर 2018 का क्वेश्चन पेपर हमने ले लिया, इसको हम सॉल्व करते हैं फटाफट। दिसंबर 2018 के क्वेश्चन पेपर के अंदर में जो पहला क्वेश्चन है वो आपका दो से तीन बार रिपीट हो चुका है, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा दिसंबर 2017 का क्वेश्चन पेपर उठा लो, 2017 के अंदर में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, या फिर आप दिसंबर 2016 का भी क्वेश्चन पेपर उठाओगे उसके अंदर में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में आपको इसका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे अगला क्वेश्चन आ जाता है, आधुनिक समाज को परिभाषित कीजिए और सामाजिक संरचना में नए तत्वों की व्याख्या कीजिए। तो आधुनिक समाज है क्या, क्या है क्या, तो यहाँ पे आधुनिक समाज में आ जाता है औद्योगिकरण का आरंभ होना, ठीक है, सामाजिक संरचना का मूलभूत इकाई व्यक्तिगत इकाई हो जाना, ठीक है, औद्योगिक औद्योगिक में विस्तार, उद्योग में विस्तार होना, ठीक है, उद्योग में विस्तार होना, उत्पादन में वृद्धि होना, ठीक है, विनिमय विस्तार होना, ठीक है, विनिमय का विस्तार होना, यहाँ पे पॉइंट बनता है। मुद्रा प्रणाली, ठीक है, मुद्रा प्रणाली यहाँ पे अगला पॉइंट बन जाता है। व्यापार शहरीकरण में तेजी आना, ठीक है, व्यापार और शहरीकरण में तेजी आना, जनसंख्या में वृद्धि, जनसंख्या में वृद्धि ये देखा जाना, मृत्यु दर में कमी, जन्म दर में, जन्म दर पहले की तरह बनी रहना, ठीक है, व्यक्तिवाद को बढ़ावा देना, नई उत्पादन प्रणाली। देखो क्वेश्चन यहाँ पे पूछता है आधुनिक समाज को परिभाषित करने के लिए, आधुनिक समाज मतलब आज का जो करंट समाज है वो किस प्रकार का है, तो वहाँ पे हमने ये सारे पॉइंट्स का आंसर हम यहाँ पे बताएंगे, ठीक है, समझ में आता है। तो ये क्वेश्चन पूरा बनता है आपका यहाँ पर। तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं यहाँ पर इस वाले चैप्टर, इस वाले क्वेश्चन पेपर के अंदर में। तीसरा क्वेश्चन आपका आएगा लोकतांत्रिकरण की ऐतिहासिक प्रक्रिया पर निबंध लिखिए। लोकतांत्रिकरण मतलब किस तरह से लोकतंत्र का उदय हो रहा था, लोकतांत्रिकरण का ऐतिहासिक प्रक्रिया क्या था, इसके बारे में हमें बताना है। तो यहाँ पे जो पॉइंट्स बनता है इसको हम यहाँ पे इधर देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाता है औद्योगिक का विकास। ऑलमोस्ट पता है दोस्तों इस वाले पूरे बुक के अंदर में MHI-02 में जो क्वेश्चंस बनते हैं वो सेम क्वेश्चंस बनते हैं, सेम आंसर बनते हैं ऑलमोस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाता है औद्योगिक विकास पहला पॉइंट, दूसरा यहाँ पे आ जाता है पूंजीवाद का विकास, तीसरा यहाँ पे आ जाता है आपका क्रांतियों का आरंभ, ठीक है। लोकतांत्रिक का मतलब ऐतिहासिक प्रक्रिया क्या आ रहा है लोकतांत्रिकरण का, उसका बता रहा हूँ। तो औद्योगिकरण का विकास हुआ उसके कारण से लोकतंत्र आया, पूंजीवाद का विकास हुआ उसके कारण से लोकतंत्र आया, क्रांति कई सारी आरंभ हुई उसके कारण से लोकतंत्र आया, ठीक है। तो ये सारे चीज़ें रहती हैं। साथ साथ में हम यहाँ पे देखते हैं अगला, अधिकांश अधिकारों की मांग किया जाना, मजदूर वर्गों का संघर्ष, मजदूर वर्ग जैसे जैसे संघर्ष कर रहा था उस तरह लोकतंत्र की मांग बढ़ती जा रही थी, सुरक्षा की भावना जागृत होना, ठीक है, सैन्य टकराव, आपस में सैन्य टकराव के कारण से लोकतंत्र का जन्म हुआ, ठीक है, लोकतांत्रिकरण का जन्म हुआ। समाजवाद में संगठित समाज को संगठित समाज का संगठन संगठित होना, लोकतंत्र का जन्म हुआ, ठीक है। उसके बाद में प्रजातांत्रिक व्यवस्था शक्तिशाली हुई, इसके कारण से लोकतंत्र का जन्म हुआ, ठीक है। साक्षरता का विकास हुआ, लोग ज़्यादा पढ़ लिख रहे थे उसके कारण से लोकतंत्र का जन्म की मांग उठी, ठीक है। और संचार और परिप्रेक्ष्य का विकास हुआ, उसके कारण से लोकतंत्र का, लोकतांत्रिकरण की ऐतिहासिक प्रक्रिया का हम देखने के लिए मिलता है। ये सारे कारण यहाँ पर देखते हैं, ठीक है, समझ में आता है ये। अगला क्वेश्चन आ जाता है आपका साम्राज्यवाद का, चौथा क्वेश्चन नंबर चार, साम्राज्यवाद के विकास और विभिन्न चरणों की व्याख्या कीजिए। साम्राज्यवाद का जो क्वेश्चन है आपको दोस्तों ये मिल जाएगा आपको जून 2016 के अंदर में क्वेश्चन नंबर तीन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीन में करवा चुका हूं, तो इसको वहां पे आप देख सकते हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। अभी यहाँ पे छठा क्वेश्चन हमारा आ जाता है औपनिवेशिक और गुटनिरपेक्ष वाला आपका यहाँ पे क्वेश्चन बनता है, औपनिवेशिकरण तथा गुटनिरपेक्ष आंदोलन का। तो जो औपनिवेशिकरण का क्वेश्चन है आपको मिल जाएगा दिसंबर 2017 के अंदर में। तो आपको यहाँ पे दो क्वेश्चन को मिलाकर करना है। दिसंबर 2017 वाले में से हम क्या करेंगे, क्वेश्चन नंबर छः में से औपनिवेशिकरण वाला कर लेंगे, और गुटनिरपेक्ष वाले के लिए हम क्या करेंगे, जून 2016 का हम क्वेश्चन पेपर लेंगे, 2016 के क्वेश्चन पेपर में से हम क्या करेंगे, क्वेश्चन नंबर सात कर देंगे। तो दोनों को जब मिलाकर आप करोगे ना तो एक आंसर बन जाएगा और ये क्वेश्चन आपका छठा सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, सातवां क्वेश्चन नंबर, रूस में समाजवादी आंदोलन का उदय, ठीक है, रूस में समाजवादी आंदोलन का उदय, इसका क्वेश्चन मैं करवा चुका हूं, तो आप इसको मिलोगे जून के अंदर में चले जाओ, 2017 का आप क्वेश्चन पेपर ले लो और उसके अंदर में क्वेश्चन नंबर आठ के अंदर में इसका आंसर मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखते हैं, आठवां क्वेश्चन, बीसवीं शताब्दी के अंदर में प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी के प्रमुख आविष्कारों की चर्चा कीजिए, कौन कौन से आविष्कार हुए। तो इस वाले क्वेश्चन के अंदर में दोस्तों आपको खुद कर, करना है, सेल्फ पढ़ना है। इसके अंदर में नॉर्मली क्या है, आविष्कारों की बात करता है, किस तरह से मैं थोड़ा सा बता देता हूँ आपको। तो जैसे देखो 1750 के अंदर में, मतलब 1750 से लेकर 1770 तक के औद्योगिक क्रांति का प्रारंभ का काल टाइम पीरियड माना जाता है, 1750 से लेकर 1770 तक, ठीक है। ये पूरा जो टाइम पीरियड था औद्योगिक क्रांति का टाइम पीरियड के तौर पे देखा गया, ठीक है, मतलब उस समय शुरुआत हो रही थी इस टाइम पीरियड पे, ठीक है। देखो 1769 के अंदर में जेम्स वॉट के द्वारा, ठीक है, जेम्स वॉट के द्वारा कंडेंसर का शुरुआत बनाया गया, कंडेंसर का आविष्कार किया गया, कंडेंसर, ठीक है। उसी तरह 1802 में, ठीक है, 1802 में रिचर्ड रिचर्ड के द्वारा रिचर्ड के द्वारा भाप इंजन की खोज की गई, ठीक है, भाप इंजन बनाया गया, उच्च तो उच्चतर भाप इंजन की खोज की गई। उसी तरह उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक है, उन्नीस सौ चौरासी में चौरासी में चार्ल्स के द्वारा, ठीक है, चार्ल्स के द्वारा विद्युत ऊर्जा संबंधित खोज की गई, ठीक है। तो आपको इस क्वेश्चन के अंदर में इसी तरह का ना जो अलग अलग खोज हुए उसके आधार पर आपको यहाँ पर क्वेश्चन का आंसर बताना है, ठीक है। तो इसको आप खुद भी करोगे तो भी आपको अच्छे से कर पाओगे, समझ में आता है। अगले हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे अगला जो हमारा क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों, अगला क्वेश्चन जून 2019 से हम ले लेते हैं। तो यहाँ पे जून 2019 से जो हम अगला क्वेश्चन कर रहे हैं, तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन बनता है पुनर्जागरण के आधुनिक विश्व का निर्माण और उत्पन्न स्थितियाँ, ठीक है। यहाँ पे किस तरह से आयाम थे, विभिन्न आयाम पुनर्जागरण के उत्पन्न होने का, उसको लेकर, ठीक है। तो यहाँ पे आयाम कौन कौन से है, पहले तो ये पुनर्जागरण वाला क्वेश्चन पहले करवा चुके हैं, तो पीछे का कोई भी क्वेश्चन पर उठाकर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जितने भी हैं ऑलमोस्ट पुनर्जागरण का ही मिलता है आपको, तो आप वहाँ से कर सकते हो उसका थोड़ा सा बेसिस। और उसके अंदर में आयाम जो मिलेंगे तीन चार आयाम यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलते हैं। तो फर्स्ट आयाम हो जाता है यहाँ पे मानवतावाद, ठीक है, मानवतावाद। दूसरा यहाँ पे आयाम हम लेके चलते हैं नई शिक्षा, ठीक है। तीसरा आयाम यहाँ पे हम ले लेते हैं छपाई। चौथा आयाम यहाँ पे ले लेते हैं हम धर्मनिरपेक्षता, ठीक है, धर्मनिरपेक्षता। तो यहाँ पे चार आयाम हो जाते हैं, इन चार आयाम को आप एक्सप्लेन करोगे तो आपका इसका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन आपका आ जाता है, अठारहवीं शताब्दी उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर में आधुनिकता की प्रक्रिया के अंदर में किस प्रकार के नई सामाजिक संस्थाओं का उदय हुआ। ठीक है, तो यहाँ पे जो नई सामाजिक प्रक्रिया का उदय हुआ इसके अंदर में आपका आंसर मिल जाएगा आपको दिसंबर 2018 का क्वेश्चन पेपर खोलिए, उसके अंदर में क्वेश्चन नंबर दो में इसका आंसर मिल जाएगा। राष्ट्र और राष्ट्रवाद के विभिन्न व्यापक आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए, इसका जो आंसर है दोस्तों आपको मिल जाएगा जून 2018 के क्वेश्चन पेपर खोलिए, ठीक है, और क्वेश्चन पेपर के अंदर में क्वेश्चन नंबर तीन, इसमें आंसर आपको मिल जाएगा। या फिर आप जून 2017 का क्वेश्चन पेपर लीजिए और उसके अंदर में आपको क्वेश्चन नंबर पाँच में इसका आंसर मिल जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आ जाता है व्यापारिक पूंजीवाद की मूलभूत विशेषताएं बताइए, तो इसका भी आंसर आपको मिल जाएगा दिसंबर 2017 के क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन नंबर चार में, या फिर जून 2017 के क्वेश्चन पेपर में। ठीक है, जून 2017 के क्वेश्चन पेपर क्वेश्चन नंबर चार, यहाँ पे इसका आंसर मिल जाएगा। अगला हम देखते हैं, अगला यहाँ पे छठा क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों। छठा क्वेश्चन आता है आपका साम्राज्यवाद का। साम्राज्यवाद के विभिन्न सिद्धांतों की विवेचना कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे विभिन्न सिद्धांतों का विवेचना करने की बात कर रहा है, तो यहाँ पर आपका जो छठा क्वेश्चन है, छठा क्वेश्चन का आंसर आपको जून 2016 के अंदर में, जून 2016 के अंदर में क्वेश्चन नंबर तीन में आपका इसका आंसर मिल जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आठ की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, उन्नीस सौ सत्रह की समाजवादी क्रांति की सफलता के कारणों की विश्लेषण कीजिए। तो इसका क्वेश्चन नंबर आठ का जो आंसर है वो आपको मिलेगा दिसंबर 2018 के अंदर में, इसका आंसर मिलेगा क्वेश्चन नंबर सात के अंदर में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सात अगर आप इसको करते हो तो यहाँ पर इसका आंसर आपको मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन जो है आपका सीमित युद्ध, आधुनिक युद्ध और संपूर्ण युद्ध का, ठीक है, इसका मैंने अभी संपूर्ण युद्ध वाला करवाया था। ठीक है, तो इसका आपको आंसर मिलेगा दिसंबर 2016 का आप क्वेश्चन पेपर उठाइए, उसके अंदर में क्वेश्चन नंबर नाइन में इसका आंसर मैं करवा चुका हूँ। ठीक है, अगला हम बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन आपका आ जाता है जून 2020 के क्वेश्चन पेपर से। ठीक है, हम 2020 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं फटाफट। 2020 का पहला क्वेश्चन बन जाता है आपका औपनिवेशीकरण, औद्योगिकरण और समाजवादी प्रक्रिया का प्रक्रिया के रूप में एक टिप्पणी कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे जो इसका क्वेश्चन बनता है आपका जून 2016 के क्वेश्चन पेपर में ये क्वेश्चन आया हुआ है। ठीक है, जून 2016 के क्वेश्चन पेपर से ये क्वेश्चन उठा है, तो यहाँ से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। अगला क्वेश्चन हैगा आधुनिक विश्व में निर्माण में प्रबोधन युग का प्रबोधन ने क्या योगदान दिया। अभी हमने इस पहला क्वेश्चन इसका किया था, सबसे पहला क्वेश्चन वीडियो का ये था। ठीक है, तो उसका आंसर आपको मिल जाएगा जून 2016 के क्वेश्चन पेपर फर्स्ट में, पहला क्वेश्चन ही यही है। ठीक है, उसके बाद में आप देखोगे तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे हैगा साम्राज्यवाद का। थोड़ा सा मैं नीचे कर लेता हूँ स्लाइड को जिससे आपको दिखे, ठीक है, थोड़ा ज़्यादा नीचे हो गया। हाँ देखो यहाँ पे अगला क्वेश्चन आता है साम्राज्यवाद का, किन परिस्थितियों में समझा जा सकता है साम्राज्यवाद को, व्याख्या किया जा सकता है। तो इसका जो आंसर है आपको जून 2016 के अंदर में क्वेश्चन नंबर सिक्स में इसका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो हमारा आएगा कल्याणकारी राज्य का आएगा, ठीक है। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कल्याणकारी राज्य की परिभाषित कीजिए और अंग्रेजी और जापानी कल्याणकारी राज्य की तुलना कीजिए आपस में, ठीक है। यहाँ पे ये क्वेश्चन बन जाता है। तो इसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पे कल्याणकारी राज्य होता क्या है, सबसे पहले अगर ये समझ लोगे तो आपको दिक्कत नहीं होगा। कल्याणकारी राज्य मतलब ना एक ऐसा राज्य जो सबकी भावनाओं को सुने, ठीक है, सबको फुलफिल करे, ठीक है। आज के आधिकारिक समान वितरण, मतलब सभी का समान तरीके से ना वितरण हो, सबका समान तरीके से भागीदारी मिले, सबका समान अधिकार मिले, उसको हम कल्याणकारी राज्य कहते हैं। एक मतलब मान लो, मतलब होता है ना आदर्श बच्चा, घर के अंदर में, आपकी गली के मोहल्ले के अंदर में मम्मी पापा, आपके मम्मी पापा के लिए आपके पड़ोसी का जो बच्चा होता है वो आदर्श बच्चा होता है कि जो उनके घर को फुलफिल करता है। जैसे मेरे घर में क्या है, मैं अपने घर का बताता हूँ, आपके घर का मुझे मतलब नॉर्मली, ठीक है। जैसे मेरे घर में क्या है, मेरी मॉम क्या करती हैं, जैसे वो उनकी एक फ्रेंड है तो वो हमेशा एग्जांपल देंगे कि यार देखो उनका लड़का है वो घर का काम कर रहा होता है, तुम तो दिन भर अपने रूम में घुसे हो, दिन भर तुम क्या कर रहे हो, फ़ोन यूज़ कर रहे हो, दिन भर क्या कर रहे हो, फ़ोन में बात कर रहे हो। वो उनका लड़का क्या कर रहा होता है, कभी भी जाओ घर पे तो वो चाय बना देता है, कभी भी जाओ घर पर तो देखो तो वो कभी कपड़े धो रहा है, कभी कुछ कर रहा है। तो ये जो लड़का है ना, मेरी मम्मी के लिए क्या है, वो आदर्श हैगा, कल्याणकारी राज्य की तरह वो एग्जाम्पल सेट करता है, जहाँ पे मतलब सभी के डिजायर्स को फुलफिल करता है, ठीक है। तो ये इस एग्जाम्पल से समझ सकते हो। तो इसका जो आंसर है, कई सारे विचारक यहाँ पे आ जाते हैं, जिसमें कैंट, गार्नर, ठीक है, डॉक्टर अब्राहम, इन सब ने अलग अलग विचारकों ने अलग अलग बात कही। जैसे कैंट कहते हैं कि जो नागरिकों के लिए अधिक से अधिक सामाजिक सुविधा प्रदान करे, ठीक है, वो कल्याणकारी राज्य कहलाता है। कैंट का क्या कहना था कि भैया ऐसा राज्य जो नागरिकों के लिए अधिक से अधिक सुविधा प्रदान करे, कल्याणकारी राज्य कहलाता है, ठीक है। गार्डनर का कहना था कि राज्य के लिए राष्ट्रीय जीवन, धन तथा जीवन के भौगोलिक, भौतिक तथा नैतिक स्तर की विकास करना, मतलब नैतिक स्तर पर विकास करना, नैतिक मतलब क्या, एक अच्छे से मान मर्यादा के साथ में विकास करना, वो भैया सभी को विकास हो, समान विकास हो, उसको हम कल्याणकारी राज्य कहते हैं। वहीं पे डॉक्टर अब्राहिम कहते हैं कि कल्याणकारी राज्य वह राज्य है जो अपनी आर्थिक व्यवस्था का संचालन आय के अधिकाधिक समान वितरण के उद्देश्य से करे। मतलब आय का समान वितरण मतलब क्या, जितना मुझे मिल रहा है उतना ही मुकेश अंबानी को मिले और उतना ही मुकेश अंबानी के लड़के को मिले, ठीक है, वो आय का समान वितरण हुआ, उसको हम कल्याणकारी राज्य कहते हैं, ठीक है। तो ये हो जाता है। यहाँ पे दो कॉन्सेप्ट आ जाते हैं, अंग्रेजी और जापानी कल्याणकारी राज्य का, ठीक है। तो इसको आपको खुद करना है, थोड़ा सा आपको खुद यहाँ पे दिमाग लगाना है। अगला हम पॉइंट की ओर बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला हमारा जाता है यहाँ पर क्वेश्चन गुट निरपेक्ष आंदोलन के ऊपर में टिप्पणी लिखने के लिए ऊपर में आ जाता है, ठीक है। तो इस वाले क्वेश्चन का आंसर तो हम पहले ही कर चुके हैं, तो इसका क्वेश्चन का आंसर आपको मिल जाएगा जून के अंदर में 2016 के अंदर में आप चले जाइए, वहाँ पे क्वेश्चन नंबर सात में इसका आंसर आपको मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन आ जाता है जनांकीय और सामाजिक आर्थिक परिवर्तनों के बीच में संबंधों की विश्लेषण कीजिए। तो इसका आंसर आपको मिलेगा दिसंबर 2016 के अंदर में, ठीक है, दिसंबर 2016 के अंदर में क्वेश्चन नंबर 10 के अंदर में इसका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ जाता है यहाँ पर आठवां क्वेश्चन, यूरोप में विकसित उपभोक्तावादी आंदोलन, ठीक है। उपभोक्ता मतलब मतलब क्या होता है कि जो उपभोग कर रहे हैं उसका आंदोलन का उपभोग कर रहे हैं उसके बारे में, ठीक है। तो उपभोक्तावादी आंदोलन का जो क्वेश्चन का आंसर है आपको मिल जाएगा दिसंबर 2018 के अंदर में क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है। उपभोक्तावादी मतलब क्या होता है कि जो चीज़ों का उपभोग कर रहे हैं, जैसे मैंने वीडियो बनाया, आपने उसको पढ़ा, वीडियो को लाइक किया, शेयर किया, ठीक है, व्यूज़ अच्छे आए इस पर, ठीक है, रिस्पॉन्स अच्छा आया आप सभी बच्चों का, फिर मैं अगला चैप्टर की अगले बुक की वीडियो बनाऊंगा। तो आपने इस वीडियो को क्या किया, उपभोग किया। उसी तरह से किसी समाज के अंदर में किस तरह से उपभोग कर रहा है, ठीक है, उसके बारे में बात करते हैं। और यूरोप में उपभोग का मतलब ये है कि जब यूरोप के अंदर में औद्योगिक क्रांति आई तो नई नई तकनीक आई, उसका उपयोग बढ़ने लगा, ठीक है। तो उपभोग बढ़ने लगा तो उसको लेकर कई तरह के रूल रेगुलेशन बनाए गए, ठीक है। तो वहाँ पे आंदोलन चलाया गया, उपभोक्तावादी आंदोलन के कारण से उसको कहते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो ये यहाँ पर ये वाला सेगमेंट खत्म होता है। अगला हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे अगला क्वेश्चन आ जाता है फरवरी 2021 के क्वेश्चन पेपर से, ठीक है, फरवरी 2021 का क्वेश्चन पेपर। अब यहाँ पे हमारे पास सिर्फ दो क्वेश्चन पेपर रह जाते हैं। दो क्वेश्चन पेपर को करने के बाद यहाँ पे आपका वीडियो आज वाला खत्म हो जाएगा, ठीक है। किस प्रकार से पुनर्जागरण ने यूरोप में नई संस्कृति का उदय हुआ, ठीक है, पुनर्जागरण के कारण से किस प्रकार से यूरोप में नई संस्कृति का उदय हुआ, ये पहला क्वेश्चन बनता है इसका 2021 फरवरी का, जिसका आंसर आपको मिल जाएगा जून 2019 के क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में, या फिर 2017 के क्वेश्चन नंबर ले लो उसको भी जून का, उसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के अंदर में इसका आंसर मिल जाएगा। आधुनिकता की प्रक्रिया के फलस्वरूप उत्पन्न आधुनिक समाज की प्रमुख विशेषताओं की विवेचना कीजिए। आधुनिक समाज वाला जो क्वेश्चन है ये आपको मिलेगा दिसंबर 2018 के अंदर में, ठीक है, 2018 के अंदर में इसका क्वेश्चन का आंसर मिलेगा क्वेश्चन नंबर दो में, ठीक है। उसके बाद में राष्ट्रवाद क्या है, ठीक है, राष्ट्रवाद क्या है और आधुनिक विश्व में राष्ट्रवाद के उदय का टिप्पणी लिखिए। इसका जो आंसर है दोस्तों आपको मिलेगा जून 2018 के अंदर में क्वेश्चन नंबर तीन, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे आता है इक्कीसवीं सदी, ठीक है, इक्कीसवीं सदी के आरंभ में जनतंत्र की समक्ष चुनौतियां, कौन कौन सी चुनौतियां थी जनतंत्र के समक्ष में, ठीक है। तो आ जाता है सतत विकास का, ठीक है, सतत विकास की चुनौतियां थी, ठीक है, सतत विकास की चुनौतियां थी। साक्षरता विकास की चुनौतियां थी, साक्षरता की चुनौतियां थी, ठीक है, साक्षरता मतलब पढ़ना लिखना। शांति बनाए रखने की चुनौतियां थी, ठीक है, आ, समान अधिकार की चुनौतियां थी, सभी लोगों को समान अधिकार मिले, ठीक है। उसके बाद में आर्थिक विकास की चुनौतियां थी, महामारी से निपटने की चुनौतियां थी, जैसे अभी कोरोना आया, और ये जो टाइम पीरियड पूछ रहा है ना इक्कीसवीं, ये इसी वाले का पूछ रहा है, महामारी जो अभी कोरोना आया, इसका भी आप बता सकते हो। स्वास्थ्य सुविधा को बनाए रखने की चुनौती थी, मृत्यु दर को कम करने की चुनौती थी, तो मतलब बहुत सारी। आज के समय में आपको क्या लगता है कौन कौन सी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है जनतंत्र के सामने, ठीक है, कौन कौन सी चुनौतियां हैं देशों के सामने जनतंत्र को लेकर, उसको आप बता सकते हो। तो यहाँ पर ये इसका आंसर बन जाएगा, ठीक है, समझ में आता है, तो ये इसका आंसर होता है। अगले हम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो आपका आता है यहाँ पर छठा क्वेश्चन, ठीक है, आधुनिक विश्व में राज्य व्यवस्था के लिए फ्रांसीसी क्रांति की बात करता है। यहाँ पे फ्रांसीसी क्रांति वाला जो क्वेश्चन है आपका वो जून 2018 में मैंने करवा रखा है इसको, ठीक है। तो जो 2018 का क्वेश्चन पेपर निकालिए, वहाँ पे क्वेश्चन नंबर आप चले जाइए सेवन में, वहाँ पे आपको इसका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात की हम बात करते हैं तो बीसवीं सदी के अंदर में अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा की प्रकृति की व्याख्या कीजिए। तो इसका जो आंसर है आपका जून 2018 के अंदर में इसका क्वेश्चन नंबर सात में मैंने इसको भी करवा रखा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात में ये दोनों मतलब यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा वाला यहाँ पे मिल जाएगा आपको, ठीक है, यहाँ पे इसका आंसर मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन की अगर हम बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर आठ है, ज्ञान के क्षेत्र में क्रांतियों ने आधुनिक विश्व को किस प्रकार से प्रभावित किया, ठीक है, क्रांतियों ने आप किस प्रकार से प्रभावित किया। तो इसका जो आंसर है आपका जून 2016 के क्वेश्चन पेपर में, ठीक है, जून 2016 के क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन नंबर आठ में इसका आंसर मिलेगा, ठीक है। या फिर दो हज़ार दो हज़ार अठारह के क्वेश्चन पेपर में दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन पेपर भी लेते हैं जून का, ठीक है, 2018 का तो उसमें भी क्वेश्चन नंबर एट में इसका आंसर आपको मिल जाएगा। ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पर फरवरी 2021 वाला ये वाला चैप्टर खत्म होता है और हम लास्ट क्वेश्चन पेपर पे आ जाते हैं। ठीक है, जो आपका हैगा जून 2021 का, और ये हमारा लास्ट क्वेश्चन पेपर है, इसके बाद एग्जाम हुआ नहीं। ठीक है, तो जून 2021 का हम क्वेश्चन पेपर को अब हम बात करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन आ जाता है सेम पुनर्जागरण वाला। ठीक है, तो पुनर्जागरण और ज्ञानोदय के आधुनिक विश्व के अंदर में, तो ये वाला क्वेश्चन आप किसी भी क्वेश्चन पेपर में जाइए, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपको यही मिलेगा। ठीक है, राज सत्ता क्या है और आधुनिक सत्ता के बारे में उदारवादियों के विचारधारा को बताइए। तो या आप अगर इसको करना चाहते हो तो जून 2018 का क्वेश्चन पेपर ले लो, क्वेश्चन नंबर दो यही आंसर मिल जाएगा आपको। ठीक है, अगला क्वेश्चन नौकरशाही से आप क्या समझते हैं, ये वाला मैंने करवा चुका हूँ। तो नौकरशाही वाला आप चले जाइए दिसंबर 2017 के क्वेश्चन पेपर में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीन आपको यही आंसर मिल जाएगा यहाँ पर। ठीक है, उसके बाद में अगर हम बात करें तो यहाँ पर आता है क्वेश्चन राष्ट्रवाद का। ठीक है, कि राष्ट्रवाद की परिभाषा दीजिए। तो राष्ट्रवाद वाला जो क्वेश्चन है वो जून, ठीक है, जून 2018 के अंदर में, 2018 के अंदर में क्वेश्चन नंबर तीन में इसका आंसर मिल जाएगा। ठीक है, सामंतवाद की हम बात करते हैं, सामंतवाद की प्रक्रिया के विश्लेषण कीजिए। तो यहाँ पे जून 2018 के अंदर में क्वेश्चन नंबर चार में इसका आंसर मिल जाएगा। ठीक है, समझ में आता है। ये तो इतना हुआ। इसके बाद में आपका लास्ट यहाँ पे जो आपका बनता है यूरोपीय विस्तार उत्तर का, इधर नाभिकीय प्रतिस्पर्धा, ये कुछ क्वेश्चंस मैंने आपके लिए छोड़े हैं। ठीक है, आपको खुद भी करने हैं। संचार क्रांति क्या है, तो जो प्रिंटिंग प्रेस वाला है यहाँ पे उसका आंसर आप लिख सकते हो। ठीक है, आधुनिक औद्योगिक विकास के संदर्भ में पर्यावरण के समक्ष में क्या चेतना जगी है, ठीक है, आज के टाइम के हिसाब से वो आपको लिखना है, तो ये कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पर आपका आज का जो वीडियो है ये ख़त्म होता है। ठीक है, इस तरह से आपका पूरा ख़त्म हुआ वीडियो। पर आप सभी बच्चों से एक रिक्वेस्ट है, आप अगर हमें देख रहे हो, The e nub पे हमें देख रहे हो, ठीक है, ठीक है, The e nub के थ्रू आप हमें देख रहे हो, तो The e nub को आगे बढ़ाने के लिए आप हमें लाइक कर सकते हो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो, ठीक है, और सब्सक्राइब तो ज़रूर करें और अपने दोस्तों को बोलें कि यार सब्सक्राइब करें। अगर आपको थोड़ा सा भी यूज़फुल लग रहा है ना, आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी आपके लिए काम के है, ठीक है, तो आप इसको ज़रूर करें, ठीक है, जिससे हमें मोटिवेशन मिले, हमारी पूरी टीम को मोटिवेशन मिले और हम आपके लिए मेहनत कर सकें। ठीक है, रात के अभी तीन बज के इकतीस मिनट हो रहा है, साढ़े तीन हो रहा है, ठीक है, रात के साढ़े तीन बजे तक मैं जगा हुआ हूँ, बारह बजे से लेकर आपका, ठीक है, दो तीन दिन से मैं सोया नहीं हूँ ऑलमोस्ट आपकी वीडियो के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रेशर था मेरे ऊपर भी, बच्चे बार बार कमेंट कर रहे थे, कॉल कर रहे थे कि सर बना दीजिए वीडियो।
ठीक है, क्योंकि मुझे खुद पता है कि Exam है तो किस तरह का प्रेशर रहता है, क्या है, ठीक है, कहीं ज़्यादा मुझसे ज़्यादा वो डिस्टर्ब है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें के लिए तो मैं आपके लिए अगर वर्क कर रहा हूँ तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी हेल्प करेंगे और हमारे चैनल को आगे बढ़ाने में मदद करेंगे। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। और जो भी स्टूडेंट्स हैं, अगर आप किसी तरह से हेल्प करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को Join कर सकते हैं। Join का बटन आपको मिलेगा वहाँ पे, सब्सक्राइब के बगल में वहाँ पे Join भी कर सकते हैं। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो की जो भी लिंक्स है वो अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए, अपने व्हाट्सअप स्टेटस पे लगाइए, ठीक है, जिससे हमें मोटिवेशन मिले, हम आगे देखें आपको और आगे हम बढ़ें, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें ज़रूर कीजिएगा। तो friends, thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best. और आप सब अच्छे से पढ़ते रहिए, बाय बाय, ठीक है, अपने अच्छे से तैयारी कीजिए, Exam अच्छे से दीजिए।